अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है Jaan Se Pyari Janan। गर्मी बिला की थी और कराची की गर्मी तो हर कोई हाँपता कांपता जल्द अज जल्द काम खत्म करने की कोशिश में था। कुत्ते भी कोई साया ढूंढते यहां वहां जबान निकाले फिर रहे थे। दुकान के बाहर खड़ा वो गाड़ियों में बैठे लोगों को हसद भरी नजरों से देखता नदियदे पिन से आइसक्रीम खा रहा था। मिनटों में आइसक्रीम चट कर लेने के बाद इसने कप बेपरवाही से पीछे को फेंका था, लेकिन बुरे नसीब वो कप जाकर सीधा पान चबाते बड़ी सी तोंद वाले हवालदार के सर पर जा लगा था। झटके से मोड़कर हवालदार ने मजे से आगे बढ़ते इस शख्स को देखा था और अगले ही पिल तनफिन करता इसके सर पर पहुंचा था। वो एक कुत्ते कैप को तिरछा करके वो भी इस तरह मुखातिब किए जाने पर बिगड़ कर मुड़ा था। तेरी हिम्मत भी कैसे हुई अपने बाप पर कचरा उछालने की? मेरी हिम्मत कैसे हुई इस पर बाद में बात करेंगे, पहले मुझे ये बता कुत्ते का बाप कौन होता है? भेंसे जैसी आवाज पर गैंडे सी जसामत वाले हवालदार ने काम में उंगली घुमाई थी, फिर गर्दन आदेर अल्फादेर घुमाने की नाकाम कोशिश की थी, क्योंकि गर्दन तो चर्बी में गायब हो चुकी थी। चपटी नाक के फुन फैलाकर हवालदार ने अपना भारी भरकम हाथ हवा में बुलंद किया ही था कि सामने खड़े अपनी आवाज के बिल्कुल उलट दुबले पतले मगर लंबे से लड़के ने वहीं से इसका हाथ पकड़कर घुमा डाला। अब बता बाप कौन साले, तेरी बोटियां बोटियां करके कुत्तों को डालूंगा मां के। हवालदार के मुंह से मोटी सी गाली निकली थी जिस पर आपे से बाहर होता वो इस पर टूट पड़ा था। इतना वक्त किसी के पास नहीं था कि झगड़ा रुकवाता, लेकिन वीडियो बनाने का वक्त बहुत से लोगों के पास था। सो बहुत से लोग वीडियो भी बनाने लगे थे। अच्छा शगल लगा था जब इस भरी दोपहर में जैसे जैसे झगड़ा आयु के लेके हवालदार की पिटाई जोर पकड़ती जा रही थी, रश भी बढ़ता जा रहा था, मगर इसे किसी चीज की परवाह नहीं थी। मुक्के पर मुक्के मारकर हवालदार का हुलिया बुरी तरह बिगाड़ता वो इस वक्त रुक गया था जब किसी ने इसके कॉलर से पकड़कर इसे खींचा था, साथ ही दूसरे हाथ के मजबूत पंजे में इसका चेहरा भी दबोच लिया था। वो फड़ा फड़ा कर रह गया था। लाख ऊंचा लंबा मार धाड़ में माहिर सही, लेकिन सामने खड़े इस देव जैसे लंबे चौड़े शख्स के आगे वो कुछ नहीं था, जिसका कसरती बदन इसकी सियावर्दी में भी वाजे था। आंखें फाड़े वो इसे देख रहा था, जिसके वजी चेहरे पर उलझन नुमाया हो गई थी।
जिस हाथ में चेहरा दबोच रखा था, इस हाथ की गिरफ्त कुछ ढीली करके इस देवनुमा शख्स ने अपना हाथ उसके चेहरे पर रगड़ा था। लड़ाका से लड़के के सरापे पर एक गारह नजर डालते हुए इसने झटके से इसे छोड़ दिया था। भारी सी जैकेट को दुरुस्त करते हुए इसने नीचे गिर जाने वाली कैप उठाई थी, फिर वो वहां से पूरी रफ्तार से भाग निकला था। गर्दन मोड़े इसे तकते सिया वर्दी वाले शख्स के चेहरे पर अब भी बेयकीनी के तासुरात मौजूद थे। इस चेहरे की नरमी वो अब भी अपने हाथ में महसूस कर रहा था। इस पर इतनी गर्मी में जैकेट, फिर उसका यूं नजरें चरा कर भाग जाना। लड़की बेआवाज उसके होंठ हिले थे। अगले ही पिल गर्दन मोड़कर उसने पहले एक घूरी मजमह पर डाली थी, बहुत से इसे पहचान कर पहले ही खिसक गए थे। कुछ लोग उसके घूरने से खाइफ होते चलते बने थे। अब के बार उसने सख्त नागवार नजरों से कराहते हुए हवालदार को देखा था। हवालदार के सामने ही अकड़ों बैठकर इसने इसकी सिया टुन पर मौजूद चार बाल पकड़कर उसका सर उठाया था। बहुत तकलीफ में है, चल तेरी मरहम पट्टी करता हूं। हवालदार की आंखों में दहशत फैल गई थी। इसकी मरहम पट्टी का मतलब समझता वो अपनी हड्डियां टूटने की आवाज सुन सकता था। साहिब गलती इस लड़के की है। हां मैं समझ गया, जब ही के रहा हूं। यूं मरहम पट्टी कर दूं? नहीं साहिब जी मैं ठीक हूं, बिल्कुल भला चंगा। हवालदार ने उठने की कोशिश की थी मगर उसके बाल अब भी इसके साहिब की मुट्ठी में थे। लेकिन मुझे तुम्हारी हालत ठीक नहीं लग रही। वैसे भी अगर तुम जान लो कि तुम किससे पट्टे हो और तुम में जरा भी गैरत हुई तो फौरन खुदकशी कर लोगे, इसलिए बेहतर है साहिब से थोड़ी मरहम पट्टी करवा लो। यू नवाब इसे अटेऊ, गाड़ी में डालो और खिदमत शुरू करो। दूसरे हवालदार को हुक्म देता वो उठ खड़ा हुआ था। जख्मी हवालदार को यकीन था कुछ देर पहले ही इसने जिस तरह बिरयानी वाले का बिरयानी के पैसे मांगने पर मुनसजा दिया था, ये सब इसी की आह की वजह से था। खुश्क बेरंग होन, पूरे दिन में सिर्फ एक दफा का धुला मुहासों भरा सांवला चेहरा, कभी ना तराशी घनी भनवेन, नींद की कमी के बाइस सुर्ख होती आंखें और छोटे छोटे बाल, इतने छोटे कि इसके माथे पर भी नहीं आते थे। वो अरसा हुआ अपने असल से बिछड़ चुकी थी। मां बस जैसे इसे दुनिया में लाने के लिए ही मौत से भागती रही थी। खत्म पहले ही हो रही थी। इसे पैदा करके मर भी गई। सारा बचपन भूखा रह रहकर और नशी बाप की मार खा खा कर गुजरा था। रिश्तेदार सारे खुद गुर्बत के मारे थे, सो आंखें कान बंद किए अपनी अपनी दुनिया में मगन रहते थे। कभी कोई मोहल्लेदार तरस खा के कुछ दे देता, कभी वो खुद ही कहीं से चरा कर कुछ खा लेती।
वक्त यूं ही गुजरता रहा। बाप से पिट पिट कर वो ढीठ हो गई थी। गिल्ली के लड़कों से लड़ लड़ कर मार पेट में ताप। छोटी मोटी चोरियां करते करते चोरी में एक्सपर्ट। मसला तब हुआ जब उसके बज़ाहिर में तब्दीलियां शुरू हो गईं। नजरें बदल गईं। शफकत से सर थपकुत्ते हाथ खिसक कर कंधों पर आने लगे। तरस खाकर कुछ देने वाले अब बदले में भी कुछ मांगने लगे। जहां इतनी मुश्किलात दी थीं वहां उनसे निमटने के लिए भी अल्लाह ने कुछ सहूलियात अता कर दी थीं। कहने वाले कहते थे इसने अपनी मां की तरह बहुत लंबा कद निकाला था। सौ मर्दाना कपड़ों में वो लड़का ही लगने लगी थी। फिर आवाज बदलने में भी वो माहिर थी। छोटे से तुतलाते बच्चे की हो या किसी भरपूर जवान की, अपनी इस खूबी से भी इसने भरपूर फायदा उठाया था। घर के सामने ही गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल था, जहां से अब समेत बहुत कुछ कान लगा लगा कर खिड़कियों से तांक झांक कर उसने सीख ही लिया था। मतलब ये कि जिंदगी गुजारने के लिए इस जैसे माहौल में पलने बढ़ने वाली लड़की को जिस जिस चीज की जरूरत थी वो कुदरत ने इसे कहीं ना कहीं से मुहैया कर ही दी थी। यार इस उम्र में हो जाती हैं ऐसी गलतियां, इस पर ऐसे वावेले की क्या तक बनती है। मैंने उन्हें कहा भी कुछ लेकर मामला खत्म करो, लेकिन नहीं। इज्जत इज्जत का राग अलापे जा रहे थे जैसे खत्म हो इज्जत उनके घर पर। एमपीए साहिब जब तक बात इज्जत तक रहेगी वो भी इज्जत इज्जत ही चीखेंगे। मामला जब जान पर आएगा तब खुद ही दिमाग ठिकाने आ जाएंगे। जान से प्यारा भी किसी को कुछ होता है। टेबल पर पड़ी नोटों की मोटी से गड्डी उठाकर टेबल की दराज में डालते हुए वो एक आंख दबाकर बोला था। जवाबा उधेड़ उम्र एमपीए खिलकर हंसा था। तो मैं मामला खत्म हुआ समझूं? बिल्कुल, आप इत्मीनान से जाइए, शाम तक आपका भतीजा भी घर पहुंच जाएगा। खुद पूरी शान से लाएंगे हम। अब से यही उम्मीद थी तभी जब मेरे भाई ने बताया कि लड़के से जरा गलती हो गई है। मैं मुतमईन ही रहा था। हाथ मिलाकर वो इसके ऑफिस से निकल गए थे और वो एक बार फिर नोटों की गड्डी निकाल कर कुर्सी पर गिर गया था। शायद किसी और के लिए जान से प्यारा कुछ ना हो, लेकिन मुझे पैसा जान से भी प्यारा है। वो जमान खान था। इसका दीन ईमान दौलत थी। वो पुलिस में भर्ती हुआ था अपने शहीद बाप की ख्वाहिश पर, और आगे से आगे बढ़ता चला गया था बाअसर शख्सियात की ख्वाहिश पर। इसके ताल्लुकात सूबे भर के तकरीबन हर बाअसर शख्स के साथ थे, और अब तो हालात यूं थे कि वो खुद बहुत बाअसर और बदनाम शख्सियत बन चुका था।
इसके बात करने का सुलझा हुआ अंदाज देखकर पहली बार मिलने वाला सोच भी नहीं सकता था कि वो अंदर से कैसा शैतान सिफत है। वो पढ़ा लिखा था, अच्छे माहौल में रहा था, सो खूब ही अपने बज़ाहिर को पालिश किए रखता था। दौलत की इसे हवस थी, जिसके लिए वो किसी भी हद से गुजर सकता था। मासूम लोगों को ब्लैकमेल करके मुजरिम के रूप में सामने दुनिया के सामने ला खड़ा करता और वो लोग भी अपनी इज्जतों के लिए अपने प्यारों की जान की खातिर चुपचाप सूली पर चढ़ जाते, जबकि बाअसर मुजरिमों से बहुत कुछ वसूल कर उन्हें मासूम शहरी साबित कर देता। मां इसके बचपन में ही इस धमकाते माहौल से खाइफ होकर उसके बाप से तलाक लेकर चली गई थी और अपने दूसरे शौहर और बच्चों के साथ खुश और खुर्रम जिंदगी गुजार रही थी। जाने वाले इसकी फितरत से नाला इससे मिलने से कतराते थे। वो खुद भी यही चाहता था कि ये नानिहाद अपने दूर ही रहें तो अच्छा है। इसे भी रिश्तेदारियां निभाने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो अपनी जिंदगी पूरी आज़ादी से अपनी मर्जी से जीना चाहता था, किसी रोक टोक के बगैर। पाक सर जमीन शादबाद, किशोर हुसैन शादबाद। नींद से बोझल आंखें मसलती हुई वो उठ बैठी थी। बैठे बैठे इधर अलिफादेर झूलती नींद भगाने की कोशिश कर रही थी। इसकी हर सुबह ऐसी ही होती थी। स्कूल की बच्चियों की चींचें तकरीबन सारा दिन ही सर दिखाती थी, लेकिन इस वक्त उनकी आवाजें कुछ ज्यादा ही ऊंची हो जाती थीं। साया खुदाए ज़ुल जलाल। इसने भी पहले से आगे को गिरता सर और झुकाया। अगले ही पिल फुर्ती से उठकर कमरे से बाहर भागी। पसीने से बुरी तरह भीग रही थी। लाइट भी रात से बंद थी। नहाने की ख्वाहिश शदीद थी। किचन में ऐसा कुछ मौजूद नहीं था जिससे पेट पूजा की जाती, यानी किसी के लुटने का वक्त आन पहुंचा है। आस्तीनें चढ़ाती वो अपनी जैकेट की तरफ बढ़ी थी। शरबत वाले बाबे का बस नहीं चल रहा था, उसके बूट पर लगी धूल अपनी कमीज से साफ कर देता। अगर ये दौलतमंद फिरौन बन बैठे हैं तो आखिर गरीब क्यों खुद को उनका गुलाम तसव्वुर करने लगे हैं। जो हालात थे इसमें कुछ गलती गरीबों की भी थी। गिने के जूस से भरा हुआ ग्लास लबों से लगाते हुए इसने बिला इरादा ही सर उठाया था और नजरें इस पर जिम कर रह गई थीं, जो इसकी मौजूदगी से कतीला इल्म पास से गुजरने वालों को सर से पीर तक झूरती फिर मुंह बनाकर नफी में सर हिला देती। चेहरे पर छाई मायूसी अचानक ही छटी थी। दिलचस्पी से इसकी हरकत और सकनात का जायजा लेते हुए जमान खान ने इसकी नजरों के ताकुब में देखा था। दुबला पतला सा दरमियानी उम्र का आदमी फोन पर मसरूफ चला आ रहा था।
जैकेट की जेब में हाथ डालकर वो सर झुकाकर उसके करीब से गुजरी थी। न इस बेचारे शख्स ने कुछ महसूस किया था और न ही कोई और देख सका था, लेकिन जमान खान की उकाबी नजरों से इसकी हरकत पोशीदा नहीं रही थी। बेसाख्ता मुस्कुराते हुए इसने अपना गिलास बेंच पर रखा था, फिर हथकड़ी उठाए इसे जा लिया था। पुलिस देखकर पहले ही इसका रंग उड़ गया था और चेहरा पहचान कर तो बिल्कुल ही रोने को हो गई थी, मगर आंसू हल्क में अतर्त हुए कदरे संभल कर शाने उचक्का कर रास्ता रोकने की वजह पूछी थी। Your are under arrest. ये लाइन तो वो फिल्मों में कई दफा सुन चुकी थी, सो तेजी से कहे गए इस इंग्लिश जुमले को समझने में इसे कोई दुश्वारी नहीं हुई थी। क्यों सर, क्या कर दिया है मैंने? इसके मुंह से निकलती बिल्कुल मर्दाना आवाज पर ठटकुत्ता वो अगले ही पिल मुस्करा कर वो इसके काफी करीब आया गया था। जेब क्यों अपनी? क्यों हमसे सवाल नहीं पूछते? एक मासूम शहरी होने के नाते में पूछ सकता हूं, अब बताओ क्यों? इसकी जरत पर हैरान होने का भरपूर तासुर देता वो अपना हाथ इसकी बदरंगी जैकेट की जेब में डालकर पिल भर में इस आदमी का चराया गया सिया बटवा निकाल चुका था। ये मेरा है, उधर दें। लोगों को मुतवज्जे होता देखकर उसकी आवाज पस्त होती जा रही थी। सबसे ज्यादा वारदातें इसने यहीं की थीं। अगर किसी के कानों में मामले की भनक भी पड़ गई तो झूठ का कोई फायदा नहीं है, इसलिए शराफत से चिल्लू। जमान खान की आंखों में ऐसा कुछ था जो उसका हल्क खुश्क कर गया था। मुसलसल हिलती टांग इसकी बेचैनी का इजहार कर रही थी। एसी खुला होने के बावजूद उसकी पेशानी पर नन्ही मनी बूंदें नुमाया थीं। खुश्क होते लबों पर जबान फेरती वो मनमनाई थी। सर अब तो सब बता दिया है ना, तो मैं जाऊं? मुख्तसर तरीन लफ्जों में वो इसे अपनी कहानी सुना चुकी थी। थोड़ी तले हाथ रखे जमान खान ने नजरें इसके चेहरे से हटाए बगैर नफी में सर हिलाया था। अच्छे भले दादा टाइप मुलजमान भी यहां आके भीगी बली बन जाते थे और हमदर्दियां बटोरने की कोशिश किया करते थे, लेकिन इस लड़की ने अपनी कहानी बहुत सरसरी अंदाज में सुनाई थी। और जब उसकी मां के मरने का सुनकर जमान खान ने चच अफसोस कहा था, सो बड़ी बेनियाजी से शाने उचक्का कर, अरे अच्छा हुआ अम्मा मर गई, सीधी जन्नत में गई होगी, इस जहन्नम जैसी जिंदगी में रखा ही किया था, कहा और जमान खान को हैरान कर दिया। उंगलियां चटखती हुए इसका दिल कर रहा था इस पुलिस अफसर का सर तोड़ दे, आंखें निकाल कर उबाल दे, लेकिन मजबूरी सी मजबूरी थी। दूसरी तरफ उसके मैले से चेहरे पर उभरते जंगजू से तासुरात देखता जमान खान उसके दिल की हालत से काफी हद तक वाकिफ हो गया था। ऑफिस का दरवाजा खुला था। हवालदार नवाब ने खुशबुएं उड़ाता बहुत सा खाना लाकर टेबल पर लगा दिया था। खाने से उठता भाप उसके मुंह में पानी भर रहा था। महक अंदर उतरती आंतें मरोड़ रही थी।
उधर उधर देखती वो खाने से नजरें चरा रही थी। क्यों इसे? जी जाहिर था, बात ही ऐसी थी, ऐसे शख्स ने की थी, वो आराम से यकीन कैसे कर लेती। सो हवनक तरीन शक्ल बनाए ज़मान खान की तरफ देखने लगी। मैंने कहा क्यों इसे, इस सब को? कहीं इसने खाने में जहर तो नहीं मिलाया? नशा आवर दवा। ये क्या करना चाहता है? मकसद क्या है इसका? इतना तो मैं जानती हूं ये कोई अच्छा इंसान नहीं है। इसके जहन में उभरते सवाल एक बार फिर उसके चेहरे पर लिखे आए थे, जिन्हें पढ़ता ज़मान खान एक बार फिर मुस्कुराया था। तुम्हारे पास दो ऑप्शन हैं, आ तो डंडे के आइए सब। ज़मान खान के चेहरे और लहजे से झलकती संजीदगी पर हल्क तर करते हुए इसने झिझकते हुए एक नवाला तोड़कर मुंह में डाला था। आह, ऐसा जायकेदार खाना। वो तो बस दाल आलू हलीम चावल पर आ कभी जब बड़ा हाथ मारती तो एक प्लेट बिरयानी। घर की और भी बहुत सी जरूरियात थीं जो इसे इस अय्याशी से रोकती थीं। फिर नशे का आदी बाप, जिसे ये जानने में कभी दिलचस्पी नहीं रही थी कि वो पैसे लाती कहां से है। बस मार पेट कर छीनता और निकल पड़ता। कुछ वो चोरी करती भी सिर्फ तब ही थी जब कभी अशद जरूरत होती। खैर इस वक्त वो कुछ नहीं सोचना चाहती। एक नवाला पेट में किया गया, पेट में आग ही भड़क उठी थी। तीन रोटियां और एक प्लेट बिरयानी। प्लेटों से सालन का भी मुकम्मल सफा हो चुका था। सलाद से आखिरी खीरे का टुकड़ा उठाकर मुंह में डालकर इसने जैसे नींद से जाग कर ज़मान खान को देखा था। कुछ कहने की कोशिश की थी जब एक लंबी सी डकार ने शर्मिंदा करा कर रख दिया था। हाथ चेहरे के आगे हिलाते हुए ज़मान खान ने झक कर कागज पर कुछ लिखा था। ये बिल है। बेयकीनी से अपनी तरफ बढ़ाए गए को कागज को देखते हुए इसे ज़मान खान की जहनी हालत पर शुबा हुआ था। और कुछ देर बाद जब उसकी चाल समझ आई तब तब कर बोली, खाने में जहर मिला देते सर जी, गरीब से ये मजाक नहीं करते। जेब में फूटी कौड़ी नहीं है, जो हाथ लगा था वो अब आपकी जेब में है। इस बात का भी इसे बड़ा कलक था। बटुआ वापस मालिक को लौटाने की जगह वो बड़े मजे से अपनी जेब में ठूंस चुका था। दो दिन का वक्त दे रहा हूं मैं तुम्हें, दो दिन बाद पैसे यहां लाकर रख देना, वरना तुम्हारी गिल्ली से पकड़कर सलाखों के पीछे फेंकवाओगा। नहीं तो तुम समझ किया रही थी मैं तरस खाकर तुम्हारी दावत कर रहा हूं। नहीं खैर, ऐसी तो कोई उम्मीद मुझे बिल्कुल नहीं थी। अब की नेकियों के डंके दूर दूर तक सुनाई देते हैं, मुझे भी सुनाई दिए हैं। इसके जल कर कहने पर ज़मान खान का कहका बेसाख्ता था। वेरी गुड, अब जा सकती हो, बहुत सस्ते में छोड़ रहा हूं, सारी जिंदगी ये एहसान याद रखना।
वरना डंके तो तुमने सुने ही हैं। कोफ्त ज़दा सी एक नज़र इस पर डाल के वो दरवाजे की तरफ बढ़ी ही थी जब वो फिर से पुकार बैठा। ढेले से अंदाज में पलट कर उसने सौलिया अंदाज में शाने उचकाए। फिर से कोई वरदित करती पकड़ी गई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हना जैसे बड़े फर्ज शनास अफसर हैं। दिल ही दिल में बड़बड़ाती वो एक बार फिर जाने के लिए पलटी थी जब एक बार फिर पुकारे जाने पर मुट्ठियां भयंचित्ती दांत पर दांत जमाए वापस इसकी तरफ घूमी थी जो कुर्सी की पुश्त से टेक लगाए। कुर्सी आहिस्ता आहिस्ता आदेर अलिफादेर घुमाता इसके तासुरात के मजे ले रहा था। जवाद ये सवाल सबसे पूछना चाहिए था, लेकिन खैर। असल नाम क्या है तुम्हारा? जवेरिया, जमीला, दानिया, हिमम, जाना। फाड़ खाने वाले अंदाज में नाम बताकर वो पीर पटखती ऑफिस से बाहर निकल गई थी और पीछे जमान खान जेर लब नाम दोहरा कर गुनगुनाने लगा था। जाना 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 चा पाके ओसे। नींद से बेदार होकर भी वो कुछ देर तक बेसुध ऊंधा पड़ा रहा था और पड़े रहने का नतीजा था कि दिमाग फिर से नींद में डूबने लगा था। बंद होती आंखें पिट से खिली थीं जब कुछ गिरने की आवाज कानों से टकराई थी। जमान खान ने गर्दन मोड़ कर देखा। कमरे का दरवाजा खुला हुआ था, वरना इसका कमरा साउंड प्रूफ था। शर्ट पहनकर जब वो बाहर निकला तो सामने ही ओपन किचन में सोनिया इसे नाश्ते की लवाजमात ट्रे में सजाती नजर आई थी। इसकी कुशादा पेशानी पर बेशुमार बिल नुमाया हुए। चौंक कर सोनिया ने इसे देखा था जो शदीद गुस्से की कैफियत में इसी की तरफ बढ़ रहा था। बाजू से पकड़कर इसने एक झटके से इसे किचन की हुदूद से बाहर निकाला था। सोफे से टकराती वो गिरते गिरते बची थी। दर्द करता बाजू सहलाते हुए वो नम नजरों से इसे अपना बनाया नाश्ता डस्टबिन में डालते देख रही थी। कितनी बार समझाया ये तुम है, जिस काम के लिए बुलवाता हूं वो किया करो और दफा हो जाया करो। अपने गंदे वजूद को लेकर खास तौर पर किचन में मत घुसा करो। समझ नहीं आती है तुम्हें मेरा वजूद से इतनी घन कि मेरा किचन में घुसना बुरा लगता है। मैंने कुछ बना लिया तो इसे कचरे में फेंक दिया और इसी वजूद को जब दिल चाहता खुद अपने करीब भी करते हो। तुम जैसियों के साथ ऐसा ही किया जाता है। तस्वीर मत बहाओ। और हां, ये क्या कल सारे जहां का मेकअप थोप कर आ गई थी। आखिरी दर्जा की ख्वाजा सरा लग रही थी। आइंदा जब बलवाओ है तो चेहरे का यह हाल नहीं होना चाहिए। सर्द मेहरी से कहते हुए जमान खान ने टोकरी से सेब उठाया था। इतना दिल दिखाते हो, तुम्हें बददुआएं देने का दिल करता है, मगर पता नहीं क्यों दे नहीं पाती। वो जख्मी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाकर बोली थी। इतना पैसा देता हूं तुम्हें, इसके बावजूद भी अगर तुम्हारे दिल से मेरे लिए बद्दुआ निकलती है तो बड़ी ही एहसान फरामोश होंगी तुम। सोफे पर बैठकर टीवी ऑन करते हुए वो तंज से बोला था, फिर यकदम उठकर उसके सामने जा खड़ा हुआ। बहुत से लोग बद्दुआ देते हैं मुझे, ना जाने इस वक्त भी कितने लोग दे रहे होंगे। तुमसे तो खास अलखास ताल्लुक है, तुम भी दे लो, दिल कुछ हल्का कर लो, मेरा क्या बिगड़ जाएगा? क्या मुझ पर आसमानी बिजली अगरेगी और मुझे भस्म कर देगी? आ अचानक ही मेरे कदमों तले से जमीन सरक जाएगी और निगल लेगी मुझे। चुप क्यों हो? दे लो बद्दुआ, कुछ भी के लो, कहो ना। मैं तुम्हें बद्दुआ नहीं दे सकती, लेकिन मेरा आहों पर कोई जोर नहीं। शायद मेरी कोई आह लग जाए। चुल्लू मैं तो खुद गुनहगार हूं, किसी मजलूम की ही बद्दुआ आह तुम्हें लगेगी। ज़मान खान, तुम्हारी रस्सी बहुत दराज कर दी है खुदा ने, एक दिन खिंचेगी जरूर। वो जा चुकी थी, लेकिन ज़मान खान बहुत देर तक वहीं खामोश खड़ा रहा था। कुछ देर बाद लाइवनिज में इसका फलक शिगाफ कहका गूंजा था। वो इस मर्दाना हुलिया में बाहर जरूर निकलती थी, लेकिन मुस्तकिल बाहर रहने का ये इसका पहला तजर्बा था। वो पहले भी इस बारे में सोच चुकी थी, लेकिन ज़मान खान की धमकी पर उसने बालाखर कोई काम धाम करने का फैसला कर लिया था। इस जैसे लड़के को कोई क्या काम दे सकता था सिवाय किसी होटल में बैरे के। ये इलाके का सबसे चलता फिरता होटल था। वजह खाने की लज्जत थी और शुक्र था कि इसके घर से ज्यादा दौर भी नहीं था। शुक्र मनाती जाना काम शुरू कर चुकी थी। वो कोशिश कर रही थी कि लोगों से कम से कम बातचीत करे। मुस्तकिल इतने लोगों में रहने की वजह से वो कुछ बेएतमाद हो रही थी। इसे दो दिन में खाने के पैसे लौटाने थे, जो बहुत ज्यादा तो नहीं थे, लेकिन इस जैसी कुंगिल्ली के लिए बहुत थे। टेबल साफ करते हुए इसे माहौल में कुछ गैर मामूली हलचल महसूस हुई तो चौंक कर मुड़ी। सिगरेट के किश लगाता हुआ ज़मान खान अपने कुछ साथियों समेत एक टेबल के गिर्द बैठ गया था। तेवरी चढ़ाकर उसने होटल में बैठे बाकी लोगों पर घुरी डाली थी। सब के सब यूं अलर्ट से हो रहे थे जैसे सदर ममलकत तशरीफ लाए हों। सर झटक कर जाना ने एक बार फिर ज़मान खान की तरफ देखा था और इसे अपनी ही तरफ ही मुतवज्जे पाकर खुद भी कुछ सीधी हो गई। हाथ के इशारे से ज़मान खान ने इसे अपनी तरफ बुलाया था। गहरी सांस भर कर वो कपड़ा कंधे पर डालती इसकी तरफ बढ़ी थी, जबकि इसके रिवायती बैरे वाले अंदाज पर ज़मान खान के लब बेसाख्ता मुस्कराए थे। जी साहिब, इतनी बुरी शक्ल क्यों बना ली है मुझे देखकर? ज़मान खान के दोस्ताना अंदाज पर उसके साथ आए हवालदारों ने हैरत से एक दूसरे को देखा था, क्योंकि अपने कुछ ज्यादा ही अच्छी शक्ल बना ली है मुझे देखकर। इसकी मुस्कुराहट पर तंज करती जाना इसे कहका लगाने पर मजबूर कर गई थी। दरअसल तुम्हें हलाल की कमाई करता देखकर बहुत खुशी हो रही है, कभी हमें भी इस बात पर खुश होने का मौका दें।
इसके दूबदू जवाब देने पर दाद देती नजरों से इसे देखते हुए जमान खान ने हाथ से टेबल भी बिजाई थी, जबकि हवालदार जफर जाना को पहचानता उछल पड़ा था। साहिब ये वही है, वही लड़का। हाँ मैं जानता हूं, वही दुबला पतला सा लड़का जिसने तुम जैसे सांड के सांड को पेट डाला था। जमान खान के अगरा कर कहने पर जफर तो जफर जाना की पेशानी भी चमक उठी थी। जमान खान के तेवर देखकर झाग की तरह जफर का गुस्सा बैठा था, जबकि जाना जल्द अज जल्द वहां से खिसक जाना चाहती थी। साहिब ऑर्डर बताएं। खाना खाते हुए भी जमान खान की नजरें बिला इरादा ही जाना की तरफ उठ जाती। इसने वाकई खुद को अच्छी तरह कोर कर रखा था। अगर वो सच्चाई जानता ना होता तो यकीनन धोखा खा जाता। बिल के साथ भारी भरकम टप उसके हवाले करते हुए वो बड़ा भरपूर मुस्कुराया था, जिस पर जाना ने तवज्जो नहीं दी थी। वो तो हाथ में आए तीन हजार रुपयों में ही गुम हो चुकी थी। चच ये ख्याल मुझे पहले क्यों नहीं आया? अफसोस से इसने अपना हाथ सर पर मारा था। वही पैसे दे देती इस हराम खुर को। तकरीबन इतना ही तो बिल था। अब तो खर्च भी कर लिए मैंने। मुंह बनाकर अभी अभी लाकर रखे राशन की तरफ देखा। अब क्या किया जा सकता है? जैकेट खूंटी पर टंगा कर वो बैठी ही थी जब बुरी तरह दरवाजा पीटा गया था। जैकेट फिर से पहनकर उसने दरवाजा खोला था। सामने ही इसका बाप खड़े खड़े झोल रहा था। डेढ़ हफ्ते बाद बाप नजर आया था, मगर साइड होकर उसने बाप को अंदर आने का रास्ता दिया था। मगर जमील ने अंदर पहला कदम रखते के साथ ही इसके बालों को मुट्ठी में लिया था। लेकिन अरे ये क्या? बाल तो बस ऐसे थे जिन्हें चुटकी से पकड़ा जा सकता था। सौ बाल पकड़ने की ख्वाहिश दबा के इसने जाना के सर पर एक जोरदार थप्पड़ रसीद किया था। अंदाज ऐसा जाहिलाना था जैसे वो खुद भी भूल चुका था कि वो लड़की थी। सहन से कमरे में जाने तक के सफर में ऐसी कौन सी गाली थी जो इसने जाना को नहीं दी थी। जाना के चेहरे पर किसी किस्म का तासुर नहीं उभरा था। ये तो हर इस दिन का मामूल था जब जमील घर में आता। छोटे छोटे कदम उठाती वो जब तक कमरे में पहुंची, जमील कमरे में मौजूद मुख्तसर से सामान को तलपट कर चुका था। अबे! जमील ने इसे देखते के साथ ही ऐसे गंदे नाम से मुखातिब किया था जिसे सुनकर उसका चेहरा सफेद पड़ गया था। इतने सालों में इसे मार खाने की गालियां सुनने की आदत तो हो चुकी थी, लेकिन जाने क्यों ऐसे लफ्जों की वो अभी तक आदी नहीं हो सकी थी। ताव तो के रही थी तेरे पास एक रुपया नहीं, फिर दुकान पर खड़ी सामान कैसे ले रही थी? अब्बा मैंने काम शुरू कर दिया है और पैसे कोई बहुत ज्यादा नहीं थे, बस चंद रुपए थे जिनसे मैं राशन ले आई। वाकिता व बाप मांगे तो पैसे नहीं, अपनी भूख की बड़ी फिक्र है। क्यों तुम नहीं खाते हो खाना? कब खाता हूं मैं घर में खाना? तो खाया करो ना।
रोका किसने है? शराब पीते रहते हो, कभी जब भूख लगती है तो मेरा दिमाग खाने आ जाते हो। बाप के आगे जबान चलाती है। तेरी तो। वो जूती उतार कर उसकी तरफ उड़ा चुका था, जिससे बचती वो छत पर भागी थी। नीचे से अब भी जमील के चलाने की आवाज आ रही थी। देखता हूं मुझे पैसे ना देकर तो खुद कैसे ऐश करती है। इस वक्त तो वो कुछ समझे बगैर कान बंद करके छत पर पड़े अपने झलनिगा से पलंग पर लेट गई थी, लेकिन सुबह उठकर इसे एहसास हुआ इसे बाप की बात पर ध्यान देना चाहिए था। आटा, चावल और दाल जमीन पर बिखरे हुए थे और उन पर पानी भी रुझ कर डाला गया था। आटा तो अब किसी काम का नहीं रहा था, बाकी सब चीजें वो साफ करके इस्तेमाल कर सकती थी। आलू आलू कहाँ गए? यहां वहां नजरें दौड़ाते इसे एक आलू नजर आ ही गया। सारे आलू इधर उधर बिखरे थे जिन्हें समेटती वो मुसलसल बड़बड़ा रही थी। अतराफ का जायजा लेते हुए इसने चौंक कर जमान खान को देखा था, जो बड़ी भरपूर मुस्कुराहट लबों पर सजाए किसी सूटेड बूटेड शख्स के साथ ऑफिस से बाहर निकला था। इस शख्स को इसकी बड़ी सी गाड़ी तक छोड़ते हुए इसने तिरछी नजरों से जाना को भी देखा था। जी जवाद साहिब, कैसे आना हुआ? इसके कंधे पर जोरदार हाथ मारकर जमान खान ने इसे हिलाकर रख दिया था। शाना सहलाते हुए जाना ने इस पर एक जबरदस्ती घुरी डाली थी। फिर जैकेट की जेब से पैसे निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दिए। आई तो वो यहां कुछ मजीद दिन की मोहलत मांगने थी, जब एक भरी हुई जेब देखकर नजरें नहीं चरा सकी थी। क्या बात है, क्या शराफत है। बेझिझक इससे पैसे लेते हुए जमान खान ने दाद देती नजरों से इसके जैकेट के कॉलर और कैप में छुपे चेहरे को देखने की कोशिश की थी। शराफत तो नजर आएगी ही साहिब, गरीब हैं बेगैरत नहीं। बहुत कहते हुए जाना ने एक उचट्टी सी नजर जमान खान के धूप में चमकते चेहरे पर डाली थी, जिसे नोट करता वो हंस दिया था। बहुत आगे जाएंगे अब जवाद साहिब, लिखवा ले मुझसे। वैसे क्या किसी की जेब मारी है? मशकूक नजरों से इसे घूरता हुआ जमान खान दो कदम आगे बढ़ा था, जबकि कोफ्त से इसे देखती जाना तीन कदम पीछे होना चाहती थी। लेकिन उफो, इस लम्हा भर की कुर्बत में जाना ने इसकी ही जेब पर हाथ साफ करना चाहा था, मगर दूसरी तरफ जमान खान था। अब सूरत-हाल कुछ यूं थी कि जाना का हाथ जमान खान की जेब से झांकते बटवे पर था और जमान खान का हाथ उसके हाथ पर। अबरू उचक्का कर घूरता जमान खान इसका खून खुश्क कर चुका था। हल्क तर करते हुए इसने जमान खान के चेहरे की तरफ उठा सर झुकाया था। जैसा कि मैं के चुका हूं, अब बहुत आगे जाएंगे, लेकिन इतना आगे? आप तो खड़े खड़े मुझे हैरान कर देते हैं जवाद साहिब। अगरचा कोशिश नाकाम रही, लेकिन हिम्मत कहीं या बगरुत जो भी है बहुत पसंद आई मुझे। सो इस पर सलामी कबूल कीजिए। अपने बटवे से कुछ हरे लाल नोट निकालकर उसने जाना की तरफ बढ़ाए थे।
खिफ्फत से सुर्ख पड़ते चेहरे के साथ जाना वहां से गुम हो जाना चाहती थी। अरे ले लीजिए, वापस नहीं मांगूंगा। कोई चाल नहीं है, सलामी है। इसकी शक्ल देखता जमान खान बहुत मुश्किल से अपना कहका रोक सका था। हिचकिचाते हुए नोट लेकर जाना वहां से भागती चली गई थी। खुदा मुझे कभी दोबारा इस शख्स से ना मिले, दिल ने बेसाख्ता दुआ की थी। जबकि जमान खान एक बार फिर इस होटल में जाने का इरादा कर चुका था। वो बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में जाता था। होटल में कभी कभार ही शगल के लिए निकल पड़ता। आ होटलों में बैठे लोगों की झुकी गर्दनों से अपने अंदर के खुद पसंद शख्स को तस्कीन पहुंचाने चला जाता। जमान खान को खूबसूरती नहीं इनफिरादियत मुतासिर करती थी, और जो इनफिरादियत इसे जाना में नजर आई थी वो अभी तक किसी में नजर नहीं आई थी। जवाद नमक लेकर यू, ये क्या फीका मलगूबा है? जवाद ठंडा पानी लाइव यार। जवाद ये टेबल पर जरा कपड़ा मारो, कुछ गिर गया है। जवाद, जवाद, जवाद। जमान खान ने कब से इसे तिगनी का नाच नचा रखा था। होटल में मौजूद सभी लोग ये तमाशा देख रहे थे। जाना के चेहरे पर भाग दौड़ की वजह से थकान भी नुमाया नजर आ रही थी, लेकिन जमान खान को टोकने की हिम्मत किसी में नहीं थी। जवाद मुझे साहिब किस बात का बदला ले रहे हैं अब? बालाखर जाना उसके सर पर आकर धीमी आवाज में फट पड़ी। ये जो मेरे धड़ के नीचे टांगे हैं, ये मशीनी नहीं है, इंसानी है, जो अब बहुत बुरी तरह थक चुकी है। खैर के क्यों बुलवाया है? जमान खान की चढ़ती तेवरी ने जाना को याद दिला दिया था कि वो कौन था। मैं तुम्हें सिर्फ जहनी तौर पर तैयार कर रहा था। ऐसे हालात का सामना तुम्हें बाद में भी कभी करना पड़ सकता है। वैसे मेरे पास तुम्हारे लिए एक कम मेहनत और ज्यादा सैलरी वाली जॉब है। हरगिज नहीं, कभी नहीं, मर कर भी नहीं। भले से ये मनहूस मुझे सोते रहने के एक लाख रुपए दे, मैं तब भी इसकी दी मुलाजमत नहीं करूंगी। इसकी दी मुलाजमत करने ला मतलब है इसकी जागीरी में आ जाना, जो मुझे हरगिज मंजूर नहीं। दिल ही दिल में फैसला करती वो जमान खान की आवाज पर होश में आई थी। मैं जब भी तुमसे बात करता हूं तुम कुन ख्यालों में खो जाते हो। इस पर यह भारतीय ड्रामों वाले अजीब व गरीब अल्फाक्सपर्शन। ना नहीं साहिब जी, कुछ नहीं सोचता। क्या सोचूंगा? आपकी बड़ी मेहरबानी, लेकिन बस ये काम ही ठीक है, फिर मेरे घर से भी नजदीक है। और ये अस्पर्शन वाली क्या बात की आपने? क्या आप भी पड़ोस वालों के ड्रामे देखते हैं? आलसी वाला देखा है आपने, और पार्वती वाला? मेरा नहीं ख्याल किसी पाकिस्तानी बच्चे का बचपन उन घटिया ड्रामों को देखे बगैर गुजरा होगा। अहम बकवास बंद करो।
गला खनखार कर जमान खान ने इसे डिपटा था। और जरा ये बताओ कि मुझसे इस तरह बात करने की हिम्मत कहाँ से लाते हो? सच कहूं तो ये हिम्मत मुझे आपका रवैया ही देता है, लेकिन इस बात का इजहार करके मैं आपको अपने सर पर नहीं बिठाना चाहती। वो एक बार फिर से दिल में खुद मुखातिब हुई थी, लेकिन इस बार अपने चेहरे के तासुरात पर कंट्रोल रखने की कोशिश की थी। फिर बुतियसी निकाल कर बोली, बस साहिब जी, ज़मीर पर ऐसा कोई बोझ नहीं जो अब जैसों के सामने जेजेकनी पर मजबूर करे। इस अब जैसों से क्या मुराद है तुम्हारी? आदतना एक अबरू उठाकर घोर के पूछता वो टेबल पर पड़े अपने गुनगुनाते फोन की तरफ मुतवज्जे हुआ था और कॉल करने वाले का नाम पढ़कर इसे जाने का इशारा दिया। और जाना, जिसका रंग उड़ चुका था, जल्दी से वहां से खसकुत्ती कॉल करने वाले को दुआएं देती जेर लब बड़बड़ाई थी। अब जैसों से मुराद बगरुत मनहूस उल्लू के पट्टे हराम खुर बासर लोगों से है साहिब जी। दूर से इसे अपने आप में मुस्कुराते अजीब अजीब से तासुरात देते देखकर जमान खान सर हिलाकर रह गया। बस बहुत हो गया, हर दूसरे दिन का ड्रामा बना रखा है सड़ियल मनहूस ने। अफसर है तो खुद को समझ किया रहा है, बाप नहीं है मेरा जो मैं सब चुपचाप बर्दाश्त कर लूंगी। काम करना अजाब बना रखा है। मैं इस होटल में मुलाजिम हूं या इस कुत्ते की मुलाजमा? दुखती टांगों पर मुक्के रसीद करते हुए वो बाकायदा चला रही थी। एक बार तो उसने सब्र कर लिया था, लेकिन जमान खान को शायद इसका सब्र करना कुछ खास पसंद नहीं आया था, जो हर दूसरे दिन होटल चला आता और उसकी नाक में दम करके रख देता। बस थोड़ा पैसा जमा हो जाए, घर में ही बर्गर बना बना कर बेचूंगी। महल्ले के बच्चों को बड़ी पसंद भी हैं ऐसी चीजें। आई स्कूल वालों से बात करूंगी। हाँ बस अब यही करूंगी। अब ज्यादा अरसे तक मेरा तमाशा नहीं लगा सकता। अब वो कमीना अफसर। सिर्फ फैसला करके ही वो खुद को बड़ा हल्का फुल्का महसूस करने लगी थी। लेकिन सारी प्लानिंग उलट पुलट हो गई जब गिल्ली के बच्चे ने बहती नाक के साथ आकर बताया, तेरे अब्बा का झगड़ा हो गया ए उधर जिधर वो होता है, पुलिस पकड़ के ले गई इसको। और अब वो एक बार फिर जमान खान के सामने थी, जो कुर्सी आहिस्ता आहिस्ता आदेर अलिफादेर हिलाता एक बार फिर इस इत्तिफाकी मुलाकात पर सरशार सा लग रहा था। मेरा बाप किधर है? बुलवाया है? आता होगा। होप सो कि तुम पहचान लोगे। क्या मतलब? ठिठक कर पूछती जाना कमरे में दाखिल होते जमील की हालत देखकर उसकी बात का मतलब समझी थी। जमील को लाकर कोने में खड़ा कर दिया गया था, जबकि इससे खड़ा हुआ जा भी नहीं रहा था। और ये कोई नशे की वजह से नहीं था। नशा तो एक आहनी हाथ का जेम खा कर ही हिरन हो गया था। लाल नीला हुआ वो जाना को देखकर चौंका था, मगर कुछ बोला नहीं था।
तुम्हारे बाप ने हमारे बंदे पर हाथ उठाने की गलती की है, और क्योंकि मेरा बाप ठहरा मासूम शहरी सो फौरन पकड़ कर ले आई, बजाय अपने बंदे से पूछ गुछ करने के कि वो कानून का मुहाफिज होकर ऐसी जगह क्यों गया था। अब मेरे बाप को ही। एक मिनट एक मिनट। पूरी रफ्तार से चलती जबान को हैरत से तकता जमान खान बिगड़कर इसे टोक बैठा था। तुम्हारी लुगत में मासूम शहरी कौन होते हैं? तुम चोरी करते हो, तुम भी मासूम शहरी। तुम्हारा बाप नशई जवारी, वो भी मासूम शहरी। तो फिर मुआशरे का नासूर कौन है? एक अबरू उठाकर वो टेबल पर जरा आगे को झुका था। जवाबा शान उचक्का कर जाना ने नजरें जमान खान के पर कशिश चेहरे पर जमा दें। इस नज़र का मतलब समझकर जमान खान ने जोर शोर से सर हिलाया था। फिर आंखें सुकेड़ कर गैर मुतवक्के सवाल पूछ बैठा, ये तुम्हारे कंधों के साथ क्या मसला है? उचकुत्ते रहते हैं। जो मसला आपकी बेनौहे के साथ है, नाचती रहती है। आखिरी जुमला मिनमिना कर अदा किया था। वेल ऐसे ही तो मैं इसे नहीं छोड़ सकता। उसूल तो पता है तुम्हें। मेरे पास चार सौ साठ रुपए है। कहते के साथ ही जाना ने जैकेट की जेब से वो पैसे निकाल कर टेबल पर धर दिए थे। कुछ और भी तो है। किस्म ले लें साहिब जी, एक रुपया भी और हो पास। कुछ और भी है जिसकी पर्दादारी है। अरे सच में कुछ नहीं है साहिब जी। जमान खान के लहजे की शोखी महसूस किए बगैर वो अंदर ही अंदर हिसाब किताब में लगी थी। जमान खान इससे रिश्वत में कितनी रकम तलब कर सकता था और वो फौरी तौर पर इस रकम का इंतजाम कैसे कर सकती थी? तुम नहीं हो, मैं नहीं हूं। जमान खान के दिलफरेब अंदाज में कहने पर वो गायब दिमागी से बड़बड़ाई। ओ गाड। जमान खान ने अपने बाल मुट्ठी में जकड़े। मुझे मुआफ कर दो, ये पकड़ो अपना बाप और निकलो। ऐसों को रखने का कोई फायदा भी नहीं, उल्टा जहमत बन जाते हैं ऐसे कैदी। जमील के सूखे से कांपते वजूद को देखता वो नखवत से बोला था, हाँ इतने सस्ते में, बल्कि फ्री में कैसे जान छूट गई। ये हराम खुर तो पैसे लौटने के बहाने ढूंढता है। दिल में सोचते हुए इसने जमान खान की तरफ देखा था जो बगौर उसके तासुरात नोट कर रहा था। सटपटा कर दो उंगलियां पेशानी से छूती वो जमील को लेकर वहां से निकल गई। सिली गर्ल। मुंह बनाकर बड़बड़ाता जमान खान अगले ही पिल हंस पड़ा था। ओए जो दे। इसकी पुश्त पर हाथ मारता वो आंख दबाता इसके पहलू में खड़ा हो गया था।
जाना का खून खुश्क हुआ था। ये शख्स इसे सख्त नापसंद था। होटल में काम करने वाले बहुत से कम उम्र लड़कों से ये शख्स बड़े घटिया मजाक किया करता था, गलत अंदाज में हाथ लगाता था। जाना इससे दूर रहने की पूरी कोशिश करती थी, मगर अब वो खुद उसके सर पर आ खड़ा हुआ था। इसे मिकमुकुल नजरअंदाज करने का तासुर देते हुए जाना ने अपनी तमाम तवज्जो पोंछे की तरफ मबजूल करने की कोशिश की। एक बात तो बताओ जानी। इसके जवाबात चुप ही रहने पर भी वो ढीठ बना उसके मजीद करीब खिसका था। जाना की पेशानी पर नन्ही मनी बूंदें चमक उठी थीं। गर्मी इतनी है कि खाल भी उतार देने को दिल करता है। फिर तो इतनी मोटी जैकेट क्यों पहने रखता ये? सब यही सोचते हैं क्योंकि मुझे एलर्जी है। सर्द लहजे में के कर वो पीछे हुई थी। कसिसिस से एलर्जी है, अपने काम से काम ना रखने वालों से। यकदम ही भड़क कर कहती वो तालियों की आवाज पर चौंक कर मुड़ी थी और पीछे खड़े जमान खान को देखकर उसने पहली बार कुछ अच्छा महसूस किया था। इस्लाम अलैकुम साहिब जी, खादिम हाजिर है। वो ओबाश शख्स इतने दिनों में इतना तो जान गया था कि इंस्पेक्टर जमान खान जाती तौर पर जवाद को जानता है, सो फौरन ही गुड़बड़ा कर उसके सामने झुका था। खादिम लम्हे से पहले अपनी बदसूरत शक्ल गुम कर ले। जमान खान के कहने की देर थी बस, वो गिरता पड़ता वहां से निकला था। और तुम मजीद किस चीज का इंतजार कर रही हो? यकदम ही इसके बिल्कुल करीब आकर वो दांत पेस कर बोला था। टुकर टुकर उसकी शक्ल तकती जाना ने हल्क तर किया था। इसकी हकीकत से वाकिफ होने के बावजूद जमान खान ने कभी अकेले में भी इसे इस तरह मुखातिब नहीं किया था कि कहीं हवाएं भी ना जान लें कि वो जाना है। तो फिर अब क्या हो गया? जानती हो इस शख्स की नेचर? अब जानते हैं। जाना भी चढ़ गई थी। जमान खान के चुप रहने पर उसने नागवार मुस्कुराहट के साथ आंखें घुमाई थीं। जब सब जानते हैं तो क्यों नहीं धरते ऐसे दरिंदों को? किस बात के इंतजार में रहते हैं कि किस्मत के मारे इन जैसे दरिंदों की हवस का निशाना बनते रहे। फिर कोई मजलूम हिम्मत करके जबान खोले और मीडिया पर भी जब वो मामला गर्म मौजू बन जाए तो उन दरिंदों से कुछ वसूल करके किसी मुसीबतों के मारे को पकड़कर दुनिया के सामने मुलजिम बना कर ले आए, है ना? जाना की आंखों में गुस्सा हलकोरे लेने लगा था। इस बात को छोड़ो, तुम बस आइंदा यहां काम नहीं करोगी, छोड़ दो ये काम। मैंने तुम्हें एक जॉब ऑफर की थी ना। बहुत मुश्किल से इस कड़वी हकीकत को हजम करते हुए जमान खान डपटने वाले अंदाज में बोला था। मुझे नहीं करनी अब की जॉब, मेहरबानी। वो यूं ही मुनस आ जाए बोली थी। तुम्हें मेरे पास काम नहीं करना, मैं तुम्हें सिर्फ काम दिलवाऊंगा। वो जैसे जाना के इनकार की वजह समझकर समझाने लगा था। नहीं कहा तो मतलब नहीं। वजह?
जाना ने दिल पर हाथ रखकर इसे घूरा था, जो उसकी ढिटाई पर तिलमिलाता काफी ऊंची आवाज में दे उड़ा था। मेरे और होटल मालिक के दरमियान कुछ मामलात तय हुए हैं। मुझे तकरीबन एक महीना यहां मुस्तकिल काम करना है और एक माना खत्म होने में चंद दिन बाकी है। फिर मैं ये काम छोड़कर अपना काम शुरू कर दूंगी। जमान खान के चीखने पर वो डर गई थी कि कहीं वो जज्बात में आकर उसकी हकीकत आश्कार ना कर दे। सो फौरन जामे में आकर अपना इरादा भी बता गई। अपना काम? कौन सा काम? वो भी पिल में मध्यम पड़ा था। अहम अहम फुटी मुन तेरा जबान की बच्ची, कुछ देखती नहीं, कुछ सोचती नहीं, बस फिसल जाती है। और ये मनहूस आंखों में जाने किया लगाए घूमता है। एक बार फिर वो थी, इसका दिल था, तासुरात थे, और सर पर हाथ मारता जमान खान। अब अगर दिल में मुझे गालियां दे ले हों तो कुछ काम के बारे में बताओगी। ले भैया, ये तो मेरे तासुरात से बहुत कुछ जान लेता है। चेहरे पर खौफजदा तासुरात सजाकर वो सोच के रह गई थी, जबकि सीने पर हाथ बांधता जमान खान बोला था, तुम्हारे चेहरे पर तुम्हारी सोचें बहुत वाज़ेह होती है, कोई भी देख सकता है और अक्ल वाला समझ भी सकता है। हना अपने मुन्ह मियां मिट्ठू। काम काम, ओ हाँ, दरअसल मैंने सोचा है मैं बर्गर बेचूंगा। बिलाखिर इसने उगही दिया। बर्गर? जमान खान के लबों पर मुस्कुराहट फड़फड़ाई थी। कहाँ बेचोगे और क्या नाम रखोगे? जवाद बर्गर शॉप। अरे नहीं, मैं अपनी अम्मा के नाम पर शॉप खोलूंगा, शादा बर्गर शॉप। सारी दुनिया के जुगनू जाना की आंखों में उतर आए थे, जिन्हें देखता जमान खान देखता ही रह गया था। फिर सर झटक कर गोया हुआ, चंद दिन मतलब चंद दिन। चंद दिन बाद मुझे यहां नजर आए तो गर्दन से पकड़कर होटल से ले जाऊंगा। और सुनो, रोज के दो बर्गर्स हमारे भी, सफाई से बनाना और अपना ख्याल रखना। इसी गंदे शख्स की तरफ एक उचत्ती सी नजर डालकर वो बगैर आज इसका इम्तिहान बने वापस चला गया था। जाते जाते वो किसी ख्याल से फिर जाना की तरफ घूमा था। होटल का मालिक कहाँ है? वो सामने वाली दुकान पर गपें हाँक रहा है। सर हिलाकर उसने सामने वाली दुकान का रुख किया था। होटल के मालिक को जाना का ख्याल रखने की तलकीन भी तो करनी थी। ये क्या मुसीबत है यार, इसी से जान छुड़ाने के लिए मैं ये काम छोड़ रही हूं और ये काम शुरू होने से पहले ही ऑर्डर भी दे गया। कमीना।
लेकिन आज तो बड़ी इंसानियत के जामे में था। मेरी जान अजाब में भी नहीं डाली। शुक्र है कुछ इंसानियत जागी। सोचो में गुम वो फिर अपना काम शुरू कर चुकी थी। सिगरेट के किश लगाते हुए वो इस गाड़ी की तरफ बढ़ा था जिसकी खिड़की पर झुका जफर बहुत देर से मगजमारी कर रहा था। क्या मसला है? सलाम साहिब। जफर के कुछ कहने से पहले ही वो गाड़ी वाला चाका था। कब से के रहा हूं बड़े साहिब को बलवा दो, मानता ही नहीं। कहता है मैं तेरा बाप हूं, जो बात करनी है मेरे से कर। क्यों जफर साहिब, आपको कुछ ज्यादा ही शौक नहीं हो गया हर किसी का बाप बनने का? अपने बाप का पता है ना? जमान खान इस कार सवार को पहचानता था, सो बड़ा चबा चबा कर जफर से मुखातिब हुआ था। जी सर। जफर ने वहां से निकलना चाहा था, लेकिन वो बाजू आगे करता इसे रोक गया था। तो फिर बता तेरा बाप कौन है? अबे बता भी दे, नाम वाम कुछ पता है कि नहीं? गाड़ी वाला भी सिगरेट निकालता चस्के ले रहा था। जफर का सिया चेहरा गुस्से की सुर्खी से और सिया पड़ गया था। सगीर अहमद। सर झुकाकर उसने नाम बताया था, लेकिन जमान खान की अगली बात पर मुट्ठियां भींच कर रह गया था। नहीं मैं हूं तेरा बाप। जमान खान, अब निकल यहां से। तिरछी नजर की एक तेज घुरी इस गाड़ी वाले पर डालकर वो पीर पटखता वहां से निकला था। सौ जब्बार साहिब, गाड़ी में क्या है जो नहीं दिखाते अब? इसके होंठों की मुस्कुराहट मानखेज थी। बस साहिब जी थोड़ा नमक शमक है और ये छोटा सा तहफे आपके लिए। हंसते हुए जब्बार ने एक फूला हुआ खाकी लिफाफा इसकी तरफ बढ़ाया था, जिसे वसूलते हुए जमान खान का चेहरा रोशन हो गया था। वो रास्ता खोलो साहिब के लिए, मासूम शहरियों को ज्यादा परेशान नहीं करते। मासूम शहरी कहते हुए जमान खान के लब बेसाख्ता मुस्कराए थे। हवालदार भी अच्छी तरह समझ गए थे ये किस किस्म का मासूम शहरी था। सौ रास्ते से रुकावट हटा दी गई। सही तो कहती है वो मासूम शहरी खुद को। अपनी गाड़ी में लिफाफा डालते हुए वो जेर लब बुड़बुड़ाया था। अबे ओए ओए तो मुझे ललकार नहीं। जमील के चलाने पर पान चबाता फिरोज तंजिया मुस्कुराया था। हाँ मंसूर नहीं ललकार बाबे को, अभी उठाकर तुझे पटखेगा फिर तो रोएगा। जान देख रहा है ना बुढ़े की। हा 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 हा। आसपास बैठे बहुत से लोग कहका लगाकर हंस पड़े थे। और उसके पास बंगला गाड़ी किया नहीं है जो ये बोली में नहीं लगा सकता। कहीं से आवाज उभरी थी। एक बार फिर कहकी।
कुछ है तो सही। बचपन में देखी थी बड़ी प्यारी सी मनमोहनी सी इसकी लड़की। हाय। नशे में धत मंसूर सीने पर हाथ रखकर लेटता चला गया था। वोए हुए। क्या बहुत प्यारी थी। अरे ऐसी वैसी। मक्खन मलाई थी। ना जाने कहाँ छुपा दिया है इस हीरे को। होंठ काट कर वो जिस गलीज उंदी में बोला था जमील का खून खौल गया था। वो मंसूर पर झपटा था, इससे पहले कि जमील का हाथ मंसूर के कॉलर तक पहुंचता मंसूर के जिगरी यार फिरोज ने इसे के मनखन से वजूद को पकड़कर पीछे धकेल दिया था। अबे नई कर नई कर छोड़ दे बुढ़े को हिट पीछे। वो मूंछों को ताव देता गिरे हुए जमील के पास ही अकड़ों बैठ गया था। कितना मांगता है? क्या मतलब है तेरा? जमील की धड़कन रुक सी रही थी। लाख दो लाख? नहीं। अच्छा पांच लाख। जमील की फटी हुई सुर्ख आंखों को देखता वो इसे थप्पड़ रसीद कर चुका था। जहां भी छुपा रखा है इसे बलवा दे और मेरे हवाले कर दे। मैं तुझे मुन्ह मांगी रकम दूंगा। जितना भी तो बोल। अपने कमीज का कॉलर झटक कर इस ऑफर पर जमील ने जबान अपने सियाह होंठों पर फेरी थी। शादा बर्गर, सबसे अच्छे बर्गर, सफाई से बने बर्गर, बर्गर ले लो बर्गर, मजेदार शादा बर्गर। मर्दाना आवाज में हल्क फाड़ फाड़ कर चलाती वो बर्गर बेचने की रिहर्सल कर रही थी। बिलाखिर उसकी होटल से जान छूट गई थी। स्कूल की हेडमास्टर ने इसे काम पर रखने से इनकार कर दिया था कि वहां पहले ही बच्चे बहुत कम थे और चार पांच रेड़ियां पहले ही लगी थीं, जिनमें से एक बर्गर की भी थी। सो इसने शाम को घर के बाहर बैठकर बर्गर बेचने का प्लान बनाया था। आवाज लगावेगी तो कुछ अजीब तो नहीं लगेगा। आ ऐसे ही बस चुप करके बर्गर बाहर रख के बैठ जाऊं। चुप सी होती वो सोच में गुम हो गई थी। यह है खुद बाहर सामान रख कर बैठ जाऊंगी और बराबर वाल्व के काके को ये सब याद करा के तशहीर करवा लूंगी। मुन्हा करेगा तो दस रुपए पकड़ा दूंगी कमबख्त को। मोहब्बत भरी नजरों से पलंग पर रखे सामान को तकती अब वो बड़े प्यार से एक एक चीज को छू छू कर उसका नाम ले रही थी। अंडे, खीरे, केचप, मायू वायु जो भी है। मायोनीस को नापसंदीदगी से देखा गया। इसका नाम लेने में इसे दुश्वारी हो रही थी। पहली बार उसका जिक्र सुना था। डबल रोटी और टमाटर। एक बार दुकान चल जाए फिर बस अंडे और प्याज वगैरह डाल दूंगी। मेरे पास पैसों का पौधा नहीं है जो अलिफाव ई भरे भरे बर्गर खिलाती रहूं।
ऐसे ही लोग छोटे मोटे काम धाम शुरू करते हैं और एक दिन करोड़पति बन जाते हैं। मेरा वक्त भी आएगा। कमर पर हाथ टिकाए वो तसव्वुर ही तसव्वुर में खुद को पैसों से भरे बिस्तर पर पड़ा देख देख कर खुश हो रही थी, जब दरवाजे पर होने वाली दहशतनाक दस्तक पर उछल पड़ी थी। कौन मनहूस आया है? चलाकर पूछती वो यही चाहती थी कि दूसरी तरफ वाला सुन ले। दरवाजा खोलते के साथ ही इसकी चढ़ी तेवड़ी और कमर पर टका हाथ दोनों ढेले पड़े थे। सामने बावर्दी जमान खान मौजूद था। आंखों से सिया चश्मा उतार कर कर इसने बहुत संजीदा सी नजर इस पर डाली थी, फिर इसे साइड करके अंदर दाखिल हो गया था। अंदर दाखिल होने के लिए इसे झकना पड़ा था। दरवाजा इसके छह फुट से निकलते कद के लिए छोटा था। ए ए हेलो साहिब जी, कहाँ घिसे जा रहे हैं अब? पिल भर को सकते में रहने के बाद वो इसके पीछे भागी थी जो कमरे का जायजा लेता पलंग की तरफ आया था। इसे खाली करो। क्यों क्यों क्यों? नासमझी से इसे घूरती जाना जमान खान के यहां आने पर अच्छी खासी हौल उठी थी। इसका सवाल नजरअंदाज करता वो सामान शापर में डालकर कमरे में पहुंचा चुका था। वो हाथ मसलती रूहासी सी इसके पीछे ही छे ही थी। ले यू. दरवाजे से बाहर झांक कर इसने हुक्म दिया था। क्या लाना है? किसको? रुक कर जाना ने फैलती आंखों से चादर में किसी को उठाए अंदर दाखिल होते अहलकारों को देखा था और ज्यों ही वो लाशा लाकर पलंग पर रखा गया और उसका चेहरा सामने आया, जाना का दिल रुक गया था। हाथ पीर सुन हो गए थे और पलकें झपकना भूल गई थीं। इसे लगा था वो अब कभी नहीं बोल पाएगी, लेकिन अगले ही पिल वो हल्क के बिल चलाई थी। अब्बा। जमील के ऐसे कौन से ताल्लुकात थे जो लोग उमड़े चले आते अफसोस करने। पहले दिन मोहल्ले के काफी लोग मौजूद रहे। दूसरे दिन कुछ गांव गोठ में आबाद रिश्तेदार घंटे भर के लिए चले आए थे। आज तीसरा दिन था और वो अकेले घर में घुटनों पर चेहरा टिकाए बैठी थी। चोरी की बिजली थी जो सुबह ही काट दी गई थी। कमरे में नीम अंधेरा हो रहा था। अच्छे खासा दिन का वक्त था, मगर सुरमई गहरे बादल आसमान पर डेरा जमाए बैठे दोपहर को शाम में बदल चुके थे। अतराफ के माहौल से बिल्कुल बेपरवो वो बार बार भीग जाने वाली आंखों को बेदर्दी से साफ कर डालती। जाना, ये पहली बार था जब जमान खान ने इसका नाम लेकर इसे मुखातिब किया था। ठिठक कर कमरे के दरवाजे की तरफ गर्दन मोड़ती वो कुछ पिल को इसे देखती ही रह गई थी, जो आज पहली बार इसे अपनी वर्दी के सवा किसी लिबास में नजर आया था। सफेद कड़कड़ाते शलवार कमीज में मलबूस वो खुशबे बखेरता इसके सामने था। आस्तीनें कोहनियों तक चढ़ा रखी थीं।
ज़मान खान का ये रूप बहुत मुनफरिद और प्यारा था। गहरी सांस भर कर उसने आदतना शान उचक्का कर उसके आने की वजह पूछी थी। आप यहाँ? मैं दो दिनों से यहीं हूं। कुछ देर को किसी काम से चला जाता हूं। तुम्हें क्या लगता है ये कफन दफन सब कैसे हो गया? ज़मान खान ने जताने वाले अंदाज में बताया। क्यों? जाना ने मुतासिर हुए बगैर पूछा। फिर तंजिया लहजे में मजीद बोली, क्या शहर में हर तरफ अमन छा गया है? जो अफसर साहिब यहां डेरा डाले बैठे हैं। मैं सोचता था मैं ही सबसे बेमुरव्वत हूं। कांग्रेट्स, तुम मुझसे जीत गईं। तौसीफी नजरों से इसे देखता ज़मान खान उसके सामने ही चटाई पर बैठ गया था। इसके उलझन भरे अंदाज से वाजे था वो शायद ही कभी जमीन पर इस तरह बैठा हो। अच्छा लगा ये देखकर कि तुमने खुद को जल्दी संभाल लिया। तुमसे उम्मीद भी यही थी। मुझे पत्थर दिल कहीं या कुछ भी, लेकिन मैं अक्सर सोचती थी शायद अब्बा कभी इसी तरह चार कांधों पर घर आएगा। इसका हाल देखकर जहन पक्का हो चुका था मेरा। इसकी आंखों से एक बार फिर सावन बरसने लगा था। ज़मान खान को जाना जैसी लड़की का यूं रोना बहुत अजीब सा और शायद के तकलीफ दे भी लग रहा था। इसका हाथ बेइख्तियारी में उठा था। वो इसका सर थपक कर कुछ हौसला देना चाहता था, लेकिन जाना ने पहले ही खुद पर कंट्रोल कर लिया और शर्ट की आस्तीन से नाक रगड़ कर सर उठा लिया। ज़मान खान ने अपना उठा हुआ हाथ तेजी से पीछे किया था। अब मुझे मेहरबानी करके सब कुछ बताएं, ये कैसे हुआ था? रुंधी हुई आवाज में पूछकर उसने गला खनखारा था। इसे सब कुछ बता दूं आ? ज़मान खान ने एक पिल को सोचा और फिर सारा माजरा के सुनाया। खाली खाली नजरों से जाना कुछ लम्हों तक इसको तकती रही थी, फिर बेसाख्ता ही हंस पड़ी। लेकिन इस हंसी के दौरान इसकी आंखों से कई मोती टूट कर गिरे थे। मैं सोच भी नहीं सकती थी अब्बा मेरी इज्जत के लिए जान दे देगा और ले भी लेगा। ज़मान खान के चेहरे पर एक साया सा लहराया था, लेकिन इसने अपने तासुरात पर कंट्रोल रखा। वेल, अब तुम क्या करोगी? कहाँ रहोगी? क्या मतलब क्या करूंगी? कहाँ रहूंगी? यहां रहूंगी, बर्गर बेचूंगी। जाना के इत्मीनान से कहने पर ज़मान खान बेसाख्ता धीरे से हंस दिया। बर्गर बनाने का भूत नहीं उतरा तुम्हारे सर से। सुनो जाना, वो यकदम बहुत संजीदा सा हो गया था। चाहे जैसा भी था वो तुम्हारा बाप था। सब जानते थे यहां एक मर्द रहता है। तुमने सबसे कहा तुम जमील का भतीजा हो।
जमील की मौजूदगी में तो सबने यकीन कर लिया, लेकिन इसके जाने के बाद ये सब पहले जितना आसान नहीं रहेगा। इसके अंदाजा तुम्हें अभी नहीं होगा, लेकिन कुछ वक्त गुजरेगा तो तुम खुद ही समझ जाओगी। शराबी था, हफ्तों घर से गायब रहता था, हर फर्ज से गाफिल था, लेकिन वो तुम्हारी चौहे था। दुनिया इस घर पर मैली आंख नहीं उठा सकती थी, लेकिन अब अब तुम्हारा इस नाटक को जारी रखना, अपनी असलियत छुपाना इतना आसान नहीं रहेगा। बात खत्म करके इसने अबरू उठाकर इशारे से पूछा था, कुछ समझ रही हो? जवाबा जाना सर झुकाए उंगलियां मरोड़ती रही। काफी देर उनके दरमियान खामोशी रही। बस बादलों के गिड़गिड़ाने की आवाज थी जो माहौल में कुछ इर्तियाश पैदा कर रही थी। साहिब जी, हम। जमान खान जैसे इसके मुखातिब करने का मुंतजिर था। आप मुझ पर इतनी करम नवाजियां क्यों कर रहे हैं? जाना से इस सवाल की इसे कम अज कम इस वक्त तौक़ह नहीं थी, सो कुछ देर को वो चुप सा रह गया था। मैं इस सवाल का जवाब तो जमान खान को खुद भी नहीं मालूम था। एक लफ्ज के कर फिर खामोश हो गया। अगले ही पिल गहरी सांस खारिज करके बोला, जो खुद झुके रहे उन्हें और झुकाने में मजा आता है मुझे, लेकिन निडर लोगों की बहुत रिस्पेक्ट करता हूं मैं। कोई जाती दुश्मनी ना हो तो ऐसे लोगों की सेल्फ रिस्पेक्ट का मैं एहतराम करता हूं। अपने जवाब पर वो खुद भी हल्का फुल्का हो गया था। तभी जाना के अंदाज में शान उचक्का कर लो दे दिया जवाब वाले तासुरात के साथ देखा था। हम मम, मैं कुछ वक्त अकेले रहकर देखना चाहती हूं। अगर काम चलता रहा तो ठीक है, नहीं तो किसी रिश्तेदार से बात करूंगी। तुम्हारे रिश्तेदार तो फाके ज़दा लग रहे थे, वो तुम्हें क्या संभालेंगे? अब ऐसी भी कोई बात नहीं है, और मैं अपना कमाऊंगी तो किसी को जहमत नहीं होगी। जिनके घर रहूंगी कुछ उनको भी दे दूंगी। ऐसे ही कुछ लो और दो के तहत जिंदगी गुजर जाएगी। जमान खान की बात का बुरा मानकर वो मुंह बनाकर बोली, वो सीधे सादे लोग तुम्हें यूं मर्द बनकर घूमने नहीं देंगे। शुरू हो जाने वाली बारिश को गर्दन मोड़कर देखते हुए जमान खान ने इसे फिर बाज रखना चाहा था। तो मैं लड़की बन जाऊंगी, ये रूप मेरी मजबूरी है। जब मजबूरी नहीं रहेगी तो रूप भी नहीं रहेगा। गैर मरी नुक्ते पर नजरें जमाए वो खोए खोए से लहजे में बोली थी। तेजी से गर्दन घुमाकर जमान खान ने इसे घूरा था। मगर तुम ऐसे मुनफरिद लगती हो, मुझे मुनफरिद लगने का शौक नहीं। जाना का अंदाज अब भी वही था। तुम मुझे ऐसे ही पसंद हो। बुरी तरह झुंझला कर कही गई अपनी इस बात पर वो खुद ही साकित हो गया था। लेकिन जाना ने किसी चीज पर ध्यान नहीं दिया था। वो सिर्फ सुन रही थी, समझ नहीं रही थी। आपकी पसंद से मुझे किया तो फिर जाओ अपने इन रिश्तेदारों के पास जिन्होंने कभी तुम्हारा हाल जानने की कोशिश नहीं की। तुम तनी रातें भूखी सुई हो। तुम कितने दिन रोती रही हो जिनको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। चली जाओ उनके पास। चलाकर कहता वो जाना को होश की दुनिया में वापस ला चुका था। और अब जाना फैली आंखों के साथ जमान खान की पेशानी की फड़कती रग और चेहरे पर छाई गुस्से की सुर्खी को देख रही थी। दस दस बच्चे पाल रहे हैं अपने, एक तुम्हें और पाल लेते तो क्या बिगड़ जाता। मुमकिन है अल्लाह खुश होकर उनके गरीब खानों में रिस्क के दरवाजे ही खोल देता। आपके मुंह से अल्लाह का जिक्र अजीब लग रहा है। हैरत भरे अंदाज में जाना के कहने पर जमान खान ने बात रोक कर नागोरी से इसे देखा था। क्या मतलब है अजीब लग रहा है? गुनहगार हूं, काफिर नहीं। बताइएगा जरा ऐसा कौन सा काम है जो काफिर करते हैं और आप नहीं? रिश्वत खौरी, शराब नोशी, झूठ, हराम कमाई और भी जाने क्या किया। सुनो, अल्लाह के सामने कौन कैसा है ये अल्लाह ही को मालूम है। इंसान किसी के दीन ईमान का फैसला करने वाले नहीं होते। कहने को तो मैं भी तुम्हें चोरी का हवाला देकर दीन से फारिग कर सकता हूं। पेशानी पर चमकती नन्ही मनी बूंदों के साथ वो मरी हुई सी आवाज में बोला था। जाना के और भी जाने किया किया कहने पर उसकी आंखों के सामने छम से सोनिया का चेहरा आया था। जाना होंठ चबती बगलें झांके लगी। दूसरों पर इल्जाम लगाना कितना आसान होता है, खुद पर आए तो। वेल मेरा एक दोस्त है, बल्कि जबरदस्ती का दोस्त है। शरीफ लोग हैं, मेरी तरह नहीं, ज्वाइंट फैमिली है। अगर तुम उनके घर काम करना चाहो तो बता देना। अपनी शनाख्त जाहिर करो ना करो तुम्हारी मर्जी। वैसा मेरा नहीं ख्याल छुपाने की कोई जरूरत है। उनके अपने घर बहुत सी ख्वातीन हैं। अगर बर्गर भूत सर से उतर जाए या और कोई प्रॉब्लम हो जाए तो ये मेरा नंबर है और घर का एड्रेस, मुझसे राब्ता कर लेना। और ये है इस जबरदस्ती के दोस्त का पता। मेरा शहर से बाहर आ जाना रहता है और भी हजारों काम। कोई चारा ना हो तो इस पते पर चली जाना। जेब से दो कार्ड्स निकालकर उसकी तरफ बढ़ाता वो उठ खड़ा हुआ था। खामोश नजरों से जाना इसे बारिश में भीगते हुए सहन उबूर करता देखती रही। दरवाजे पर पहुंचकर जमान खान एक पिल को वापस मुड़ा था। जाना को अपनी तरफ ही देखता पाकर अलवदाई अंदाज में हाथ हिलाया और फिर बाहर। कुत्ते की नस्ल, मेरे सामने भौंकने की हिम्मत कैसे हुई तेरी? सर भी कैसे उठाया तूने?
सलाखों के पीछे एक तरफ को तीन चार मामूली मुलजिम एक दूसरे से चुपके बैठे खौफ से फटी मुखों से जमान खान को एक नए आने वाले मुलजिम की खाल उधेड़ते देख रहे थे। अच्छी भली शक्ल का वो कम उम्र सा जेब कतरा कुछ देर बाद इतना हैबतनाक लगने लगेगा, किसी ने सोचा भी नहीं था। कुत्ता कौन है ये तो वक्त बताएगा। मुझे कुत्ता कहने वाले तो खुद कुत्ते की मौत मरेगा। वो लड़का जो ठीक से सांस भी नहीं ले पा रहा था, शैतान बने जमान खान को जवाब देने से खुद को बाज नहीं रख पा रहा था। वो खुद नौजवान था, गर्म दिमाग का जज्बात सा लड़का। बास जमान खान हल्क के बिल चलाया था। ये इंतहा कर दी थी इस लड़के ने, वो जो अभी तक सिर्फ अपने हाथों का ही इस्तेमाल कर रहा था। शोला बार नजरों से इस गिरी हुई कुर्सी से बंधे खूनम खून हुए लड़के को घूरता वो उल्टे कदमों पीछे हुआ था। नवाब जमान खान की हुक्मिया पुकार बाहर खड़ा ये मंजर देखता नवाब फौरन अंदर आया था और अपने हाथ में मौजूद लोहे की राड इसकी तरफ बढ़ा दी थी। अगले ही पिल सलाखों के पीछे से एक आसमान चीरती चीख सुनाई दी थी। इस लड़के के सर से बहता गाढ़ा सयाल उन मुलजिमों की तरफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था, जैसे इनसे पूछना चाहता हो, तुम लोगों के जुर्म से बड़ा जुर्म तो ये शख्स कर रहा था, तुम लोग चुप क्यों रहे? ये चुप तुम्हें महंगी पड़ेगी। आज मैं हूं, कल तुम लोग होंगे। याद रखना यही हाल तुम लोगों का भी होगा। कल तुम लोग होंगे इस हाल में। और खून की इस सदा का ही शोर था जो बाकी सब तो आंखें बंद किए घुटनों में मुंह छुपा चुके थे, लेकिन इनमें से एक जो सबसे छोटी उम्र का था हजियानी उंदी में चीखने लगा था। जमान खान ने बिला तवक्कुफ उसके एक जोरदार थप्पड़ लगाया था कि वो दूसरे मुलजिमान पर गिर गया था, लेकिन इसकी चीखें और जोर पकड़ चुकी थीं। और फिर यूं हुआ कि वो लड़का चीखता रहा चीखता रहा। जमान खान इसके मुन ही मुन पर जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद करता रहा और बिलाखिर उसकी चीखें भी बंद हो गईं। एक तरफ को गिरा, अब वो ऊंचे ऊंचे कहकी लगा रहा था। होंठ सुकेड़ कर जमान खान कुछ देर तक इसे घूरा रहा, फिर बाहर निकलकर जेल के दरवाजे पर ताला लगाते नवाब की तरफ घूमा। हाँ तो अब क्या ब्रेकिंग न्यूज चलेगी? मामूली तल्ख कलामी पर दो कैदियों में हाथा पाई। एक मौके पर ही जाँ बहक, जबकि मारने वाला सदमे से जहनी तवाजुन खो बैठा। पथरीले चेहरे के साथ नवाब ने जैसे रट्टा ले गया था। गैड मतमियन सा जमान खान आगे बढ़ गया था, जबकि पीछे हमदर्दी से सलाखों के अंदर का मंजर देखता नवाब सिसक उठा था। चाय का भरा हुआ कप सर दर्द की गोकी के साथ अंदर उतार कर इसे कुछ अच्छा महसूस हो रहा था। सर कुर्सी की पुश्त से टुकती हुए इसने अचानक गुनगुनाने वाले मोबाइल को नागवारी से देखा था। नाम पढ़कर वो कॉल रिसीव करने से रह नहीं सका था। हाँ।
सर जी, वो मंसूर यहाँ गिल्ली में आया है और लोगों से जमील के घर के बारे में पूछ गुछ कर रहा है। दूसरी तरफ से जाना के घर के बाहर आम से हुलिये में मलबूस पहरेदारी करता अहलकार परेशानी से बोला था, अगर वो घर के करीब भी गया तो मैं तेरी चमड़ी उधेड़ दूंगा। इसे बातों में लगाओ, मेरा हवाला दो आ कुछ भी करो, घर तक नहीं पहुंचना चाहिए वो। जी सर। बेचारी सी आवाज पर हुंकार भर कर जमान खान ने फोन टेबल पर पटक कर सर हाथों में गिरा लिया था। इस्लाम अलैकुम जमान साहिब। आंखों से बाजू हटाकर जमान खान ने चौंक कर मंसूर फिरोज और उनके साथियों को देखा था। उन्हें जवाब दिए बगैर इसने कंधे दबाते जफर को जाने का इशारा दिया था। क्या बात है साहिब जी, रूठे रूठे से नजर आ रहे हैं। बाकी सब दीवार के साथ गर्दनें झुकाकर खड़े हो गए थे, जबकि वो दोनों टेबल के दूसरे तरफ रखी कुर्सियों पर बैठ गए थे। नाराज तो होंगे ही, हमने फिर जो इन्हें जहमत दी है। बस साहिब जी मुआफी भी मांगनी थी एक बार और खिले आम कत्ल करने पर और मक्खन से बाल की तरह हमें इस केस से निकालने पर यह छोटा सा तोहफा भी लिए हाजिर है, कबूल कीजिए। टेबल पर रखा फूला हुआ लिफाफा जमान खान को पहली बार खुशी नहीं दे सका था। सर को हल्की सी जुम्बिश देकर जमान खान ने शर्ट का ऊपरी बटन खोला था। इस वक्त इसका दिल लिफाफे की तरफ देखने का भी नहीं कर रहा था। और साहिब एक और गुजारिश थी। मुन से कुछ कहे बगैर जमान खान ने इस बार भी इशारे से ही बोलने को कहा था। साहिब जमील की एक बेटी थी, सारा चक्कर ही इसकी वजह से चला है। औरत वाकई बड़ी फसाद की चीज है। खैर उसका कुछ पता कराओ जी, शादी कर दी है इसकी आ कहीं और ही बीच बाच दिया बुढ़े ने। गैर मरी नुक्ते पर नजरें जमाए बैठा जमान खान बहुत मुश्किल से अपने गुस्से पर कंट्रोल कर रहा था। मंसूर अपनी हान के जा रहा था, मजीद तोहफा देने का वादा कर रहा, जबकि फिरोज कुछ उलझते हुए जमान खान की गर्दन की उभरती रगें देख रहा था। साहिब, नवाब इसी के कहने पर चाय का एक और कप लाया था। कप रख कर उसके कान के करीब मुंह करके आहिस्तगी से बोला था, आपका वो दोस्त आया है जिसका आपने कहा था इसे किसी सूरत मेरे ऑफिस आने से ना रोकना। कप उठाता जमान खान साकित हो गया था और उसके तासुरात देखकर नवाब का चेहरा सफेद होने लगा। आप ही ने कहा था साहिब, हमने तो हुक्म की तामील की थी। वो बहुत देर से दरवाजे के बाहर खड़ा था, मेरे आने पर चुपचाप चला गया। मैंने पूछा। चुप होकर नवाब ने आंधी तूफान की तरह जमान खान को बाहर निकलते देखा था। क्या बात है? फिरोज के पूछने पर नवाब नफी में सर हिलाकर रह गया था। जवाद, जवाद, अरे सुनो तो जवाद। वो पीछे से आती जमान खान की पुकार उनसुनी किए भागती जा रही थी, भागती जा रही थी, यहां तक कि जमान खान ने इसे बाजू से पकड़कर अपनी जानिब घुमा डाला।
जबकि जाना ने झटके से अपना बाजू छड़ा कर जमान खान के चेहरे पर पूरी कुव्वत से थप्पड़ रसीद किया था। गुस्से की ज्यादती से जमान खान कांप कर रह गया। ये इसे जिंदगी में पड़ा जाने वाला बिलाशुबा पहला थप्पड़ था। खून आशाम नजरों से एक दूसरे को घूरते वो दोनों ही जैसे एक दूसरे का कत्ल कर देना चाहते थे। जवाद नहीं जाना, जाना हूं मैं, सब सुन लो, जाना हूं मैं। वो फुटपाथ पर खड़े खड़े दोनों हाथ मुंह के दाएं बाएं लगाए अलानिया अंदाज में चीखी थी और न जाने कब तक चीखती रहती। जब जमान खान का जोरदार हाथ उसका मुंह घुमा गया था। करीब ही खड़ी मोटरसाइकिल से टकरा कर वो गिरते गिरते बची थी। पिल भर को साकित रहने के बाद वो फिर चलाई थी। जाओ बता दो जिसको भी बताना है, मैं ही जाना हूं। और लो उनसे भारी भारी लिफाफे। तुम रिश्वत खुर जलील इंसान, हराम खुर, कुत्ते। जो जो गालियां इसने जमील से सुनी थीं वो सारी ही सांस का वक्फा लिए बगैर इसने जमान खान को दे डाले। इहानत का एहसास शदीद तरीन था। मुंह पर उल्टे जवाब देने वालों के साथ जमान खान किया करता था ये तो अब बताने की जरूरत नहीं थी, मगर सामने जाना थी। हाथ की मुट्ठी बनाकर इसने पूरी कुव्वत से दीवार पर रसीद की थी, जिसका असर लिए बगैर वो बोलती रही थी। कुत्ते की मौत मरेगा तो मेरे बाप के खून का सौदा किया है तूने, पैसे का पुजारी। तेरा कुछ नहीं था लेकिन मेरा सब कुछ था। वो तो लिफाफे लेता रहे, जिसको मेरा बताना हो बता दे, मैं खुद अपने बाप का बदला लूंगी, किसी की जरूरत नहीं है मुझे, मामूली लड़की नहीं हूं मैं, याद रखना। चुप होकर वो कुछ देर तक अपनी सांसें बहाल करती रही, फिर वहां से भागती चली गई। लोग उनकी तरफ मुतवज्जे हो रहे थे। जमान खान की मौजूदगी की वजह से कोई करीब आने की गलती नहीं कर रहा था, लेकिन जिस तरह वो चीख रही थी, वो भी अपनी असल आवाज में, मुमकिन था किसी पर सारी कहानी खिल जाती। पुलिस स्टेशन करीब ही था, शायद के मंसूर और फिरोज के बंदे कहीं आसपास मौजूद हों। इस वक्त जाना का चले जाना ही ठीक था। गहरी सांस भर कर जमान खान ने भागते भागते मोड़ मोड़ कर नजरों से ओझल होती जाना को देखा था। वो इस इलाके से दूर निकल जाना चाहती थी। इसे लग रहा था अगर वो मजीद कुछ वक्त इस इलाके में रही तो उसका दम घट जाएगा। तुम्हें आखिर किसने हक दिया मेरे बाप के खून का सौदा करने का जमान खान? तुम होते कौन हो मेरे बाप के कातिल को कानून से बचाने वाले? शराबी था, जवारी था, खुद ही के साथ दुश्मनी कर रहा था। दुनिया के लिए तो कितना बेजरर था और मेरे लिए बहुत खास।
एक प्यारा सा वक्त उसकी बंद भीगी आंखों में चला आया था। हाथों में मौजूद सके गिनती फुटपाथ पर चलती वो ठिठक कर जमील की तरफ मुतवज्जे हुई थी, जो हाँपता कांपता आ रहा था, साथ ही इसे भी भागने का इशारा कर रहा था। हवास बाख्ता सी कुछ सोचे समझे बगैर वो भी इसके साथ ही भाग पड़ी थी। किसी दीवार की ओट में बैठे वो अपना सांस बहाल कर रहे थे, जब जाना ने फूली सांसों के साथ ही इससे भाग कर छुपने की वजह पूछी थी। वो जो सबसे बड़ी वाली दुकान है ना यहाँ। आधी बात करके जमील फिर हाँपने लगा था। हाँ तो सत्रह साला जाना के चेहरे पर कोफ्त ही कोफ्त थी। वहां वहां से एक वहां से एक जैकेट चरा रहा था मैं। बड़े ही कोई कुत्ते पहरेदार थे। जैकेट भी छीन ली, जलील भी किया। इस सब से दिल नहीं भरा तो किट लगाने लगे। मैं जान बचा कर भाग आया। अब भी पीछे पड़े थे मेरे। सारा माजरा सुनकर वो बिगड़ी थी। तुम भला जैकेट का करते किया, तुझे देता ना ये कबली थी तूने। इशारा इसके तन पर मौजूद जैकेट की तरफ था। फट रही है सारी जैकेट मुसलसल इस्तेमाल से। मैंने कहा ऐसी जैकेट लूं जो ज्यादा अरसा चल जाए, अच्छी सी वाटी वैरायटी वाली। जमील तो के कर दीवार से मुंह निकाल कर झांकने लगा, जबकि जाना को इस वक्त इस पर कितना प्यार आया था ना। तो कहीं ना कहीं तुम्हारे दिल में मेरे लिए मोहब्बत है। खराब संगत तुम्हें सुधरने नहीं देती बस। दिल में सोचती जाना ने इसी वक्त जमील को इसकी सारी कोताहियों के लिए मुआफ कर दिया था। और अब जबकि जमील ने इसके लिए अपनी जान तक दे डाली थी, वो कैसे ना अपने बाप सी इतनी मोहब्बत महसूस करती। कैसे वो किसी करप्ट पुलिस अफसर को अपने बाप के कत्ल को दबाकर कातिलों से पैसा वसूल करके ऐश करने देती, और कैसे वो बदला ना लेती, जबकि वो कोई रोती धोती नाजुक अंदाम लड़की भी नहीं थी। आ अल्लाह, जब कोई इंसान बुराई की तरफ बढ़ता है तो आप इसे दुनिया में ऐसे इख्तियारात क्यों देते हैं जो मुआशरे में बुराई को और बढ़ावा दें, बुरा करने वालों को पनाह दें। यह कानून के सारे मुहाफिज ही कानून के सबसे बड़े दुश्मन हैं। इसलिए मैं खुद अपने मुजरिमों को दुनिया में ही इबरत का निशान बना दूंगी। कुछ न कुछ बुराई खत्म हो ही जाएगी। ज़मान खान इसे ढूंढने की कोशिश जरूर करेगा, इतना तो इसे यकीन था। वो बच्ची नहीं थी जो ज़मान खान जैसे शख्स का अपने साथ खास बर्ताव महसूस न करती। हाँ, ज़मान खान अभी खुद से भी एतराफ़ नहीं करता था, लेकिन इसके चले जाने के बाद ज़मान खान पर यकीनन अपने एहसासात आश्कार हो जाएंगे। वो इसे ढूंढने के लिए सबसे पहले इसके रिश्तादारों के ही घर का रुख करेगा। किसी जाने वाले के घर जाना के ना मिलने पर वो बेसहारा ख़वातीन के इदारों में ढूंढने जाएगा। तो ऐसी कौन सी जगह थी जहां ज़मान खान को इस सारे तमाशे के बाद जाना के पनाह लेने का कोई इम्कान नजर न आता, जिस तरफ इसका ध्यान भी न जाता।
वो जगह थी जमान खान के दोस्त का घर, आयु के लिए जबरदस्ती के दोस्त का घर। मुट्ठी में बंद कार्ड पर गिरफ्त मजबूत करते हुए वो शुक्र अदा कर रही थी कि इसे भाग जाने का मौका मिल गया था। घर पहुंचकर उसने सबसे पहले पेटी से अपनी अम्मा के कुछ अच्छी हालत वाले कपड़े निकाले थे। एक जोड़ा खुद पहनकर बाकी पोटली में बंद किए और फिर घर की पिछली तरफ से भाग निकली। अब्बा की जेब से निकली सिगरेट की खाली डिबिया भी अपने साथ ले आई थी। अब वो खाली डिबिया और तन पर मौजूद अम्मा का गहरा गुलाबी रेशमी लिबास इसे इन दोनों ही की मौजूदगी का एहसास दिलाते और उसके दिल को डायरस बंधाते नींद की वादियों में उतार गए थे। वाह मेरे मौला, हर बंदा एक जैसा है अब के लिए, मगर किसी बंदे को दुनिया में इंसाफ भी नहीं मिलता और किसी को सब मिल जाता है, सब कुछ। आसमानों से बातें करती बुलंद व बाला सुरमई इमारत को तकती वो छोटे छोटे कदम उठाती इस सिया गेट के बिल्कुल ही करीब पहुंच गई थी। अभी हिचकिचाते हुए गेट को छुआ ही था जब गेट एक झटके से खुला था। घबरा कर जाना चंद कदम पीछे होकर गिरते गिरते बच्ची थी, जबकि अंदर से भारी भरकम डिब्बा उठाए पहले एक मुलाजमा निकली थी, फिर एक खूबसूरत मगर जलाली किस्म की खातून और उनकी टांगों से लिपटी एक दोशीजा। तीनों में से किसी ने इस पर तवज्जो नहीं दी थी। खुद जाना भी वहां से भाग जाना चाहती थी, लेकिन दिलचस्प तमाशा लगा था। वो कुछ फासले पर खड़ी होकर देखने लगी। अच्छा हुआ आज मैंने देख ही लिया। मैं खुश थी, मेरी बेटी सारा टाइम कुछ लिखती लिखती रहती है। हाँ तो लिखती लिखती तो हूं ना। वो उनकी टांगों से चुपकी ही चलाई थी। ये ये लिखती है तो बहुत लड़की। ये दिन देखने के लिए तुझे लिखाया पढ़ाया था है। मुलाजमा के हाथ में मौजूद डब्बे में से एक डायरी निकाल कर कर उन्होंने बाआवाज बुलंद पढ़ा। खरबूजा अच्छा लगता है तन्हा ही ना, इसे फ्रूट चाट में मिक्स कीजिए। प्यार का दावा तो सब ही करते हैं। गुलफाम जी आप मुझसे इश्क कीजिए। आ अल्लाह। आखिर में वो सीने पर हाथ रख कर रह गईं। और ये बकवास तुम गुलफाम को सालगिरह पर लिख कर भेजने वाली थी। ब्रेनकेट में ही नीचे लिखा इरादा देखकर वो सदमे से चलाई थी। ये तो भेज भी दिया पिछले साल, इस साल के लिए नया लिखा है। सुनाओ है, शर्मा कर बताया गया। साथ ही पूछा भी गया, बताकर देख ऐसा लगाओ है ना। चुप होकर उन्होंने कैनकियत मुलाजमा को और फिर उसके इशारे पर हंसी रोकने के चक्कर में मुनसुर्ख गुब्बारा बनाए जाना को देखा था। क्या मधुमक्खियों ने काट लिया है मुंह पर? इसका चेहरा बगौर देखती खातून हमदर्दी से पूछ बैठी थी, मगर फिर जाना के फलक शिगाफ कहती पर गला खनखार कर रह गईं।
जबकि छोटी सी मोटी सी लड़की भी फौरन उठ खड़ी हुई थी। कौन हो तुम? खातून के संजीदगी से पूछने पर उसकी हंसी कुछ धीमी पड़ी थी। तो तुम्हारे गांव वाले तुम्हें मेरी उम्र के शख्स के साथ वनी करने वाले थे और तुम्हें किसी ने बताया है कि यहां बड़ा कोई फर्ज शनास अफसर रहता है जो तुम्हें पनाह दे सकता। मोटे से चश्मे को आंखों से जरा नीचे सिरका के दादी ने अपनी मोटी मोटी आंखों से इसे एक बार फिर सर से पीर तक घूरा था, जबकि इनके कदमों के नजदीक ही सुकड़ बैठी जाना के लिए बहुत मुश्किल हो रहा था खालिस जनाना अंदाज में रोना कांपना और मिन्नतें करना। जी मुश्किल से निकाले गए इन सुहे को रेशमी दुपट्टे में जिज्ब करते हुए इसने बारीक सी आवाज निकाली थी। तो बीबी तुम किसी गलत घर में आ गई हो। यहां कोई फर्ज शनास रहम दिल पुलिस वाला नहीं रहता। जो रहता है इसे हमें रोज याद दिलाना पड़ता है कि वो पुलिस में है। दादी के मुंह बनाकर कहने पर लाइवनिज में भरी हर उम्र की बहुत सी ख्वातीन खी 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 करने लगी थीं। बीबी जी मैं बड़ी मुश्किलों से बड़ी उम्मीदें लेकर यहां आई हूं, मुझे ऐसे ना निकालिए। अब तो मुमकिन है वो लोग मुझे जान से ही मार दें। आपके अपने घर में मेरी हम उम्र बच्चियां हैं। इंतहाई जज्बात होकर कहती वो इस वक्त होंठ सुकेड़ कर चुप हो गई थी जब दादी ने कहा, जो तुम्हारी उम्र की है वो बच्चियां नहीं हैं। अच्छा जी, मेरी हम उम्र लड़कियां आपके घर में भी हैं। इनमें से किसी के साथ खुदा ना खासित्ता ऐसा होता तो अब बर्दाश्त कर लेती। नहीं ना, अब जैसी फरिश्ता सिफत बुजुर्ग खातून कभी बर्दाश्त न करती और मुझे पता है अब मेरे साथ भी ये नहीं होने देंगी। आंखों में जुगनू भर कर उसने नजरें उनके झुर्रियों भरे चेहरे पर जमा दें। फरिश्ता सिफत बुजुर्ग खातून की पेशानी के बिल्लों में कोई कमी ना आई, अलबत्ता वो उठ खड़ी हुई। वासिफा, एक दरमियानी उम्र की खातून उनकी पुकार पर फौरन उठ खड़ी हुई। इसे पीछे मुलाजिमों के क्वार्टर में ले जाओ, ये फैयाज के हवाले से यहां आई है, वही इसके यहां रहने का फैसला करेगा। फैयाज मियां तो अपने फैसले नहीं कर सकते, दूसरों के फैसले करेंगे। एक तंजिया आवाज उभरी, फिर दादी की जबरदस्त घुड़ी पर कई खानसियां उभरी। हाँ, एक मरहला तो उबूर हुआ, अब देख लेंगे इन फैयाज साहिब को भी। सुकून की लंबी सांस लेती जाना उठ खड़ी हुई थी। घुटनों पर कोहनियां टिकाए वो पूरी तरह जाना की जानिब मुतवज्जे इसके पसीने छुटवा रहा था। दस मिनट हो गए थे फैयाज साहिब की नजरों को जाना के चेहरे पर जमे हुए। अगर मजबूरी ना होती तो जाना यूं यकटुक तकने पर उसकी चुन्नी मनी आंखों में सुइयां चुभा देती। पता नहीं इतनी मनी मनी आंखों में सुई घस भी पाती या नहीं।
ज़मान खान के मुसलसल नोट करने की वजह से अब इसने अपनी सोचों को चेहरे पर लहराने से रोकने की कोशिश शुरू कर दी थी। अहो ओहो, तो अब वो हैं। कौन वो? जानान के साथ दादी ने भी उछल कर पूछा था। कहीं ये मुझे पहचानता तो नहीं है। जाना का दिल हौला था। वही जिसका दादी ने मुझे बताया है अभी। फैयाज के मासूमियत से कहने पर जाना समेत लाइवनिज में मौजूद सभी अफराद ने हाथ अपनी पेशानी पर मारे थे। हाँ ये वही है, अब तो आगे बोल। इस बच्ची की कोई मदद कर सकता है? मगर मैं क्यों दादी? क्योंकि तो ही एक यहां पुलिस में है। मगर मगर ये पुलिस क्या है? इस बार दादी ने पोते को एक हाथ जड़ ही डाला। अब वो लोग अपनी बहस शुरू कर चुके थे, जबकि जाना अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी। इस शख्स से इसे कोई खतरा नहीं था। ये भला ज़िमाम खान को क्या बताएगा। शाह विला में रहते हुए जाना को दो हफ्ते होने को थे। इन दो हफ्तों में जाना ने ये बातें जानी थीं कि यहां रहने वाला हर शख्स एक से बढ़कर एक नमूना है। हिटलर दादी, पांच जल ककड़ी बहुन, बावहे में से भी तीन की अपनी चार अदद बहुन, आठ ड्रामा क्वींस यानी पोतियां। इसके अलावा आफतें मचाते बच्चे। इस घर में ख्वातीन की इजारादारी थी। मर्द हजरात बहुत बेजरर थे। फैयाज साहिब कुछ ज्यादा ही बेचारे थे। अच्छे भले हुआ करते थे। दो साल पहले किसी पुलिस मुकाबले में सर पर चोट लगने से ये हाल हो गया था। ताहम कभी कभार बिल्कुल नॉर्मल हो जाते और इस वक्त जाना उनसे छपती रहती थी। एक बात जो इसे बहुत अच्छी लगी थी वो थी मुलाजिमों के साथ उन सब का पर शफकत रवैया, वरना अमीरों के हवाले से इसके दिमाग में बड़ा गंध था। खाना ख्वातीन खुद ही बनाया करती थी, मगर घर की सफाई सुथराई की जिम्मेदारी इस समेत तीन मुलाजमाओं के सुपुर्द थी। इसकी फुर्ती से सभी खुश थे सिवाय दादी के, जो जब तक वो उनके सामने होती इसे खोजती नजरों से देखती रहती। यूं वो फैयाज शाह और दादी के अलावा बाकी सबसे अच्छे ताल्लुकात बना चुकी थी। अपने छोटे बालों के हवाले से इसने बड़े दर्दनाक अंदाज में बताया था कि इसकी सौतेली मां ने कैंची फेर दी, जिस पर अल्फामोशनल सी रमशा भाभी सिसकियां लेती इसके लिए सात मिक्स तेल की एक शीशी उठा लाइन। ये लगाना मेरी उम्मी ने बनाया है। उम्मी कहती हैं औरत के बाल औरत का हसन होते हैं, उनका खास ख्याल रखना चाहिए। मेरे बाल देखो। उन्होंने अपनी घनी सी घुटनों तक जाती चोटी लहराई। हर महीने काटती हूं, हर महीने फिर इतने हो जाते हैं इस तेल की वजह से। जाना कहना चाहती थी, ये क्या पागलपन्ना है भाभी साहिबा, नहीं बढ़ाने तो तेल क्यों लगाती हो, बढ़ाने हैं तो काटती क्यों हो? लेकिन यहां आकर इसे न सिर्फ अपनी जबान पर बल्कि अपने तासुरात पर भी कंट्रोल करना पड़ रहा था, जिसमें वो अच्छी एक्सपर्ट हो गई थी। बहुत बहुत शुक्रिया भाभी जी।
रोज रात को सोने से पहले लगाना और सुबह धो लेना। माने भर में गर्दन छप जाएगी तुम्हारी। वो हिदायत देती हुई चली गईं। जाना मुस्करा मुस्करा कर सर हिलाती रही और उनके चले जाने के साथ ही आंखें घुमाकर आदतना शाने उचकाए। इसे कोई शौक नहीं था गर्दन छुपाने का, लेकिन फिर भी देखते हैं। सर से दोपट्टा उतार कर इसने अपने तकरीबन टुंड हुए सर को आईने में देखा था। फिर तेल की बोतल उठा ली। डिशाओ है, डिशकाओ है। टीवी पर फुल वॉल्यूम में कोई एक्शन मूवी चल रही थी। अच्छाई और बुराई एक दूसरे को मात देने को बेकरार थे और जैसा कि सब जानते थे, अच्छाई जीत गई, ऊंचाई जीत ही जाती है, लेकिन सिर्फ फिल्मों में। बुरे होते दिल के साथ वो कुदसिया बेगम को बताकर अपने क्वार्टर में चली आई थी और अब पलंग पर गिरी जले दिल के साथ खुद कोस रही थी। मैं घर से बदला लेने निकली हूं या बाल बढ़ाने। अपने साफ सुथरे नर्म बालों में हाथ चलाती वो अजीब सा महसूस कर रही थी। उठकर दीवार पर लगे आईने के सामने जा खड़ी हुई। अच्छा खाना पीना, अच्छा माहौल इस पर बहुत जल्दी असरअंदाज हो गया था। इसका चेहरा जमील के चेहरे से मुशाबे था, ताहम बाकी वजूद बिल्कुल मां पर पड़ा था। वैसे ही सिया घने लचीदार बाल, चौड़े कंधे, ऊंचा कद, सुराहीदार गर्दन, सनवलाहित माइल गंदुमी रंगत। अगर आंखों को जरा सुकेड़ कर इसे देखा जाता तो बिल्कुल यूं लगता जैसे शादा खड़ी हो। लंबा अरसा गुजर चुका था। खुद पर गौर किए। अब गौर किया था तो अपना अब बहुत नया नया लग रहा था। इसके कपड़े पुराने मगर अच्छे थे, जो घर की मालकुनों में से ही किसी ने दिए थे। क्या मुसीबत है। घुंघरियाले बाल को खींच तान के उंगली पर लपेटने की कोशिश करती वो यकदम ही खुद को शीशे में लानत दे बैठी। मुझे बस एक मौका मिल जाए अपना मिशन पूरा करने का। एक मिनट। इरादा बांधती वो यकदम ही ठटकी थी। जाना मौका ढूंढती नहीं, मौका बनाती है। अब मुझे कुछ करना ही होगा। बहुत हो गया। अपने क्वार्टर की बेदीवार छत पर चढ़ी वो लरसती टांगों के साथ गर्दन उठाए जायजा ले रही थी कि वो यहां से कैसे घर से बाहर निकल सकती थी, लेकिन बहुत गौर और खौज के बाद भी इसे कोई रास्ता नजर नहीं आया था। घर के चारों अतराफ दीवारें थीं जिन पर तारों में करंट छोड़े गए थे। आ अल्लाह, अब मैं क्या करूं? आप ही कोई मौका अता कर दें। मुंह लटकाए वो दरख्त की टहनी फिर कमरे की खिड़की का सहारा लेती बंदरों की तरह छलांगे लगाती उतर गई थी और अपने कमरे की गैलरी में खड़ा दूरबीन के जरिए सारा मंजर देखता फैयाज बेसाख्ता हंस दिया था। फोन दूसरे कान से लगाते हुए इसने तौसीफी अंदाज में कहा था, वाकई ये बहुत मुनफरिद है, ऐसे ही तो मैं फिदा नहीं हो गया।
दूसरी तरफ जमान खान ने फखर से एतराफ़ किया था। चली गई ना वापस? हाँ, लेकिन अब ये फुल चार्ज लग रही है, कुछ भी कर सकती है। हेलो, अब कौन? कहते कहते फैयाज के सर में टीसें सी उठी थीं। सर पर मुक्के मारते हुए वो यकदम अनजान बनकर पूछने लगा, तुम्हारी सास? जलकर कहता जमान खान राब्ता मुनक़तह कर चुका था। मगर ये सास किया है? हेलो, लो, फोन ही काट दिया। सदमा तो हुआ था जमान खान को। आखिरी सांसों पर खड़े घर के दर ओ दीवार खुद पर गिरते हुए भी महसूस हुए थे। दिल बिल्कुल वीरान हो गया था इसका। जब अपने काम से फारिग होकर वो रात को जाना के घर उसकी गलत फहमियां दूर करने गया था और दस्तक पर दरवाजा किसी ने नहीं खोला था। दीवार फलांग कर वो अंदर पहुंचा था और खाली घर इसे अच्छा खासा परेशान कर गया था। पहरेदारी पर ममूर अहलकार का मुंह तोड़ने के इरादे से वो पलटा था जब कोने में गिरे मुड़े तड़ी कार्ड ने मुतवज्जे कर लिया। ये इसका अपना कार्ड था, लेकिन फैयाज का कार्ड कहाँ था? बहुत ढूंढने पर भी जब इसे कार्ड ना मिला तो इसे सारी कहानी समझ आ गई। जाना जतनी भी आगे की सोच लेती, जमान खान से नहीं जीत सकती थी। अगले दिन इसने फैयाज को फोन करके इससे किसी की आमद के मुताल्लिक पूछा था। शुक्र था फैयाज इस वक्त नॉर्मल था। सो जमान खान ने जाना का हाल हुलिया नैन नक्श बताने के बाद जान लिया वो गम की मारी जाना ही थी। फैयाज को इसका ख्याल रखने की ताकीद करके इसने शुक्र अदा किया था। जाना का अपने घर से दूर रहना ही बेहतर था। फैयाज ही था जिसने दादी को भी जाना को रखने पर राजी किया था, वरना दादी क्यों कर किसी अनजान रोती धोती लड़की पर भरोसा करके इसे घर में रखने पर भी राजी होती। ये था जमान खान की तरफ का किस्सा। और अब जमान खान जाना को वापस ले जाने की तैयारी में था। खतरा टल चुका था। मंसूर और फिरोज भी जमील की लड़की की लाहासिल खोज से उकता चुके थे और फिर जमान खान इसे खालिस मशरकी दोशीज़ा के अंदाज में देखने को भी बेकरार था। गाड़ी की चाबी उंगली पर घुमाता वो गाड़ी में सवार हुआ ही था जब फोन गुनगुनाने लगा। हेलो। फोन कान और शाने के दरमियान फंसा कर उसने सिगरेट सुलगाई थी जब दूसरी तरफ से मंसूर और फिरोज के कत्ल की खबर ने इसे अच्छा खासा उछलने पर मजबूर कर दिया था। सीना मसल कर खांसते हुए इसने पानी की बोतल मुंह से लगाई थी। सर अब ठीक तो है? दूसरी तरफ से परेशानी से पूछा गया। Yes yes, I am fine, मैं पहुंचता हूं वहां। फोन कान से हटाकर जमान खान कुछ देर के लिए बिल्कुल ही गुमसम सा हो गया था। आखिरी मुलाकात में जाना के कहे गए जुमले कानों में गूंजने लगे थे। मैं खुद लूंगी अपना बदला, मामूली लड़की नहीं हूं मैं, याद रखना। नहीं जाना ऐसा नहीं कर सकती।
जज्बात पिन अपनी जगह। कत्ल नहीं कर सकती वो। आ अल्लाह ये जाना की कास्तानी ना हो। जमान खान ने बड़े दिल से दुआ की थी। जवेरिया। जी भाभी जी। बर्तन धोती जाना उनकी पुकार पर हाथ पोनचती चली आई। ये सैंडविचेस ले जाओ और मेरे फरहान को दे यू. लेकिन चुपके से। अलमास भाभी के बच्चे बच्चे बड़े नदियदे हैं। छीन के ना भाग जाएं मेरे बच्चे से। खाने में तो बहुत टाइम है अभी। आपके बच्चे का नाम तो दिलावर नहीं है। दिलावर मेरे मियाँ का नाम है। फरहीन भाभी तिलमिला उठी। अब माशाअल्लाह इतने सारे बच्चों में आपके फरहान को कहां से ढूंढो मैं? बदतमीज तीन माने हो गए यहां रहते हुए। अभी तक तुम्हें नाम याद नहीं हुए। तुम्हारा हाल तो फैयाज से भी बुरा है। अब ऐसी भी बात नहीं। जाना तड़प उठी। फैयाज साहिब होते तो उल्टा पूछते ये बच्चे क्या हैं भाभी एक मिनट ये भाभी क्या है भाभी। इसके अंदाज पर किचन में मौजूद सभी ख्वातीन हंस पड़ी थीं। खुद फरहीन भाभी भी मुस्करा दी थीं जब सास की पुकार अच्छा उम्मी कहती किचन से निकल गईं। हाथ में पकड़ी सैंडविचेस से भरी ट्रे पर एक नजर डालकर उसने ऐनी भाभी को देखा था। जिस बच्चे की नाक से हर पिल बुलबुले फूटते रहते हैं ना वही है फरहीन भाभी का फरहान। ऐसी शानदार निशानदेही की थी ऐनी भाभी ने। अब वो कभी नहीं भूलने वाली थी फरहान कौन है। इसके बहुत से दुपट्टों पर फरहान साहिब की निशानियां मौजूद थीं। इख झुरझुरी सी लेकर वो किचन से निकली थी। खाली ट्रे लहराती हुई जाना किचन में जाते जाते ठिठक कर रुकी थी। घर की सभी लड़कियां लाइवनिज की खिड़की पर जमा इसे चौंका गई थीं। चांद तो बस एक है और तारे कितने सारे हैं। हाय ये कितने प्यारे हैं, हाय ये कितने प्यारे हैं। नाजनीन अपने शेर पर खुद ही वावा कर रही थी जब जाना ने एक्साइटेड होकर पूछा, छोटी बीबी क्या गुलफाम भाई आए हैं? गुलफाम नाजनीन का कजिन भी था और दोनों का बचपन में निकाह भी हो चुका था। नहीं, तुम्हें ऐसा क्यों लगा? आप ऐसी शायरी जो कर रही हैं। जब गुलफाम आएंगे तब मैं शायरी नहीं करूंगी, खुद शायरी बन जाऊंगी। इसके ख्वाबनाक अंदाज पर सब लड़कियों ने नाक के फुन फैलाए थे। अपनी शायरी जैसी मत बन जाइएगा, गुलफाम भाई डर के भाग भी सकते हैं। दांत निकोस कर कहती जाना नाजनीन की भरती आंखों पर और बाकी लड़कियों के खिलखिलाकर हंसने पर सटपटा कर किचन की तरफ दौड़ पड़ी। बाहर से आती आवाजों पर जाना को अंदाजा हो रहा था मेहमान बहुत खास हैं।
दादी बहुत कम लोगों से राजी होती है। बेला कोल्ड ड्रिंक गिलासों में डालते हुए बोली थी। सही, उन्हें अपने जैसे ही खरांट लोग पसंद हैं। रुखसाना बेगम ने मुंह बनाकर कहा, फिर सटपटा कर जाना को देखा, लेकिन जाना ने तासुरात नॉर्मल ही रखे थे। खबरदार जो उम्मी के सामने मुंह खोला। अरे बीबी, मैं तो बड़ी बीबी के सामने जाकर भूल ही जाती हूं कि मेरा मुंह भी है। जाना के बेचारगी से कहने पर वो तिरछी नजरों से इसे घोर कर रह गईं। बिस्मा कहाँ है? बुलाओ इसे। उन्होंने बेला को अपनी बड़ी बेटी को बिला लाने का कहा था। सर हिलाती वो अपने काम से फारिग हुई ही थी जब बिस्मा खुद ही चली आई। अच्छा हुआ तुम आ गईं। ये ट्रे अटेऊ और बाहर जाओ। उम्मी प्लीज। बिस्मा झलाई थी। क्या प्लीज ऐसा थप्पड़ पड़ेगा? तुम दोनों की वजह से मेरी की नींदें उड़ी रहती है। अटेऊ ये ट्रे और दफा हो। बीबी में ले जाती हूं। बिस्मा को भेजे जाने का असल मकसद समझे बगैर जाना ने खिले दिल से ऑफर की थी, लेकिन इस पर रुखसाना बेगम की घुरी। जवेरिया। किचन में बस बेला और वही थे जब नाजनीन इसे पुकारती चली आई। जी मुबारक हो, इन गांव वालों को पुलिस ने पकड़ लिया है जो तुम्हें वनी करना चाहते थे। तुम्हारी सौतेली अम्मा की भी खूब फेंटी लगी है। सर्दियों में मजे देती है मूंगफली। तुम्हारी जिंदगी में हर तरफ होगी अब खुशी। काफ। क्या? हैरत ज़दा सी जाना नाजनीन के साथ खिंचती हुई लाइवनिज में चली आई थी और सामने ही सोफे पर विराजमान जमान खान को देखकर उसका रंग उड़ गया था। अब आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है, आप वापस जा सकती हैं अपने घर। जमान खान ने जोरदार अंदाज में अब्रू उचकाने पर इक्तिफा किया था, जबकि फैयाज ने होंठों पर मचलती मुस्कुराहट छुपाते हुए संजीदगी से कहा था, मीम मीम, मैं यहां नहीं रह सकती। इसने दादी की तरफ आस से देखा था और दादी ने सुकून से नफी में सर हिलाकर उसकी आस तोड़ दी थी। हना मैंने भी किससे आस लगा ली थी। हल्क तर करते हुए इसने एक बार फिर जमान खान को देखा था। मर जाओ तुम जमान खान, मैं दो कत्ल कर सकती हूं तो तुम्हारा काम भी तमाम कर सकती हूं। दांत पर दांत जमा कर शोलाबार नजरों से जमान खान को घूरते हुए इसने दिल ही दिल में कहा था और जमान खान ने जैसे सब समझ कर सर इस बात में हिलाया था। उन्हें बसद असरार एक रात के लिए वहां रुकने को कहा गया था, बल्कि ये कहना बेहतर था कि जमान खान को वहां रुकने के लिए कहा गया था, वरना हिटलर दादी का बस न चलता इसे लम्हा से पेशतर घर से निकाल बाहर करती। खुदा जाने क्या परखाश थी उन्हें इस बेचारी से। खैर, इस वक्त इसे सबसे ज्यादा सदमा इस बात का था कि जमान खान इस तक पहुंच गया था।
इसके अंदाज से वाजे था वो बहुत पहले से मेरी यहां मौजूदगी से वाकिफ था। और और भी ना जाने क्या क्या मालूम होगा इसे। ठक ठक। दरवाजे पर होने वाली दस्तक इसका दिल दहला गई थी। दोपट्टा उठाकर लपेटते हुए जाना जानती थी रात के दो बजे ये दस्तक कौन दे सकता था। बिस्तर पर गिरकर सुकड़ कर लेटते हुए इसने आंखें सख्ती से मैच ली थीं, लेकिन दस्तक अब जोर पकड़ती इसे उठने पर मजबूर कर गई थी। दरवाजा खोलकर वो जमान खान की आंखों में आंखें डाल कहना चाहती थी, दिमाग ठिकाने पर है साहिब जी, आदो घूंसे लगाकर ठिकाने पर पहुंचाओ है। लेकिन हुआ क्या कि जाना की नजरें इसके बूटों पर से भी नहीं उठ पाई थीं। पहले इसके ज़मीर पर कोई बोझ नहीं था, वो जो चाहती के देती, मगर इस वक्त ये एहसास इसे नजरें उठाने नहीं दे रहा था कि वो मुलजिमा थी, एक कातिला। कैसी हो कातिल हसीना। जमान खान की शोख आवाज पर वो ठंडी सांस भर के रह गई। तो वो वाकई सब जानता था। लाइट जलती तो कोई ना कोई मुतवज्जे हो ही जाता। सो खिड़की से आती चांदनी ही थी जो कमरे को अंधेरे में डूबने से बचा रही थी। आमने सामने सर झुकाए बैठे वो गहरी सोचों में गुम लगते थे। जाना सोच रही थी, शायद अब ये मुझे जेल ले जाएगा। जेल में मैं चुकी पैसों और रोज रोज फड्डे करूंगी, और मुझसे भला कौन औरत मारपीट में जीत सकती है। फिर फिर मैं दादा बन जाऊंगी। दादा बन जाने के बाद मैं जेल से भाग जाऊंगी, अपने जैसे और भी दुनिया के सताए मुलजिमों से मिलूंगी। फिर हम लोग अपनी एक टीम बनाकर दुनिया से नाइंसाफी खत्म करने की कोशिश करेंगे और एक दिन किसी करप्ट पुलिस वाले के हाथों मर जाएंगे, मगर मजलूम हमें अच्छे लफ्जों से याद करेंगे, हमारे नामों पर अपने बच्चों के नाम रखेंगे। फिल्मों में ऐसे ही तो होता है। और जमान खान सोच रहा था, ये लड़की महरूमियों भरी जिंदगी में भी जिसकी हर अदा जिंदगी से भरपूर होती थी, कब सोचा था कि एक दिन खून रंगन हाथ लिए इसके सामने बैठी होगी। कब चाहा था कि इसकी नजरें भी मेरे सामने ना उठीं। ये तो गर्दन अकड़ा कर बातें सुनाती हुई ही अच्छी लगती है, इस वक्त तो बिल्कुल अनजान। सोचें जरा थमी थीं। बेसाख्ता उमत्ती मुस्कुराहट लिए जमान खान ने इसके चेहरे पर वैसे तासुरात देखे थे जिन्हें वो बहुत मिस करता रहा था। दूसरी तरफ जाना जो अपने तासुरात को कंट्रोल करना सीख गई थी, इस वक्त जाने क्यों कंट्रोल नहीं पाई थी। शायद के शायद के शायद के इसे अच्छा लगता था जमान खान का अपने अंदाज नोट करना। जाना मध्यम पुकार पर जाना फौरन ही सोचों से बाहर निकली थी। क्या किसी का कत्ल करके इतने आराम से कैसे बैठ सकती हो, जैसे अब किसी के कत्ल पर सौदा करके इतने आराम से बैठ सकते हैं। झट जवाब आया था, अगर मैं कहूं सिर्फ कत्ल पर सौदा नहीं, मैंने कत्ल भी किए हैं तो तो मैं फौरन यकीन कर लूंगी। आप अगर कहते आपने कभी कोई कत्ल नहीं किया तो मैं हैरान होती और बिल्कुल यकीन न करती। मुस्कुराते लबों के साथ आंखों में नफरत भर कर ज़मान खान को देखते हुए वो सुकून से बोली थी, यूं नफरत से मत देखो जाना, अब तुम में मुझ में कोई फर्क नहीं है। ना जाने क्यों इस नफरत को गहराई से महसूस करता ज़मान खान उदास हो गया था। है, बहुत है, जमीन आसमान का फर्क है। मैंने इंसाफ ना मिलने पर यह कदम उठाया। जिन्हें मारा वो आपकी तरह शैतान के चीलों में से थे, मगर अपने हमेशा मजलूमों को कुचला। ना जाने कितने मासूम व बेगुनाह लोग आपकी कैद में ताकतवरों के जुर्म की सजा काट रहे हैं। कितने आप लोगों की दरिंदगी का शिकार होकर वहीं सलाखों में मरखब गए होंगे। एक आम इंसान की नजर से देखा जाए तो वाकई आप और मैं एक जैसे हैं, लेकिन सिर्फ आप और मैं जानते हैं। आप और मेरे जैसे लोग ही जान सकते हैं। हम में बहुत फर्क है। जाना की आंखें नम होने लगी थीं, आवाज कांपने लगी थी। वो बहुत कुछ कहना चाहती थी लेकिन के नहीं पा रही थी। लब सख्ती से भींच कर गहरी गहरी सांसें लेते हुए रुख जरा मोड़ के बैठ गई। वो खुद को फिर से एक माने पहले की इस हैबतनाक रात में महसूस कर रही थी। शोर, चीखें, दहशत, जुनूनियत। अब आप मुझे जेल ले जाना चाहते हैं तो ले जाएं। मैं बदला लेने के लिए घर से भागी थी, आपसे भागी थी, आपसे शदीद नफरत महसूस करते हुए वहां से भाग निकली थी। कानून से नहीं भाग रही थी मैं। मैंने बहुत सोच समझ कर यह कदम उठाया है। मेरे पीछे वैसे भी कौन है रोने के लिए? कोई मुझसे ऐसी मोहब्बत करने वाला नहीं रहा अब इस दुनिया में। कोई नहीं जिसे मुझे तकलीफ में देखकर तकलीफ हो या मेरे दूर जाने से तड़प उठे। मेरे रोते सिसकते अटकुत्ते हुए बोलते बोलते वो यकदम साकित हो गई थी जब ज़मान खान ने इसके सर पर हाथ रखकर उसकी गर्दन एक झटके से अपनी तरफ घुमाई थी। जाना को अपनी धड़कनें कानों में सुनाई दे रही थीं। सांसें बिल्कुल रुक सी गई थीं और आंखों से आंसू लड़ियों की सूरत गिरे चले जा रहे थे। कोई नहीं। एक सरगोशी सी ज़मान खान ने की थी। ज़मान खान की आंखें नम। इस शख्स को क्या गम हो सकता है? क्या मेरे गम पर रो रहा है ये? नहीं, ये नहीं मुमकिन। वो सब जानकर भी अनजान बन जाना चाहती थी। मचल कर इसने ज़मान खान का हाथ अपने सर से हटाने की कोशिश की थी, लेकिन यूं लगता था इसका भारी हाथ गोंद से जाना के सर से चिपका हो। सिर्फ मुझे इतना बताओ जाना, कोई नहीं ना की सूरत जवाब मिलने पर मैं तुम्हारे हमेशा यहां रहने का बंदोबस्त कर जाऊंगा। चला जाऊंगा चुपचाप, और ऐसा जाऊंगा जैसे कभी था ही नहीं।
सिर्फ एक बार मेरी आंखों में आंखें डालकर कहो। कोई नहीं। चांदनी में जाना की पलकों पर अटके आंसू शफाफ मोतियों की मानिंद चमक रहे थे और जमान खान उन मोतियों को चुन लेना चाहता था, लेकिन बेबसी सी बेबसी थी। कितने ही लम्हे सरक गए थे। ना जमान खान ने इसके सर से अपना हाथ हटाया था, ना जाना ने अब हाथ हटाने की कोई कोशिश की थी। वो बस चुपचाप नजरें झुकाए अपना जवाब सोच रही थी, बल्कि जवाब तो शायद वो हमेशा से जानती थी। इसे कहने की हिम्मत पैदा कर रही थी। गहरी सांस भर के इसने नजरें उठाईं तो वो अपनी आंखों पर ही जिमी जमान खान की आंखों से टकरा गईं। लेकिन इस बार जाना ने नजरें नहीं चराई थीं और उसका नजरें न चुराना जमान खान को अंदेशों में घेर गया था। नहीं, जाना के लबों से सरसराती सी आवाज निकली थी, लेकिन जमान खान के लब मुस्करा उठे थे। मैंने कहा मेरी आंखों में देखकर ये नहीं कहो। नहीं, नहीं होता है। जाना बिगड़ी थी। कहने के अंदाज में बड़ा फर्क होता है। जमान खान का इत्मीनान बहाल होने लगा था। आपका सर फोड़कर कहो मैं ना, मेरी आंखों में आंखें डालकर कहो तुम ना। कुछ देर तक जाना दांत पेस कर इसे घूरती रही, फिर पत्थर मारसा नहीं के ही डाला। आंखों में आंखें नहीं डाले तुमने। जमान खान शान बेनियाजी से कहता उठ खड़ा हुआ था। अरे आंखों में आंखें डालकर कहा तो है इस बार। कब डाली थी? अभी जो डाली थी। इतनी दो थी तुम्हारी आंखें मेरी आंखों से तो। तो आपका क्या मतलब था? मैं सचमुच अपनी आंखें आपकी आंखों में उंडेल दूं? हां तो और क्या मतलब था मेरा? सुकून से कहता जमान खान दरवाजे से बाहर निकला ही था जब जाना ने झटके से इसका बाजू थम कर इसे अपनी तरफ घुमाया। जमान खान भी ढेले ढाले अंदाज में घूम गया। आप चटनक कर रहे हैं। चटनक तुम कर रही हो। मेरे अल्फाज पहले भी यही नहीं थे। आंखों में आंखें। बात अधूरी छोड़कर बेसाख्ता हंसते हुए जमान खान ने दरवाजा अपने मुंह पर बंद होता देखा था। जाना। जमान खान की पुकार पर दरवाजे से ही कान लगाए खड़ी जाना ने तिलमिला कर पूछा था, क्या है? जमान खान ने भी अपना मुंह दरवाजे के करीब कर लिया। जाना, क्या है भाई, क्या है? जाना का बीपी हाई हो रहा था। जाना चा पाके ओसे। जमान खान के तरंग में कहने पर जाना भी इसी तरंग में बोली थी। दर फुटी मुन। पलंग पर जाकर गिरते हुए इसने जमान खान का कहका सुना था और हौल गई थी। मेरे हाथों से नहीं तो खरांट दादी के हाथों जरूर मरेगा और मुझे भी मरवाएगा। मगर इस चा पाके इसे का मतलब क्या है? पश्तो गाने की ये अल्फाज उसके सर पर से गुजर गए थे। वासिफा बेगम की आसिफा का निकाह था। तैयारियां जोरों पर थीं। पहली बार सिया गेट पूरा का पूरा खुला था कि आने जाने का सिलसिला बगैर किसी दुश्वारी के चलता रहे।
इसके बाद न जाने कुदरत इसे मुकह देती या नहीं। जाना ने सुबह से पेट में दर्द का ऐसा रोला डाला कि सबके हाथ पीर ही फैला दिए। ये प्यारे से दिल वाले लोग इसे डॉक्टर के पास ले जाने को तैयार थे, लेकिन वो जाहिर है कि नहीं जाना चाहती थी। ना जी, हम गरीबों में ऐसे चोंचले नहीं होते। थोड़ा आराम करूंगी तो भली चुंगी हो जाऊंगी। और शाम को जब मेहमानों की इम्त जोर पकड़ चुकी थी, तब वासिफा बेगम और नाजनीन इसके सोने का इत्मीनान करती चली गईं। उनके जाते के साथ ही जाना उछल कर पलंग से उतरी थी। अलमारी से अपने साथ लाया एक मर्दाना लिबास पहनकर वो जवाद के रूप को चादर में छुपाए खुदा खुदा करती शाविला से निकलने में कामयाब हो गई। इसने तो अपनी तरफ से तमाम एहतियात अपनाई थी। अब कामयाबी या नाकामी, जो अल्लाह को मंजूर हो। संजीदा नजरों से वो इस खस्ता हाल इमारत को देख रही थी, जहां के दर ओ दीवार में भी शराब और सिगरेट की रची हुई थी। वो इतना तो जानती थी कि यही वो जमील का आना जाना रहता था, यहां तक कि इसी जगह इसे कत्ल कर दिया गया। लेकिन वो कातिलों के सिर्फ नाम से वाकिफ थी, उन्हें कभी देखा नहीं था। बाहर चौकीदारी पर ममूर लहीम शहीम शख्स के करीब जाकर अपनी मर्दाना आवाज में इसने कहा था, सलाम भाई, मैं मंसूर साहिब से मिलना चाहता हूं, बड़ा जरूरी काम है, उनको भेज दो। क्योंकि सीधा मंसूर का नाम लिया था, सो वो हटा कटा शख्स मूंछों को ताव देता सर हिलाकर अंदर चला गया। खड़े खड़े बहुत देर गुजर चुकी थी और रात भी गहरी होने लगी थी। अब जाना का दिल डरने लगा था, कहीं उन्हें भनक तो नहीं पड़ गई। दिल में सोचती वो वापस लौटने का इरादा कर ही रही थी जब दरवाजा खुला था। इस लहीम शहीम शख्स के पीछे ही भारी जसामत और कदरे साफ रंगत वाला मंसूर झूमता झामता निकला था, जबकि इसके पीछे कदरे बेहतर हालत में छुरीरी जसामत वाला सांवला सा फिरोज भी था। कौन फिरोज था, कौन मंसूर, ये तो वो नहीं जानती थी, लेकिन वो दोनों वही दोनों थे। इतना इसे अंदाजा हो गया था। क्या है बे लड़के, कौन है तो और हमसे से क्यों मलना है? इस्लाम अलैकुम साहिब, मुझे जमान खान ने जमील की लड़की ढूंढने का काम दिया था। बुरी तरह धड़कते दिल के साथ कहकर उसने एक पीर पीछे खसकाया था। अगर उन्होंने फौरन ही इसका झूठ पकड़कर हमला कर दिया तो वो भाग लेगी। जमान खान ने इस रोज उनसे आगे क्या बात की थी, ये तो वो सुन ही नहीं पाई थी। ओए हाँ, हम तो उम्मीद ही छोड़ बैठे थे, मंसूर खुशी से चीखा था। खान ने वादा किया था, कैसे ना निभाता।
फिरोज ने मंसूर की पुश्त ठोंक के कहा था। नशे से मंसूर की हालत कुछ ज्यादा ही खराब हो रही थी, जबकि फिरोज के होश काफी हद तक ठिकाने पर थे। पहले मुझे इस होशमंद शख्स पर हमला करना चाहिए, दूसरा नशे में ज्यादा मुजाहमत नहीं कर पाएगा, भाग भी निकलेगा तो ज्यादा दूर नहीं जा पाएगा। तब तक मैं इस काले को जहन्नम पहुंचा दूंगी। जाना का दिमाग तेजी से आगे का लायहा अमल तय कर रहा था। किधर है वो पता चल गया ना? मंसूर के पूछने पर वो सोचों से बाहर आई थी। हाँ साहिब, पकड़ लिया है इसे मेरे बंदों ने। आप यू जी वहां गाड़ी में है। वो एक तरफ को चल पड़ी जहां कदरे वीरानी थी। यहां ट्रैफिक का आना जाना था, फिर अंदर ना जाने उनके और कितने साथी हों। एक मिनट। फिरोज की आवाज पर रुकते दिल के साथ इसने कदम भी रोके थे। कौन सी गाड़ी? यहां क्यों नहीं लाते? अबे यार, ये सवाल बाद में पूछ लेंगे। जमीन हर अकड़ों बैठता मंसूर बदमिजाजी से बोला। इससे चलना दूभर हो रहा था। साहिब यहां लोग मौजूद हैं। जाना को अपनी आवाज कमजोर पड़ती महसूस हुई थी। सब अपने ही हैं, गाड़ी यहां ला। फिरोज का एतमाद इसका एतमाद डानवा डोल कर रहा था। सर हिलाकर वो खामोशी से पलट गई। वो कोई पेशावर कातिल तो थी नहीं, खौफ अंदेशे पहले ही कम नहीं थे। इस पर फिरोज का सख्त अंदाज, और इसे सिर्फ अपनी जान ही नहीं अपनी इज्जत की भी हिफाजत करनी थी। पीर घसीटते हुए अंधेर हिस्से की तरफ बढ़ती वो पीछे फिरोज की चुभती नजरें और दो कदमों के फासले पर सरकते इसके कदम महसूस कर रही थी। अभी मैं भाग भी जाऊं, क्या बाद में कभी किस्मत मुझे बदला लेने का ऐसा मौका देगी? मैं मुआफ करने वालों में से नहीं हूं। मेरे दिल की आग किया हमेशा भड़कती रहेगी। मेरे मेरे कदमों से आगे बढ़ती वो यकदम रुकी थी। बगैर देखे भी वो समझ गई थी कि फिरोज चौकन्ना हुआ था। चादर हटाकर इसने एक झटके से मोड़कर हाथ में पकड़ा तेज धार आला फिरोज के ऐन दिल के मकाम पर उतारा था। फिरोज ने फौरन इसका हाथ पकड़ा था, लेकिन लम्हा भर की देर हो गई थी इसे। मंसूर वो लहीम शहीम गार्ड और भी बहुत सी आवाजें एक साथ उभरी थीं। किसी के करीब आने से पहले ही जुनून में मुब्तला जाना ने चीख कर आला फिरोज के सीने से निकाल कर अपनी तरफ बढ़ते मंसूर के गिले में घोंपा था। पीछे कितने लोग भाग रहे हैं, कैसी कैसी हैबतनाक आवाजें हैं, क्या क्या धमकियां दी जा रही हैं। जाना सब उन सुना किए सिर्फ भागती चली जा रही थी, भागती जा रही थी। इसे तो ये भी यकीन नहीं था वो दोनों मेरे हैं या नहीं। बस भागती गई, भागती गई, भागती ही गई। छपती छुपाती पिछली तरफ से वो अपने घर पहुंच गई और वहां जाकर घुप अंधेरे कमरे में बंद होकर जो इसने अपनी आहों का गला गेविंटा था। कमरे में अंधेरा इतना था कि हाथ को हाथ सुझाई ना देता।
सिर्फ इसकी आहें थीं, सिसकियां थीं, जो इस अंधेरे को और हैबतनाक बना रही थीं। रोते रोते ही वो नीम बेहोश सी एक तरफ को गिरने लगी, लेकिन इसके पास बेहोश होने का वक्त भी नहीं था। हिम्मत करके उठने की कोशिश में वो लड़खड़ा कर गिर गई थी। भारी सांसों के साथ वो टटोल टटोल कर वाश रूम तक पहुंची थी। अंदर बाल्टी भर कर इसने कपड़ों समेत ही खुद पर पानी उंडेलना शुरू कर दिया था। इस पर खून के बहुत गहरे छींटे पड़े थे। अब आंखें इस अंधेरे से मानूस हो गई थीं। सर पर ठंडा पानी पड़ने से हवास भी कुछ बहाल हुए थे। सहन में कहीं न कहीं से आती रोशनियां गुजारे के लिए काफी थीं। माचिस की तीलियां जला जला कर उसने पेटी से अम्मा का एक बोसीदा सा लिबास निकाला था, जिसे पहनकर वो एक बार फिर सिसक उठी थी। एक और चादर निकाल कर उसने बाकी कपड़े हटाकर सबसे नीचे अपने खून के छींटों वाले भीगे कपड़े रखे थे। घर के पिछली तरफ से निकलते हुए इसे यकीन था वो कहीं ना कहीं होश खोकर गिर जाएगी, और वो गिरी भी। लेकिन शुक्र था कि अपने पलंग पर। हफ्ता भर बुखार में जलने के बाद वो अपने दिल में शाविला में बसने वाले अच्छे दिलों के प्यारे से लोगों के लिए बेपनाह मोहब्बत और इज्जत महसूस कर रही थी, जिन्होंने इसका यूं ख्याल रखा था जैसे वो कोई नन्ही बच्ची हो। और इस तरह जाना ने इंसाफ के दरबंद होने पर खुद खुद को इंसाफ दिया था। वो दोनों मर चुके थे। ये खबर इसे टीवी से मिली थी, जिसे सुनकर उसके मुंह से बेसाख्ता निकला था, खस कम जहां पाक। जाना, जाना उठो, क्या हुआ है? बेहोश हो गई हो क्या? नींद से बोझल आंखें खोलकर उसने जमान खान की तरफ देखा था, जो उसकी तरफ का दरवाजा खोले झुका हुआ तशवीशनाक नजरों से इसे देख रहा था, जिसका वजूद गाड़ी का एसी चला होने के बावजूद भी पसीने में भीग रहा था। उठकर बैठते हुए इसने दोपट्टे से अपना पसीने से चिपचिपाता चेहरा साफ किया था। क्या कोई बुरा ख्वाब देख रही थी? इसके गाड़ी से बाहर निकलने पर जमान खान ने पूछा था। नहीं, बुरी हकीकत। जाना के जवाब पर वो अपने होंठ सुकेड़ कर रह गया। ये आपका घर है तो और कहां लाता तुम्हें? मैं अपने घर जाना चाहती हूं, वो जगह खतरे से खाली नहीं। आप मुझे जेल क्यों नहीं भेजते? तुम मेरी दोस्त जो हो। मैं आपकी दोस्त नहीं हूं। अब जैसों को दोस्त नहीं बनाती मैं। जाना के बिगड़ कर कहने पर जमान खान इस पर एक तिरछी घुड़ी डाल के रह गया। आप मुझे कब तक बचा लेंगी? जमान खान ने सिया आहनी गेट खोला तो वो पूछ बैठी। अब तो सारी उम्र बचाना पड़ेगा, फर्ज भी तो बन जाएगा। जमान खान के मजे से कहने पर उसने नाक के फुन फैलाए थे।
बड़े आप फर्ज ओ संत निभाने वाले हैं। एक फर्ज ओ संत ऐसी भी है जो गुनहगार से गुनहगार मुसलमान भी निभाने को बेकरार रहता है। पर असरार से लहजे में के कर वो जाना के जवाब का मुंतजिर था, लेकिन जाना की तरफ से कोई जवाब ना मिलने पर जमान खान ने सौलिया नजरों से इसे गर्दन मोड़ कर देखा था और इसे लान को मुंह खोले आंखें फाड़ फाड़ कर देखता देख कर मुस्कुराहट दबाता फिर नाक की सीध में चलने लगा था। अस्सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। सलाम कर करा के सोनिया और जाना एक दूसरे को जायजा लेती नजरों से घूरने लगी थीं। जाना सोच रही थी, कितनी खूबसूरत है जमान खान की बहन, अगर मैं अमीर लड़का होती तो इसी से शादी कर लेती। जबकि सोनिया की आंखों की हैरत ही खत्म नहीं हो रही थी। ये थी जाना, जमान खान की जाना, इतनी मामूली एक चीज भी तो ऐसी नहीं थी जो जमान खान के मुकाबले की होती। सोनिया हसद में जमान खान की असलियत जानकर भी भूल रही थी। जमान खान बज़ाहिर हर लिहाज से मुकम्मल, लेकिन इसका किरदार। सोनिया जमान खान की पुकार पर दोनों ही अपनी सोचों से बाहर आई थीं। हाँ, तुम्हें सब समझा दिया है मैंने, इसे संभालना तुम्हारा काम है। मैं जरूरी काम से जा रहा हूं, साढ़े सात आठ तक इजाओहेगा, तब तक अपना काम कर चुकी हूं तो बेहतर होगा। अंदाज वार्निंग देने वाला था। मैं जल्द इजाओहेगा, डरना मत। नरमी से जाना से कहता जमान खान गाड़ी की चाबी उठाता जा चुका था। इसके लहजे की तब्दीली इतनी अचानक और शदीद थी कि सोनिया तो सोनिया, जाना भी महसूस किए बगैर नहीं रह सकी थी। सोनिया की नजरों में जाने किया था कि एक बार फिर ठंडे ठार लाइवनिज में बैठी जाना के पसीने छूट गए थे। अब कौन है? कुछ लम्हों तक लाइवनिज में खामोशी छाई रही। फिर जाना ने हकला कर पूछा, नाम नहीं सुना? सोनिया का लहजा पत्थर मार था। नहीं। हाँ। मीम मीम मेरा मतलब नाम तो पता है, जमान खान की बहन है ना आप? जाना का एतमाद इस जालिम हसीना के सामने साथ छोड़ रहा था। सोनिया के लबों पर नाफहम सी मुस्कुराहट उभरी थी। ना, गैस करो। गैस? क्या मेरे पेट की गुड़गुड़ इसे भी सुनाई दे रही है? नहीं, एक प्यारी सी लड़की के सामने गैस। न। जाना बीबी ने इस गैस का अपना ही मतलब लिया और पेट पकड़कर दोहरी होने लगी। हैरत से तड़ेत मुड़ती जाना को देखती सोनिया ने काफी देर बाद समझकर बेजारी से आंखें घुमाई और इसे वाशरूम का रास्ता दिखाया। लड़की है असौ साल से भूखी डाइन।
जाना को नदीदों की तरह एक के ऊपर एक चीज खाता देखकर सोनिया ने सोचा था। अपनी प्लेट पर एक खिसका कर वो कुछ देर इसे घूरती रही, फिर तब कर बोली, क्या अच्छा खाना पहली बार खा रही हो? आ आखिरी बार? आखिर में सोनिया का लहजा कुछ अजीब सा हो गया था। आखिरी बार खाएं मेरे दुश्मन, मैं तो जब खाती हूं ऐसे ही खाती हूं, ऐसे ही खाना चाहिए। जाना भरे मुंह के साथ जवाब देकर फिर खाने में मगन हो गई। लेकिन कुछ देर बाद इसे सोनिया की नजरों की चुभन कुछ ज्यादा ही महसूस होने लगी थी। आपको मैं बुरी लग रही है? बहुत। जाना ने सवाल पूरा भी नहीं पूछा कि सोनिया की तरफ से जवाब दे दिया गया। खिफ्फत ज़दा सी जाना सर हिला के रह गई। तुमने पूछा था मैं जमान खान की कौन हूं? जमान खान की तरफ से की गई तमाम तंबी भूल कर सोनिया जाना से बुरी तरह जलन महसूस करती पूछ बैठी। जाना ने बगौर इसे देखा, फिर इस बात में सर हिला दिया। मैं इसका खिलौना हूं जिससे वो जब तक दिल चाहता है खेलता है और फिर जी भर जाने के बाद इसे फेंक देता है। पिंदे मिनट पंद्रह मिनट लगे थे जाना को इस पहेली से जवाब को बूझने में, और समझ जाने के बाद जाना की नजरें ही नहीं उठ पाईं फिर सोनिया की तरफ। वो सोनिया की तरफ देखने से मुकम्मल ग्रेज कर रही थी जब सोनिया खुद ही उठकर उसके बराबर वाली कुर्सी पर बैठ गई। जाना के हल्क में नवाला फंसने लगा। सोनिया ने पानी का गिलास उठा के दिया। गट गट पानी चढ़ाते हुए जाना ने तिरछी नजरों से इसे देखा था जो कि रही थी। जानती हो, इससे बड़ा रिश्वतखोर शायद ही कोई हो। इस बात का तो खैर तुम्हें पता होगा, पुलिस वालों ने तो रिश्वत खोरी फर्ज समझ ली है। बल्कि आजकल कौन है जो रिश्वत नहीं लेता? अगर कोई नहीं लेता तो लोग खुद ही इसे दे देते हैं। खैर, स्मगलर्स का भी अच्छा साथी है और आतू और वो कातिल भी है। सोनिया ने जिस बात पर सबसे ज्यादा जोर दिया था वो जाना को सबसे हल्की लगी थी। अब जमान खान कातिल था तो वो भी कातला थी। अच्छा, सब जानने के बाद जाना के मुंह से निकलने वाला अच्छा सोनिया के चौदह तबक रोशन कर गया। क्या अच्छा? एक कातिल से शादी कैसे कर सकती हो तुम? गरीब हो मगर इज्जतदार तो हो ना। गरीबों को तो सबसे बढ़कर अपनी इज्जत की फिक्र होती है, फिर इतने गंदे इंसान से शादी कैसे कर सकती हो तुम? क्या पैसों की हवस है तुम्हें? सोनिया फट पड़ी थी। ना जाने क्या क्या कहे जा रही थी, जबकि लफ्ज शादी पर जाना साकित रह गई थी। कान के आसपास धमाके हो रहे थे। जमान खान से शादी, वो मुझसे शादी कर रहा है। जाना। सोनिया ने इसका बाजू पकड़कर झंझोड़ डाला था। बताओ क्या वाकई ऐसे शख्स से शादी करोगी तुम?
ज़मान खान सचमुच मुझसे शादी कर रहा है। जाना के जवाबा उल्टा पूछने पर सोनिया चुप रह गई थी, जबकि जाना कुछ देर बाद फिर बोली थी, अगर वो वाकई मुझसे शादी कर रहा है तो हाँ, मैं भी ये शादी करूंगी, मैं करूंगी। ज़मान खान की माम कहीं से माम नहीं लगे, मैं भी माम की माम लग रही थी। मुन्ह बिसोर कर सोचते हुए जाना कीमती सामान से सजे ज़मान खान के कमरे का जायजा भी ले रही थी। जब ज़मान खान अंदर दाखिल हुआ था, मगर अंदर दाखिल होकर वो दरवाजे पर ही फरीज हो गया था। अगरचा नोक पलक नहीं संवारी गई थी, लेकिन हल्का फुल्का मगर सलीके से किया गया मेकअप, नाजुक मगर खूबसूरत ज्वेलरी, तराश खराश से मुज़य्यन सफ़ेद घेरदार फराक जिसके साथ सुर्ख उनरी दुपट्टा था जो बड़े अंदाज से सर पर वो रखा था, जाना के रूप को बहुत खूबसूरत बदलाव दे रहा था। वो आसमान से उतरी कोई हूर तो नहीं लग रही थी, लेकिन ज़मान खान को सबसे प्यारी लग रही थी, क्योंकि वो इसे प्यारी ही लगती थी। आज तो सचमुच कातला लग रही हो। ख्याल रहे आप ही को कत्ल ना कर दूं। मैं कत्ल होना चाहता हूं, मैं भी कत्ल करना चाहती हूं। सिली गर्ल। वैसे सोनिया के रही थी, वो तो जैसे तैयार बैठी थी शादी के लिए। वाकई तैयार बैठी थी, लेकिन शादी के लिए नहीं, एक मुस्तकिल पनागाह के लिए। पिल में जाना ने ज़मान खान का दिल तोड़ा था और इस टूटे दिल के साथ मुस्कुराते हुए ज़मान खान ने आहिस्तगी से सर हिलाया था। तो तुम्हें पना चाहिए थी बस, और आप दे भी किया सकते हैं। मोहब्बत वबुत कुछ नहीं। नहीं, मुझे किसी की मोहब्बत की जरूरत नहीं, मैं खुद काफी हूं खुद से मोहब्बत के लिए। कितनी बुरी हो तुम, फिर भी जाना तो हो। धीरे से हंसते हुए ज़मान खान ने एक गहरी नज़र इस पर डाली थी, फिर हाथ जाना के आगे फैला दिया। कदरे झिझक कर जाना ने मेहंदी के नाम पर गोल टिक्की से सजा हाथ ज़मान खान के हाथ में दिया था था। मैं वदा करता हूं जाना, सारी जिंदगी तुम्हारी हिफाजत करूंगा। तुम नहीं भी चाहोगी मैं तब भी तुमसे मोहब्बत करूंगा। मैं तुम्हारे लिए बदल तो नहीं जाऊंगा, लेकिन तुम्हारे साथ हमेशा सबसे मुख्तलिफ, सबसे अच्छा रहूंगा मैं। अब एक वदा तुम्हें भी मुझसे करना पड़ेगा। ज़मान खान ने हाथ घुमाया था। अब जाना का हाथ नीचे और ज़मान खान का ऊपर था। क्या? जाना जो मुतहय्यर सी ज़मान खान के बदले बदले अंदाज पर इसे देखे चली जा रही थी, बेसाख्ता पूछ बैठी, एक दिन तुम भी मुझसे मोहब्बत करने लगोगी। बहुत आस थी ज़मान खान के लहजे में। ये मेरे बस में नहीं है। होनी होगी, हो जाएगी। हाँ, मगर मैं आपके साथ हमेशा मुखलिस रहूंगी। तुम धोखा करके तो देखो।
जाना ने तो जवाब में किसी ड्रामे में सुना हीरोइन का डायलॉग बोला था। और जवाबा इसका हीरो इस पर सौजान से वारी चला जाता है, लेकिन ये जमान खान धमकाते लहजे में के कर उठ खड़ा हुआ था। हवनक सी जाना टुकर टुकर उसका मुंह देख रही थी, जब वो मुस्कुराहट छुपाते हुए पूछ बैठा, कुछ केऊगी? जी। खुदा का कुछ खौफ है या नहीं? फरीज में जो कुछ था तुम सब चट कर चुकी हो। जमान खान चीख ही तो पड़ा था। मेरे खाने पर सबको इतने मसले क्यों हैं? तब कर कहती जाना उठने लगी थी। बेजमान खान ने बाजू से पकड़कर इसे वापस बिठा दिया। और किसको मसले हो गए? वो सोनिया का हवाला देना चाहती थी, लेकिन नहीं, इसने बड़ी मिन्नत की थी कि हमारे दरमियान होने वाली बात जमान खान को ना बताओ है। अब फिर ये अल्फाक्सपशन। सोचों में घिरी जाना जमान खान के झुला कर कहने पर सटपटा गई। फिर तुलमलाई, अब से मेरा खाना और उसपुशनस पहले दिन ही बर्दाश्त नहीं हो रहे। बड़े आए मेरी हिफाजत करने वाले। हाय हाय हाय, इसे स्पुशनस नहीं अल्फाक्सपर्शन कहते हैं। मेरी बिला से जो भी कहते हैं। आप मुझे दूसरी बार खाना नहीं दे सकते। मोहब्बत क्या खाक देंगे? तुम मेरी मोहब्बत का मुकाबला खाने से कर रही हो। जी हाँ, क्योंकि खरांट दादी से मैंने एक बार सुनाते। प्यार मोहब्बत की बातें तभी अच्छी लगती हैं जब पेट भरा हो। खरांट दादी, माई गॉड, वैसे अगर ऐसी बात है तो मैं अभी देग की देग लेकर आता हूं, ताकि ज्यादा अच्छी लगें तुम्हें मेरी बातें। मुस्करा कर कहता जमान खान जूं ही कमरे से बाहर निकला। जाना ने अपनी दिली ख्वाहिश झट पूरी कर डाली और नर्म गर्म बिस्तर पर देम से गिर पड़ी। जाना की हल्की गुलाबी घेरदार फराक हुआ से उड़े चली जा रही थी, जिससे बेपरवो वो यकटुक खुश रंग फूलों से भरे लान को देखे जा रही थी देखे जा रही थी। यहां तक कि घड़ी पहनता जमान खान उसके पहलू में आ खड़ा हुआ। क्या फूल बहुत पसंद हैं तुम्हें? इसकी दिलचस्पी नोट करता जमान खान सोच चुका था। यहां बहुत सी और अकसाम के फूल लगवाने हैं, किसे पसंद नहीं होते। मगर मैं उन्हें देखते हुए ये सोच रही थी, कितने गुलशन उजाड़े होंगे अपने जो आज आपके घर का बाग फूलों से भरा हुआ है। और जमान खान के चेहरे का सारा रंग निचोड़ गया। ये पहली बार नहीं था। शादी के इस एक माह में जाना ने कोई एक सौ बार इसे ऐसे कूड़े लगाए थे। सच बर्दाश्त नहीं हो रहा। इसके चेहरे को बगौर देखती जाना तंजिया बोली थी, बर्दाश्त हो जाता। मैं बूट पर लगी धूल से ज्यादा अहमियत ना देता इस सच को। अगर ये सच कोई और कहता।
मगर तुम्हारे मुंह से ऐसे सच जहर की तरह मेरे अंदर उतरते हैं। आहिस्तगी से के कर ज़मान खान पलटा था जब जाना बिगड़ कर बोली थी। आप पर फिर भी असर कोई नहीं होता। क्या करें? कमीनगी रग रग में बस चुकी है। मैंने भी ये जहर रग रग में ना उतारा अब की। तो जाना नहीं मैं। दिल में इरादा करते हुए इसने ज़मान खान की तरफ देखा और इसे आंखें सुकेड़ कर अपने तासुरात नोट करता देखकर खिलखिला कर हंस पड़ी। मेरे बाल काफी लंबे हो गए हैं ना। गर्दन से जरा नीचे आते घने घुंघरियाले बालों में उंगलियां चलाती जाना खुशी से चीखी थी। अखबार से नजरें हटाकर ज़मान खान ने इसे देखा था, फिर थोड़ी तले मिट्टी रखकर संजीदगी से बोला, हाँ यार वाकई सारे घर में बिखरे रहते हैं, पैरों में अटकुत्ते रहते हैं, जोड़ा बनाकर रखा करो उनका, बल्कि छोड़ो, इतने लंबे तुमसे अकेले नहीं संभलेंगे। कभी फुर्सत होगी मुझे तो मिलकर सिमटवाओगा। हो गया आपका। चढ़कर कहती जाना लबों से फूटती बेसाख्ता मुस्कुराहट रोक नहीं सकी थी। डाकूहे ने की पुलिस की पिटाई। कोरंगी टाउन में डाकूहे की वारदात। शहरी से तीन लाख छीन लिए। पुलिस तो वक्त पर पहुंच गई, लेकिन डाकूहे से पिट कर सबसे पहले भाग निकले। टीवी पर हेडलाइंस चल रही थीं और इस खबर पर जाना हंसती ही चली गई थी। हमारी पुलिस कितनी फजूल है। नहीं, अपने पुलिस अफसर शौहर के सामने बैठकर ये बात जाना ही कर सकती थी। ज़मान खान जवाब में नाक के फुन फैलाकर मिसनोई सा मुस्करा दिया। दो डान किस्म के लोगों को कत्ल किए चार माह गुजर चुके हैं, अभी तक कोई मुझ तक पहुंच नहीं सका। जाना के उतरा कर कहने पर ज़मान खान ने अखबार तह करके साइड रखा, फिर तंजिया मुस्कुराया। वो इसलिए क्योंकि तुम्हारे पीछे ज़मान खान है। ज़मान खान ने क्या कर दिया? बालों में मोहब्बत से बुरश फेरते हुए जाना ने पूछा था। सब ज़मान खान ने ही किया है। मैंने कभी अपने कमरे की बेडशीट नहीं बदली और तुम्हारे घर पर बाथरूम कमरों में लगे खून के धब्बे मैंने अपने हाथों से साफ किए। दीवार फलांगते वक्त दीवार पर जो निशान लगे वो भी मैंने साफ किए। वो पेटी जिसमें तुम्हारे वो कपड़े थे, इस पेटी को भी मैंने गायब किया। गवाहों ने तुम्हारा जो हुलिया बयान किया था, कुछ मुश्किल नहीं था पुलिस का तुम तक पहुंचना। घर ज्यादा दूर नहीं है तुम्हारा इस जगह से, जितने वो दोनों बासर हैं। दो दिन में तुम्हें सलाखों के पीछे फेंक देते पकड़कर, मगर चार महीनों बाद भी तुम हर फिक्र से आजाद अपने लंबे दराज बालों से मोहब्बतें जता रही हो। ये सिर्फ ज़मान खान की वजह से।
जाना का बुश फेरता हाथ रुक चुका था। कितनी ही देर तक वो कुछ के नहीं सकी थी। काफी देर बाद हिम्मत करके गला खंखार कर शर्मिंदा नजरों से जमान खान की अकड़ी गर्दन को देखा, फिर बेनियाजी से बोली, सब अल्लाह की वजह से। हाँ, अल्लाह ने आपको वसीला बना दिया। सर हिलाता जमान खान इस बेनियाजी पर तप उठा था। अच्छा, अब जल्दी से अपने ये रास्ते में पड़े हुए बाल समेटू और चाय बनाकर लाइव। अगर अपने मजीद मेरे बालों पर कोई चोट की तो मैं आपको गंजा कर दूंगी। इसकी तुम्हें जरूरत नहीं है। एक दो साल तुम्हारे साथ रहूंगा तो खुद ही गंजा हो जाऊंगा। झंझलाती हुई जाना कमरे से निकलते हुए चलाई थी। अपनी सोनिया से बनवाएं चाय शाई। सर जी मेरी मदद कीजिए, अल्लाह के वास्ते मदद कीजिए। रोता हुआ नवाब अचानक ही उसके ऑफिस में चला आया था। नागवारी जब्त करते हुए जमान खान ने वजह पूछी थी। सर मेरा शहाब सुबह स्कूल के लिए निकला था, अब शाम हो गई है, कुछ अता पत्ता नहीं। अबे तो खेल रहा होगा कहीं, और काम ही क्या होता है उन बच्चों को। जमान खान ने नाक पर से मक्खी उड़ाई थी। नहीं सर, वापस आकर वो मदरसा जाता है और इसे बड़ा शौक भी है पढ़ने का। कोई मसला जरूर हुआ है सर। रूरू के इसकी मां ने आसमान सर पर उठा लिया है, सारी गिल्ली छान मारी है, मस्जिद में ऐलान करवाया है। नवाब रोता गिड़गिड़ाता जमीन पर गिरता चला गया था और जमान खान की नजरें इसके पीछे खड़े जफर पर थीं, जिसके हाथ में लिफाफा था, और वो नवाब की तरफ इशारा करता जमान खान को दंग कर गया था। ए हम, तुम फिक्र मत करो नवाब, हम कुछ करते हैं, अभी करते हैं। नवाब के सामने ही घुटनों के बिल बैठते हुए जमान खान ने इसकी पुश्त थपकुते हुए हौसला दिया था, जबकि नजरें अब भी जफर पर थीं। बस खान साहिब, हमें यकीन था अब दस मिनट में हम तक पहुंच जाओगे, इसलिए पहले ही अब तक आपका तोहफा भिजवा दिया। और भी कुछ चाहिए हो तो बताना। अब स्कूल हेड मास्टर दांत नकवस्ता इसके सामने बैठा के रहा था और जमान खान मिसनोई भी नहीं मुस्करा पाया था। क्या बताओ है, मैं बहुत प्यारा बच्चा था। कोई और वक्त होता तो जमान खान लिफाफा लेता और इसे झिड़क कर चुप करा देता। मुझे कोई दिलचस्पी नहीं कौन कितना प्यारा था, लेकिन इस वक्त जमान खान की नजरों के सामने से अपने अमान का चेहरा ही नहीं हट रहा था। जमान खान का अमान, जमान खान की जान, कुदरत की तरफ से मिलने वाला सबसे खूबसूरत तोहफा, इसका बेटा।
इसका अमान क्या मतलब है था? हेडमास्टर के चेहरे का रंग जमान खान के अंदाज पर उड़ा था। मैंने होछा कुत्ते के बच्चे, क्या मतलब है था? हल्क के बिल चलाता जमान खान घूमकर उसकी तरफ आया था और इसे गिरेबान से पकड़कर दीवार से लगा दिया। खे खे खा, चुप, बिल्कुल चुप, कोई और बात नहीं, एक लफ्ज उल्टा सीधा नहीं, मुझे बस इतना बता क्या मतलब है था। शोर सुनकर जफर अंदर भाग आया था और अंदर का मंजर इसे ठटका किया गया। इसका तो ख्याल था अभी जमान खान और हेडमास्टर हंसते मुस्कुराते निकलेंगे। जमान खान इसे इसकी गाड़ी तक छोड़ेगा, फिर इसे इसका हिस्सा देगा, मगर जफर अभी और इसी वक्त नवाब को बिला कर ला। मगर वो तो जा भी। जी अच्छा। जमान खान के तासुरात पर गुड़बड़ा कर वो फौरन भागा था। मैंने तुमसे कहा तुम इसे मार दो और किसी बात की फिक्र मत करो, मैं सब संभाल लूंगा। फिर क्यों नहीं सजा दी तुमने अपने मुजरिम को? जमान खान अपने सामने सर झुकाए बैठे नवाब पर चला रहा था, जिसका चेहरा बिल्कुल बेतासुर था और आंखें भी बिल्कुल खुश्क, जैसे अब उनमें आंसू बच्चे ही ना हों। सर, मेरे सामने अपने ऐसे बहुत से केस दबाकर लिफाफे लिए हैं। इन लिफाफों में से मेरी औकात के मुताबिक मुझे भी कुछ ना कुछ मिलता रहा है, जो मैंने चुपचाप ले लिया है। और और मैंने कभी उन मजलूमों के सामने जबान नहीं खोली जिनके बच्चों को खुद अपने हाथों से दफनाया है, उनकी बेहाल लाशों को खुद मैंने खुद खुद अपने हाथों से दफनाया है सर। वो आसलिए दिन में दस दस बार यहां आते हैं। बहुत सों को मैंने खुद धक्के मार कर निकाला है। बहुत से गम के मारों से मैंने अपना हिस्सा वसूल कर उन्हें आपके ऑफिस में जलील होने को भेज दिया है। मैं खुद कितनों का मुजरिम हूं सर, मेरा तो एक ही मुजरिम है। मैं कानून को तोड़ के इसे खुद मार देता, अपने दिल को ठंडक पहुंचा लेता। जिनका मुजरिम में हूं उनके दिल को ठंडक कैसे मिलेगी? मैं एक को मारूंगा, मेरा बदला पूरा, लेकिन मुझ अकेले को कितनी बार मारा जाएगा? दहाड़े मार मार कर रोता नवाब अपना सर भी पेट रहा था और जमान खान का दम घुटने लगा था। सारे अल्फाज गुम हो गए थे। गहरी चुप थी उसके अंदर बाहर। सिर्फ एक पिल को सोचा था इसने, कल को इसे कुछ हो जाए, खुदा ना खास्ता इसके बेटे के साथ कुछ ऐसा वैसा हो जाए तो क्या होगा? क्या जाना भी उन्हीं दर बदर इंसाफ के लिए भटकेगी? नहीं।
सिर्फ एक पिल के तसव्वुर ने ही ज़मान खान के रोंगटे खड़े कर डाले थे। पानी का गिलास उठाया तो पानी पीने के लिए था, लेकिन इससे अपने मुंह पर पानी उछाल दिया। अल्लाह तुझे गारत करे, तेरे शौहर को गारत करे, तुझे भी तेरे बच्चे की मस्ख लाश मिले, एक पिल का सुकून नसीब ना हो तुझे, तेरी भी गोद उजड़ जाए। परेशान सी मुलाजमा कभी चीखती चलाती इस दरमियानी उम्र की औरत को देखती, कभी खामोशी से कोसने सुनती जाना को। एक बार जाना के देती तो धक्के मार के इसे यहां से निकाल देती, लेकिन वो तो पथरीले चेहरे के साथ सुकून से बैठी इस औरत के कोसने सुन रही थी। बीबी क्या करूं मैं इसका? बिलाखिर मुलाजमा खुद से पूछ ही बैठी। बोलते रहने दो इसे, जब कुछ गलत हो तो इस पर बोलना चाहिए, आवाज उठानी चाहिए। चुप रहोगी तो पिच्चताओगी। तुम भी बोलना, जब कुछ गलत होता देखो तुम भी बोलना, जैसे ये बोल रही है मैं भी बोलूंगी, सब बोलना, अब चुप नहीं रहना। आराम से बात शुरू करने वाली जाना का अंदाज हज़यानी हो गया था। सोता हुआ अमान भी उठ चुका था और अब हल्क फाड़ फाड़ के चला रहा था। पूरा घर चीख और पुकार से गूंज रहा था। हवास बाख्ता सी मुलाजमा को जब लगने लगा कि वो पागल हो जाएगी तो उसने ज़मान खान को फोन करने का फैसला किया और भाग खड़ी हुई। जाना कमरे में बंद थी और दरवाज़ा खोलने को राजी नहीं थी, बल्कि वो कोई जवाब ही नहीं दे रही थी। देख लूंगा मैं तुम्हें, जालिम औरत, अपने बच्चे का ही कुछ ख्याल कर लो। दराजे पर एक जोरदार लात रसीद करके के ज़मान खान ने मुलाजमा की गोद में सुकून से सोते अमान को देखा, फिर बालों में उंगलियां चलाता बाहर की जानिब बढ़ा। इसके जाते के साथ ही मुलाजमा ने भी अपनी अटकी हुई सांस खारिज की। बाहर नवाब अपनी बीवी को गाड़ी में डाल रहा था, जो उसके यहां आने तक रू रू के बेहोश हो चुकी थी। कोई परेशानी वाली बात तो नहीं है? ज़मान खान की आवाज पर वो चौंक कर मुड़ा था और फिर ज़मान खान को देखता ही रह गया था। क्या बात है? ज़मान खान उलझा था। फीकी सी मुस्कुराहट के साथ नवाब ने नफी में सर हिलाया था। वो क्या कहता? इसे तो ये उम्मीद थी कि ज़मान खान आकर इस पर उलट पड़ेगा, मगर वो तो उल्टा खैरियत दरियाफ्त कर रहा था और ज़मान खान को खुद पता भी नहीं चला था अपने मिजाज के इस बदलाव का। सॉरी सर, पता नहीं किसने क्या पट्टी चढ़ा दी है। हालांकि अपने तो हम पर हमारे मुजरिम आश्कार करके बड़ी मेहरबानी की है। पता नहीं मैडम से भी क्या किया के दिया पागल औरत ने। इसकी खैर है, मैं संभाल लूंगा। तुम्हें किसी चीज की जरूरत हो या कोई मसला हो तो बताना।
नवाब को एक और झटका देकर जमान खान इसका शाना थपथपा कर वापस घर के अंदर चला गया। अल्लाह आपको हिदायत दे सर, आपको और मुझे सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। हाथ उठाकर नवाब ने दिल की गहराइयों से दुआ की थी। बहुत देर गुजर गई थी। बाहर से आती अमान के रोने की आवाज तो बहुत पहले ही बंद हो गई थी, मगर अब जमान खान की आवाजें आना भी बंद हो चुकी थीं और ये बात जाना को और रुला रही थी। गंदा इंसान, अंदर मर रही हूं तो मरती रहूं, इसकी बिला से। बड़े आए थे मोहब्बत करने वाले। करवट बदलकर उसने दोपट्टे से आंसू और नाक दोनों रगड़ डाले थे जब खटर पटर की आवाज पर वो चौंक कर उठी थी और फिर वाशरूम का दरवाजा खिलता देखकर उसकी आंखें भी फटती चली जा रही थीं। और जी ही बाथरूम से जमान खान बरामद हुआ, जाना दहशत से चीखते चीखते रह गई। बरवक्त जमान खान ने आगे बढ़कर उसके मुंह पर अपना हाथ रखा था, वरना जाना ने अपनी चीख से कमरे में मौजूद तमाम शीशे तोड़ डालने थे। एक तो वैसे ही वो बड़ी मुश्किल से बाथरूम के रोशनदान से यहां आया था, इस पर फौरन ही जाना का भांपू। पगला गई हो क्या पूरी तरह? अंदाज डपटने वाला था। पगलाई मेरे दुश्मन, आप दूर हो मुझसे वरना मैं आपका सर तोड़ दूंगी। अपने मुंह से जमान खान का हाथ हटाकर वो चीखी थी। तोड़ दो, दिन में दस बार दिल तोड़ती हो, सर भी तोड़ डालो। जब दिल का टूटना बर्दाश्त कर सकता हूं तो सर का भी कर सकता हूं। जमान खान के लहजे से झलकता इत्मीनान इसे सर तापा जला गया। आपको पता है अब सबसे बुरे कब लगते हैं मुझे? जाना का अजीब ही हाल था। आंखों से आग भी निकल रही थी और आंसू भी। मेरा तो ख्याल है मैं तुम्हें हर वक्त ही बुरा लगता हूं, मैं तुम्हें अच्छा कब लगता हूं? तुम मुझे ये बताकर हैरान कर दो। मजे से कहता वो टीवी ऑन कर चुका था, जबकि जाना ने रिमोट झपट कर इसे छीन कर टीवी फिर से बंद कर दिया। अप अप अप। गम और गुस्से की ज्यादती से जाना से कुछ बोला भी नहीं जा रहा था। मैं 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 आप सबसे बुरे तब लगते हैं जब आप बुराई का साथ देते हैं, गलत करते हैं और ये सब करते वक्त आप ये वर्दी पहने होते हैं। बदनाम करके रख दी है अब जैसों ने ये वर्दी। पहली बार पता चला है तुम्हें मेरे बारे में, अनजान थी तुम इससे पहले। अब के जमान खान का भी दिमाग खराब हुआ था। मुझे पता था, मुझे पता था आप बुरे हैं, लेकिन इतने बुरे, इतने। मुंह पर हाथ रखकर वो अपनी आहों का गला घोंटने लगी और जमान खान के चेहरे के तासुरात बिल्कुल ही तन गए। अब आप मासूम बच्चों के साथ ज्यादती करने वालों का साथ देते हैं, आपको एक पिल को भी उन बच्चों पर रहम नहीं आता। आपके लिए पैसा इतना जरूरी है, आप आप मर क्यों नहीं जाते?
अब जैसे सब लोग मर क्यों नहीं जाते? कभी जो धमाका हो जाए। अब जैसे क्यों नहीं मरते इसमें? आसमानी आफतें अब जैसों पर क्यों नहीं नाजिल होती अब? कौन सा गुनाह है जो अपने नहीं किया? अब जैसों की रस्सी इतनी दराज क्यों हो जाती है? अब जैसों को भी तकलीफ मिलनी चाहिए, जिस्मानी भी, जहनी भी, दिल्ली भी। आप मुझे पुलिस के हवाले करें या कुछ भी करें, मैं चली जाऊंगी यहां से। आपके साथ नहीं रहना अब मुझे। आप बहुत ही बुरे हैं, बहुत ही। जा। आंखों के सामने अचानक अंधेरा छाया था। वो जो चीखते चीखते कमरे की चीजें उठा उठाकर उधर उधर फेंक रही थी, हाथ में पकड़े शोपीस समेत धड़ाम से जमीन पर गिरने लगी थी। जब साकित नजरों से इसे तकता ज़मान खान तेजी से इस तक आया था। अगर वो सही वक्त पर न पहुंचता तो जाना जमीन पर गिरकर अच्छी खासी चोट खा लेती। फर्श पर बैठा वो जाना का सर सीने से लगाए बे आवाज रो रहा था और इसे पता भी नहीं चल रहा था। ठटका तब जब गाल पर नमी कुछ ज्यादा ही बढ़ गई। हैरत से गाल को छूकर अपनी उंगलियों के भीगे पूरों का तकता वो कुछ लम्हों बाद हिचकियां लेकर रोना शुरू कर चुका था। जिनसे अब सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हों उनकी थोड़ी सी नागवारी भी दिल दुखा देती है। जबकि ज़मान खान ने तो इस वक्त जाना की आंखों में अपने लिए नफरत की इंतहा देखी थी। वो सिर्फ के नहीं रही थी। इसके लहजे से, इसकी बातों से, इसकी आंखों से वाजे था कि वो चाह रही थी ज़मान खान मर जाए। कुछ ही दिन पहले तो इसने दूसरों का दर्द महसूस करना शुरू किया था, अब एक नया दर्द, अपनी मोहब्बत की नफरत। आप मुझे क्यों लाए वापस? अरे कुछ तो गैरत कीजिए। आपके बच्चे का मुजरिम है वो शख्स। हमारे बच्चे के मुजरिमों का साथ मिला हुआ था वो। कैसी अजियत झेली होगी मेरे बच्चे ने, कितनी तकलीफ में होगा वो, कैसे जान निकली होगी इसकी। कुछ गैरत कीजिए। मुझे बदला चाहिए, मेरे बच्चे का बदला चाहिए मुझे। चुप कर जा मेरी मां, चुप कर जा। हाथ जोड़कर देवता नवाब अपनी बीवी को चुप करवा चुका था। अब भी मुझे ही चुप करवा रहे हो, मैं ही गलत हूं। इसकी बीवी की आवाज बहुत कमजोर हो गई थी। तो गलत नहीं है। अगर मुझे पता चलता कि साहिब का इसमें हाथ है या वो मुजरिमों का जानता है और छुपा रहा है, तो मैं इसे पिल भर में शूट कर देता। इतनी गोलियां मारता, इतनी गोलियां मारता, इसके जिस्म के चीथड़े उड़ जाते। मगर मैं असल मुजरिम से मिला हूं ना। बताया था ना मैंने तुझे, एतराफ किया है खुद इसने हर बात का। अरे तुम पुलिस वाले तो हैवान होते हो, करवा लिया होगा तुम्हारे इस सर ने एतराफ मार पेट कर।
इसकी बीवी फिर चिल्ला उठी थी। हाँ, और उसके लिए सर को किसने मजबूर किया? किसके खौफ में आकर सर ने किसी को मुजरिम मेरे सामने पेश किया? दबा देते सर चुपचाप ये केस लिफाफे लेकर। कौन क्या बिगाड़ लेता उनका? मुझे मेरे ही बच्चे की मौत के लिफाफे से कुछ पैसे मिल जाते, मैं ले आता, और तो बगैर ये पूछे कि ये हराम है या हलाल, खर्च कर डालती। मुझे मेरे किए की सजा मिली है शबाना। मुकाफात अमल का शिकार हुआ हूं मैं। मेरी अपनी मुजरिमाना खामोशियों की सजा है ये आहें और चीखें। तवील दौरानिया खामोशी की नजर हुआ। किसी किसी वक्त कोई सिसकी उठ जाती। आखिर गरीब ही क्यों मुकाफात अमल का शिकार होते हैं नवाब? तूने घर घर जाकर देखे हैं अमीरों के हालात। कौन जाने कौन कितने रोग लगाए बैठा है। अपने इस शैतान को क्यों ना मारा नवाब? मैं इसे एक बार मारता तो मुझे वो सुकून ना मिलता जो मुझे इसे रोज मौत की भीख मांगते देखकर मिलता है। अजीब चमक सी आई थी नवाब के चेहरे पर, जिसने शबाना को साकित कर दिया था। क्या इसे बहुत अजियत में रखा गया है? शबाना के लहजे में इत्मीनान झलकने लगा। अजियत बहुत छोटा लफ्ज है, तो इसका जुर्म जानते हुए भी इसे देखेगी तब भी तेरा दिल कांप जाएगा। अच्छा मुझे ये बता, तुझे किसने बताया था? क्या बताया था जो तो लड़ने पहुंच गई सर के घर? मुझे? शौहर के सवाल पर वो चुप सी होकर नजरें चुराने लगी। मुझे बताओ शहाब की मां, क्या छुपा रही हो मुझसे? नवाब उसके अंदाज पर ठटका था। जफर भाई आए थे, उन्होंने बताया था। काफ, क्या बताया था? ठिठक कर पूछते नवाब को अपने आसपास खतरे की घंटियां बजती सुनाई देने लगे। यही के खान साहिब हमारे मुजरिमों के साथ मिले हुए हैं। भारी कीमत वसूल कर वो हमारे मुजरिमों की हिफाजत भी करेंगे। उनकी। चुप होकर शबाना ने हैरत से नवाब को बाहर जाते देखा था। इसका अंदाज ऐसा था कि वो घबरा गई थी। अलिफी जा कहाँ रहे हैं अब? कुछ बता तो जाएं। झुर्रियों भरा चेहरा जहां हर वक्त शैतानियत रक्स करती थी, इस वक्त हैरत गम और गुस्से की ज्यादती से कांप रहा था। अपने हाथ में मौजूद सिगार उसने दूर उछाली थी। पेशानी आहिस्ता आहिस्ता मसलते हुए वो अपना गुस्सा ठंडा करने की कोशिश करने लगा। हमारे टुकड़ों पर पलने वाला, हमारे बिल पर बड़े बड़े महल तामीर करने वाला अब हमसे गद्दारी करेगा। मरेगा वो उल्लू का पट्ठा लाजमी मरेगा। हल्क के बिल चीख कर इस शख्स ने सामने पड़ी टेबल पर जोरदार लात रसीद की थी। टेबल के दूसरी तरफ सोफे पर बैठा जफर उछलते उछलते रह गया था।
इसकी इतनी मजाल, हमारे बंदे को जेल में बंद करके तशद्दुद का निशाना बनाता है। तशद्दुद नहीं साहिब, न जिंदों में छोड़ा न मर्दों में इसने सर वाकिफ को। जफर ने बीच में जिताना जरूरी समझा। तो चुप कर। बहुत बड़ी गाली सुनकर भी अपने मतलब के लिए जफर सर झुकाने के सवा कुछ ना कर सका। बड़ा फरिश्ता सिफत बनता है। अभी सारा कच्चा चट्ठा खोल कर रख दूंगा इस का दुनिया के सामने। मुझे तो यकीन ही नहीं आता। अच्छा भला चलते चलते क्या हो गया इस जमान खान को। करीब ही सिगरेट फूंकता एक नौजवान भी बोल उठा था, जबकि वो बूढ़ा शख्स दे उड़ा था। नाम मत लो मेरे सामने इस गद्दार का। और साहिब एक और बात, जफर डरते डरते बोला था। अब मजीद भी कुछ रहता है। भोंक। वो मंसूर और फिरोज साहिब को कत्ल करने वाला कोई मर्द नहीं, औरत थी, और वो औरत जमान खान की बीवी है। इस इंकिशाफ पर तो वो नौजवान और उधेड़ उम्र शख्स हक दिक रह गए थे। क्या बोल रहा है ताब साहिब, जिसकी चाहे किस्म ले लो। मैंने बताया था आपको कि मैं इस कातिल लड़के से पहले भी एक दो बार मिला था। मुझे इस अफसर ने कुछ दिन पहले किसी काम से अपने घर भेजा था। वहां मैंने अपनी आंखों से इसकी बीवी को देखा था। वो वही थी साहिब, हूबहू वही थी। मैंने अपनी आंखों से इसे मंसूर और फिरोज साहिब को मारते देखा था। दिल तो किया वही मार दूं, फिर सोचा आप लोग पाकिस्तान वापस आओगे तो सब आपको तभी बताओगा, फिर जो आप लोग बोलो। तुझे गलत फहमी भी तो हो सकती है। एक औरत भला कैसे मर्द बन कर मार सकती है? नौजवान कुछ गैर यकीनी का शिकार लगता था। नहीं साहिब, कोई गलत फहमी नहीं, पूरा यकीन है मुझे, तभी बोल रहा हूं। वो मुझे देखकर घबराई भी थी। तो अब इस के साथ इसकी बीवी से भी मलना पड़ेगा। वो लड़का इस मामले में कुछ ज्यादा ही पर जोश लगने लगा था। बिस्तर पर दराज वो अंधेरे में हाथ में जलती सिगरेट की नारंगी चिंगारी को तक रहा था, जब चिंगाड़ते फोन की आवाज पर शदीद नागोरी का शिकार होता तेजी से फोन की तरफ बढ़ा था। जाने से पहले इसने नीम अंधेरे में जाना और उसके पहलू में सोते अमान को देखा था। शुक्र था दोनों में से किसी की आंख नहीं खिली थी। हेलो। आवाज अगरचा धीमी थी, लेकिन दांत पेस कर जिस तरह इसने कहा था, इसकी कोफ्त इससे वाजे थी। सलाम सर, मुझे लगता है कोई बड़ी मुसीबत आने वाली है। क्या बकवास कर रहे हो? मुसीबत आए मेरे दुश्मनों पर। गैर इरादी तौर पर वो जाना के अंदाज में बोला था। साहिब, आपके दोस्तों में कुछ आपके दुश्मन भी हैं। मेरा कोई दोस्त ही नहीं है। वक्त वक्त मतलब मतलब की बात होती है सारी। अब जो बोलना है क्लियरली बोलो। इतना अंदाजा तो जमान खान को हो गया था कि किसी मामूली बात के लिए तो नवाब ने इसे रात के दो बजे कॉल नहीं की होगी। सर, शबाना को जफर ने ही अब के खिलाफ भड़काया था। आपके अंदाज की तब्दीली सभी नोट कर रहे हैं और मुझे लगता है आपकी ये तब्दीली आपके लिए बड़ी मुसीबतें खड़ी करने वाली है। उलझन का शिकार होता जमान खान नवाब के लहजे में अपने लिए फिक्रमंदी महसूस करता मुस्करा दिया। इससे पहले आखिरी बार कब उसने कोई काम अच्छी नीयत से किया था इसे याद नहीं आया था। ना जाने कितने लोगों की बददुआएं थीं इसके पीछे। कुदरत इसे कितनी भयानक सजा देगी। नवाब जमान खान की भीगती आवाज पर दंग होता नवाब फौरन बोला था, जी सर, मेरे लिए दुआ करना। मैं मर जाऊं तो खैर है, लेकिन अब मैं फिर वैसा ना हो जाऊं। मेरे लिए दुआ करना। बहुत सी बददुआएं हैं मेरे पीछे जिनसे मुझे खौफ आने लगा है। बहुत तकलीफ दे अंजाम देख रहा हूं मैं अपना। जमान खान के मुंह से ये बातें नवाब को बहुत अजनबी लग रही थीं। कई लम्हे गुजर गए, वो कुछ बोल ही ना पाया। फिर गला खंखार कर बोला था, अल्लाह ने आप पर ईमान के दर खोल दिए हैं सर। मेरी दुआ है आपका ईमान हमेशा कामिल रहे और अल्लाह लंबी उम्र अता करे। अब तो सबको आपकी असल जरूरत है सर। कुछ देर तक जमान खान दुआओं की ये दिल से निकले अल्फाज दिल से महसूस करता रहा। फिर हाथ से चारा साफ करते हुए पुरसुकून सा गोया हुआ, बहुत शुक्रिया। फोन रखकर वो गायब दिमाग सा वहीं खड़ा किसी गैर मरी नुक्ते को तकता रहा था जब जाना की पुकार पर चौंक कर पलटा था। दरवाजे से पुश्त टिकाए खड़ी जाना तेजी से आगे बढ़ी थी और ज़मान खान के एक हाथ को अपने दोनों हाथों में थाम कर मध्यम आवाज में गोया हुई थी, सॉरी, आपको कुछ तो अपनी सफाई सफाई में मैं कहना चाहिए था। हल्क में अटका इंसुहे का गोला इसे कुछ बोलने नहीं दे रहा था, क्योंकि मैं जानता था नवाब का ना सही, बहुत सो का गुनहगार हूं मैं। खामोश नजरों से इसे देखते रहने के बाद जाना इसके सीने से लग गई थी। आप अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा करें। अल्लाह सत्तर माओं से ज्यादा चाहने वाला है, वो मुआफ करने वाला है। और अल्लाह के जिन बंदों का मैं गुनहगार हूं, ये शैतान होता है जो दिल में वसवसे डालता है। तमाम अगर मगर ये वो जहन से झटक कर आप सिर्फ अल्लाह से बात कीजिए, अल्लाह से उम्मीद रुकेई। सर आहिस्तगी से इस बात में हिलाकर जमान खान ने अपनी थोड़ी जाना के सर पर रखी थी। कुछ देर पहले की इसकी कैफियत बेहतर होने लगी थी, वरना तो इसे लग रहा था वो यहीं खड़े खड़े मर जाएगा और बहुत अजियत उठाएगा मरते वक्त। अब दिल उम्मीद बांधने लगा था, अभी तो बहुत जीना है, जाना के साथ अल्लाह का घर देखना है। अभी तो इसे अमान की शादी भी करनी थी, अपने पोते पोतियों से भी खेलना था और सबसे पहले इसे अल्लाह से मुआफी मांगनी थी, अल्लाह को राजी करना था। दो घंटे गुजर चुके थे इसे जानमाज पर सर झुकाए आंसू बहाते हुए।
दिल में जितने भी लफ्ज थे सब इन सूहे के सहारे निकल रहे थे। जबान पर तो कुफल पड़ चुके थे। वो जब भी कुछ कहने को मुंह खोलता एक सिसकी, एक आह निकल जाती और बस। एक लफ्ज न कहने के बावजूद इसे लग रहा था अल्लाह इसे सुन रहा है, इससे बात कर रहा है। दिल में इत्मीनान सा भरता जा रहा था। अल्लाह मुझे सुन रहा है, मेरा रब मुझे मुआफ कर देगा। इसके लबों से यकीन से गुंधे ये लफ्ज निकले थे। बंद आंखों के साथ पुरसुकून सा मुस्कुराते हुए वो सजदे में गिरा था। आज की सुबह कितनी प्यारी थी। नींद से बेदार होकर इसने ज़मान खान को सजदे की हालत में पाया था। सच तो ये था कि कहने की हद तक बात अलग थी। कहना बहुत आसान था जो इसने के दिया, मगर कर दुखाना बहुत हिम्मत का काम था। जो हिम्मत ज़मान खान ने की थी। ज़मान खान इससे और अमान से बेहद मोहब्बत करता था। वो जानती थी वो इन दोनों के लिए एक बिल्कुल अलग ज़मान खान होता था, मोहब्बतें लुटाने वाला, जिसके हर अंदाज में शोखी झलकती थी। कभी कभी बहुत शफकत का मुजाहिरा करने वाला ज़मान खान आज ऐसे रूप में मिला था जो सबसे प्यारा था। नर्म खू, बुर्दबार, मेहरबान। और ये रूप सिर्फ इन दोनों के लिए नहीं था, ये ज़मान खान का असल था। अब यही ज़मान खान था। बेपनाह खुशी के एहसास में घर कर भी जाना न जाने क्यों बेइत्मीनान थी। शायद के नवाब के फोन के तनाजुर में ज़मान खान जो ढेरों हिदायतें दे गया था, इस वजह से गहरी सांस भर कर उसने फरीज से ठंडा यख पानी निकाला था। गटागट एक के ऊपर दूसरा गिलास चढ़ाते हुए वो यकदम चौंकी थी। अपनी ही सोचों में गुम वो अमान को बिल्कुल ही फरामोश कर गई थी। कितनी देर हो गई थी इसने अमान को नहीं देखा था, न इसकी कोई आवाज। अम्मा हमराहे। अमान को इसके बाद अम्मा हमराहे ही संभालती थीं, इसलिए जाना ने उन्हें ही पुकारा था। लेकिन कुछ देर बाद उसका दिल बुरी तरह धड़कने लगा था। वो बावलों की तरह सारा घर देख आई थी। पूरा घर साई साई कर रहा था। कोई मुलाजिम मौजूद नहीं था। मैं ज़मान को फोन करती हूं। बावाज बुलंद बड़बड़ा कर वो कमरे में भागी थी। फोन कहाँ चला गया? अपना मोबाइल ना मिलने पर वो झंझलाई थी जब धार से इसके कमरे का दरवाजा खुला था। दिल पर हाथ रखकर वो चीख मार कर पलटी थी। शहर से कुछ दूर वाक़ इस वीरान खंडर मकान से गोलियों की आवाजें मुस्तकिल आ रही थीं। यहां कुछ शर पसंदों की मौजूदगी की इत्तलाआत थीं।
ज़मान खान आज पूरे दिल और ईमानदारी से दुश्मनों के खिलाफ मैदान में उतरा था, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर अभी तक किसी एक मुलजिम के जख्मी होने की भी इत्तला नहीं मिली थी। बस हर तरफ से इस पर गोलियां ही गोलियां बरस रही थीं। दीवार के पीछे से अच्छी तरह हर तरफ का जायजा लेते हुए वो ठिठक कर रह गया था। जहन में कुछ किल्क हुआ था। नवाब की रात आने वाली काल, यानी ये किसी दुश्मन की चाल है। सर पर हाथ मारकर इसने इसी हाथ की मुट्ठी बनाकर दीवार पर भी दे मारी थी। इसके साथियों में से भी सिर्फ एक दो इस हकीकत से अनजान लगते थे, बाकी सब का टारगेट वही था। डैम अट बेसाख्ता इसके मुंह से निकला था। कौन कौन होते? सवाल अधूरा छोड़कर जाना ने हल्क तर करके इस अनजान शख्स के पीछे ही वीडियो कैमरा लिए आते जफर को देखा था। क्या चाहिए तुम लोगों को? दूर हो जाओ। इस अजनबी शख्स को अपने करीब आते देखकर जाना तेजी से पीछे हुई थी, जब उसका हाथ पकड़कर इस शख्स ने अपने करीब खींचा था। जाना के बालों को मुट्ठी में जकड़कर उसने झटके से जाना का चेहरा जफर के सामने किया था। अच्छी तरह देख, यही है। हाँ साहिब, सौ फीसद यही है। जफर के इत्मीनान पर जाना चीखी थी। किसकी बात कर रहे हो? मैं ज़मान खान की बीवी हूं। ज़मान खान को जानते नहीं हो तुम, वरना कभी मुझे छूने की भी गलती ना करते। कातिला नहीं हैं अब। जाना के बालों पर गिरफ्त मजबूत करते हुए वो फुंकारा था। खौफजदा नजरों से जाना ने इसकी आंखों में चमकती शैतानियत देखी थी। वो अपना गुजरा वक्त भूल ही चुकी थी। वो क्या थी, किस तरह इसने मर्दों के मुआशरे में जीना सीखा था, अपना वो रंग रूप अंदाज। जाना सब कुछ भूल चुकी थी। इसके अंदर एक मुकम्मल मशरकी घरेलू सी लड़की थी जिसे इसने खुद पर हावी कर लिया था। वो हर चीज के लिए ज़मान खान की तरफ देखती थी। इसकी जिंदगी में सिर्फ एक ही मर्द का दखल था, जो ज़मान खान था। वो ज़मान खान के मेहरबान साए तले रहना पसंद करती थी। वो मुआशरे से लड़ना भूल चुकी थी, इसीलिए इसकी जान बिल्कुल हुआ हो रही थी। इस वक्त भी इसने ज़मान खान के नाम का सहारा लिया था, जब इस शख्स की तरफ से मिलने वाले सवालिया जवाब पर बुरी तरह रूहासी हो गई थी। बंदे को ज़हीर चौधरी कहते हैं। आप ज़मान खान की बीवी हैं तो हम भी खान के दोस्त हुआ करते थे, मगर लगता है खान को ये दोस्ती रास नहीं आई। मेरी बिला से तुम लोग जो भी हो, यहां क्यों आए हो? और मेरा बच्चा कहाँ है? आपका बच्चा अमान नाम है ना इसका? बहुत क्यूट है, बिल्कुल आपकी तरह।
झटके से जाना को बेड पर धकेल कर इसने जफर को वीडियो बनाने का हुक्म दिया था, जबकि जाना उनका मकसद समझ के तेजी से बेड के दूसरी तरफ जा खड़ी हुई थी। मुख्तसर सा कहका लगाकर जहीर पलक झपकते में बेड पर चढ़ता दूसरी तरफ को कूदा था। इसको खुद से दूर रखने की कोशिश में हल्कान जाना के कानों से अमान के रोने की आवाज टकराई थी। भीगी नजरों से इसने कमरे के दरवाजे की तरफ देखा था, जिसके दूसरी तरफ इसका बेटा हल्क फाड़ के रो रहा था। अमान के रोने की आवाज इसका दिल चीर भी रही थी और उसकी हिम्मत भी बढ़ा रही थी। इसे अपनी इज्जत और जान ही नहीं, अपने बेटे को भी बचाना था। सुर्ख होती भीगी नजरों से जाना ने इस शैतान सिफत शख्स को देखा था। अगले ही पिल इसने जहीर का चेहरा हाथों की गिरफ्त में लेकर पूरी कुव्वत से पुश्त से लगी दीवार पर दे मारा था। शायद के जहीर चौहदा अपना बचाव कर लेता, अगर इसे थोड़ी सी भी उम्मीद होती कि चीखती चलाती रू रू कर मुजाहमत करती जाना ऐसा कोई वार कर देगी। कुछ पिल लगे थे इसे संभलने में। तब तक जाना एक शो पेस उठाकर वीडियो बनाते जफर के सर पर भी रसीद कर चुकी थी। दरवाजे की तरफ बढ़ते इसके कदम जहीर चौधरी के इसका दोपट्टा खींचने पर रुके थे। पहले वो ये खेल सिर्फ दिल पिशोरी के लिए खेल रहा था, मगर अब जाना इसे जिद हो गई थी। वो ए गेंडे वीडियो बनाना शुरू कर। सर पकड़े हाय हाय करते जफर ने अभी नीचे गिर जाने वाला कैमरा उठाया ही था, जब बाजूहे में मचलती जाना को संभालने की कोशिश में मसरूफ जहीर चौधरी का फोन बजा था। फुरकान। जहीर चौधरी हल्क फाड़ के चलाया था। बाहर से फौरन ही एक हटाकटा शख्स भागा आया था। इसे पकड़ो। जाना को इस शख्स की तरफ धकेल कर उसने जेब से फोन निकाला था। फौरन से पहले वहां से निकलो, पुलिस वहां पहुंच रही है। पुलिस हमारी पालतू है। दूसरी तरफ से अपने बाप के चीखने पर वो भी चीखा था। सारे हमारे पालतू नहीं हैं, जितना कहा है इतना करो। इसके साथ ही फोन कट गया। जहीर चौधरी हेलो हेलो करता रह गया और बिलाखिर इसे समझ आ ही गया कि हर कोई इसका पालतू नहीं। इसे लेकर चिल्लू। जाना को पकड़े अपने गार्ड से कहता वो तेजी से कमरे से बाहर निकला था। हाँ फैयाज, क्या हुआ? फोन कान से लगाए जमान खान ने पूछा था। आवाज में तकलीफ वाजे थी जिसे महसूस करता फैयाज पूछ बैठा था। तुम ठीक हो? अबे मुझे गोली मारो। घर की हालत बताओ, सब खैरियत से है ना? अपने गोली लगे खूनम खून हुए दूसरे बाजू पर सरसरी नजर डालकर वो परेशानी से गोया हुआ था। भाभी और अमान दोनों मौजूद नहीं हैं। स्टोर रूम से मुलाजमीन मिले हैं हाथ पीर बंधे हुए, और किसी को कुछ मालूम नहीं है। What the hell.
फैयाज की तरफ से मिलने वाली खबर पर जमान खान रोने को हो गया था और उसकी भीगती आंखें देखकर ड्राइव करता नवाब ठिठक कर रह गया था। कुछ हदत एक दूसरे को देकर उन्होंने राब्ता मुनक़ते किया तो नवाब पूछ बैठा, सब ठीक है ना सर? कुछ भी ठीक नहीं है नवाब, कुछ भी तो ठीक नहीं है, मगर दुआ करो सब ठीक रहे। अपनी खून आलूद आस्तीन को चढ़ाते हुए वो इन तमाम लोगों के नाम जहन में दोहरा चुका था जिन पर इसे शक था, मगर बदकिस्मती से उनकी तादाद इतनी ज्यादा थी। वो बिल्कुल नहीं समझ पा रहा था कि सबसे पहले किसका गिरेबान पकड़े। आंख से निकलते नाक पर फिसलते इंसुहे को अंगूठे से साफ करते हुए जमान खान ने अपने बजते फोन को पहली रंग पर ही उठा लिया था। यस, जमान खान पहचाना? एक लम्हे को चुप होकर जमान खान मध्यम आवाज में बोला था, जहीर चौधरी। आहा, बहुत खुशी हुई ये जान करके याद हैं हम, लेकिन लगता है हमारी दोस्ती भूल गए। मेरी तुझसे कभी भी दोस्ती नहीं रही थी। जमान खान समझ चुका था कि ये सब करने वाले वही थे और अब इसका बस नहीं चल रहा था कि उड़कर चौधरियों के पास पहुंच जाए। ओहा, मैंने तुझे इज्जत दे दी जिसके तो काबिल नहीं। ताव तो हमारा पालतू कुत्ता था, लेकिन कुत्ते भी तुझसे बेहतर होते हैं, जिसका खाते हैं इसके वफादार तो रहते हैं। शट अप, पूरी कुव्वत से चलाया था जमान खान जब जहीर चौधरी कहका लगाकर हंस पड़ा था। यूच बहुत जोर की लगी। हराम के प्ले मुझे बता कहाँ है तो? मुआमला तेरा और मेरा है, इसमें मेरे बीवी बच्चा को क्यों घसीटा? मर्द है तो मर्द का मुकाबला कर, मर्दांगी को मत ललकार। मेरी मेरी मर्दांगी को तो ललकारी का और भुगतेगी तेरी जाना। ये वार ऐसा था कि जमान खान का दिमाग साई साई करने लगा। क्या चाहता है जमान खान का इतना हारा हुआ अंदाज? जहीर खान के दिल और दिमाग बाग बाग हो गए थे। किसी भी चालाकी के बगैर अकेले आ जाना हमारे पास है, लेकिन अमान इस वक्त कहाँ है ये मैं भी नहीं जानता, इसलिए जो भी कदम उठाना सोच समझ के उठाना। सीढ़ियां चढ़ते हुए जमान खान इस जेरे तामीर बिल्डिंग की तीसरी मंजिल पर पहुंचा था। जाना सामने ही नीम बेहोशी की हालत में जमीन पर पड़ी जाना को देखकर वो तेजी से इसकी तरफ बढ़ा था, जब एक गार्ड ने आगे बढ़कर इसे रोका था। खून का घूंट पीते हुए जमान खान ने जाना के करीब ही टांगें पसारे बैठे जहीर चौधरी को देखा था, जो गर्दन मोड़कर इसे ही देख रहा था। आ गए मेरे दोस्त। उठकर जहीर चौधरी इसके सामने आ खड़ा हुआ था। बहुत मुश्किल से जमान खान ने खुद को इसे मुक्का रसीद करने से रोका था। मुझे बहुत मुतासिर किया है जाना ने, ये देखो। माथे से बाल हटाकर इसने अपनी सुर्ख होती पेशानी जमान खान को दिखाई थी, जिसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं उभरा था।
अच्छा नहीं लगा। मुझे तो लगा था तुझे बड़ा अच्छा लगेगा। जहीर चौधरी बहुत हो गया। मैं आ गया हूं, अब मेरी बीवी और बेटे को छोड़ दो। हाँ बिल्कुल। फुरकान इसे अटेऊ और हाथ मत लगाना मेरी बीवी को। गार्ड को जाना की तरफ बढ़ते देखकर वो चलाया था। वो तो ये बेहोशी में उड़कर जाएगी। Shut up. जहीर चौधरी के तंजिया अंदाज में पूछने पर नागवार नजरों से इसे घूरता जमान खान जाना की तरफ बढ़ गया था, जबकि इस बार जहीर चौधरी ने इसे नहीं रोका था। जाना को कंधे पर लाद कर वो नीचे जाने वाली सीढ़ियां उतरने लगा था, जब जहीर चौधरी की आवाज पर उसके कदम साकित हुए थे। मत भूलना खान अमान अब भी हमारे पास है। किसी किस्म की चालाकी दिखाने की कोशिश मत करना। और इसे कब छोड़ा जाएगा? जमान खान के चलाकर पूछने पर उसने बड़े इत्मीनान से शाने उचकाए थे। जब तुम मर जाओगे। जमान खान की आंखों में नमी चमकी थी। जहीर चौधरी पर यकीन और सब्र करने के सिवा इसके पास और कोई चारा भी नहीं था। अपनी औलादा और जाना के लिए इसकी जिंदगी कुछ भी नहीं थी। नीचे गाड़ी में मौजूद नवाब इसे जाना समेत आता देखकर पुरसुकून हुआ था, लेकिन जमान खान के चेहरे पर ऐसा था जो इसे कुछ भी कहने से रोक गया था। गाड़ी की पिछली तरफ जाना को डालकर वो वापसी के लिए पलटा था, जब नवाब खुद को रोक नहीं पाया था। सर अल्लाह सब खैर करेगा, आमीन। नर्म सी एक नजर नवाब पर डालकर वो हल्क तर करता बिल्डिंग के अंदर गया था। जी ही एक गार्ड ने इसके चेहरे पर मुक्का रसीद किया। जमान खान बेभी पिल की देर किए बगैर उसका जबड़ा सजा दिया। ओए! जहीर चौधरी के चलाने पर वो दूसरा खून से लथपथ बाजू सहलाते हुए हंसा था। अपने बीस बंदों की ताकत पर यकीन नहीं था तो उन्हें चूड़ियां पहनाते। तपानी वाली मुस्कुराहट लबों पर सजाकर जमान खान ने आसपास खड़े बहुत से गार्ड्स को देखा था। गुस्से से कांपते वो सब जहीर चौधरी के इशारे पर एक साथ इस पर पिल पड़े थे। उठाकर पटख देता एक साथ सबको जमान खान। अगर वो कोई फिल्मी हीरो होता, मगर वो तो बस एक आम सा शख्स था जिसने अपनी तमाम सलाहियतें पैसा हासिल करने पर खर्च कर दी थीं। एक नाकारा हाथ के साथ वो उन बीस आदमियों का मुकाबला कर सकता था? यकीनन नहीं। धुंधली आंखों से जमान खान ने इन सब को वहां से जाते देखा था। इसे फौरन मत मारना, यहां तड़प तड़प कर मरने दो इसे। खुद को खत्म होता अपनी आंखों से देखे ये गद्दार। जहीर चौधरी की आवाज उसके कानों से टकराई थी। खून रस्ते होंठों के साथ वो बेबसी से हंस दिया था। अपने करीब आते किसी कीड़े को देखता वो अपना आगे का हाल सोच सकता था।
कितने मजलूम लोग थे जिनकी लाशें इसने ऐसे ही वीरानों में फुंकवाई थीं। वो भी एक भयानक खबर बन जाएगा, जो उसके मुल्क के बाशिंदों के लिए बहुत आमसी होगी। जेर तामीर बिल्डिंग से मस्खशदा लाश बरामद। तहकीक पर पता चलेगा। अरे ये तो जमान खान है। और फिर कितने ही लोग होंगे जो इस खबर पर शुक्र अदा करेंगे। क्या कोई इसके लिए दुआ भी करेगा? रोएगा भी? हाँ जाना और शायद के माम भी। हो सकता है नवाब भी। और सोनिया वो भी। शायद। बस इतने मुख्तसर से लोग होंगे। जमान खान जो कि अपने इलाके का एक बिसर शख्स है, इसके लिए बस इतने से लोग। वो कीड़ा अब इसके खून से भरे हाथ पर मौजूद था। इतनी सी जिंदगी थी बस। इसके लिए मैंने करोड़ों जमा किए, हर गलत काम करके। क्या मिला मुझे मेरी दौलत से? मेरी दौलत मेरी क्या मदद कर सकती है? मुझे क्या दे सकती है? एक दुआ तक तो दे नहीं सकती। बंद होती आंखों के साथ जमान खान ने बहुत से कीड़ों मकोड़ों को अपनी तरफ बढ़ते देखा था। क्या मैं जन्नत में हूं? मेरे जैसा शख्स भी जन्नत में जा सकता है? दिलफरेब खुशबू और धल्लाती हुई हर तरफ बिखरी सफेदी ने इसे सोचने पर मजबूर कर दिया था। लेकिन जो ही इसकी सूजी आंखें माहौल से मानूस हुईं वो चौंक उठा। यह हॉस्पिटल का कमरा था और उसके आसपास फूल ही फूल थे। तो मैं जिंदा हूं? और जाना और अमान? वो उठकर बैठना चाहता था जब एक हाथ का दबाव उसके सीने पर पड़ा था। झटके से जमान खान ने गर्दन मोड़ी थी और फैयाज को देखकर अतमन्नान की एक गहरी सांस खारिज करता वापस पड़ गया। उठ गए तुम। जिंदगी मुबारक खान साहिब। जिंदगी की मुबारकबाद देने से पहले मुझे मेरी जिंदगी का हाल तो सुनाओ। कराहते हुए जमान खान ने अपना तकिया दुरुस्त करना चाहा था जिसे फैयाज ने ठीक कर दिया था। अब वो कमर टिकाए बैठा था। तुम्हारी जिंदगी बिल्कुल ठीक है, मगर बहुत रोती है। अमान के अलावा जाना भी रोती रही है। जमान खान को यह जानकर नाखुशगवार सी हैरत हुई थी। बिल्कुल। फैयाज धीरे से हंसा था, फिर जमान खान की आंखों में आंसू भरते देखकर चौंक उठा था। इसके लिए यह बहुत हैरत अंगेज मंजर था। अल्लाह ने मुझ जैसे गुनहगार पर कितनी मेहरबानियां कर दी हैं फैयाज। तुम्हारी तौबा कबूल कर ली गई है जमान। बस आइंदा इस राह की तरफ पलटने का सोचना भी मत। फैयाज के शाना थपक कर कहने पर उसने एक हाथ से चेहरा छुपाए छुपाए सर हिला दिया था। उनका क्या हुआ है? कुछ लम्हों बाद जरा संभल जमान खान ने भीगा सुर्ख चेहरा उठाकर पूछा था। नवाब की तरफ से इत्तला मिलने पर हम जब तक वहां पहुंचे।
जहीर चौधरी वहां से जा चुका था। बाद में इसके मुख छोड़ जाने की ही खबर मिल गई। हाँ, इसका बाप बर वक्त हाथ लग गया। वो भी उड़ान भरने को तैयार था। इसी के पास से मिला था अमान। मुझे यकीन है वो जल्द ही उन मामलों से अपनी जान छुड़वा लेगा। आफ्टर ऑल वो एक नामवर सियासतदान है और ये पाकिस्तान है। आखिर में फैयाज के अंदाज में तकलीफ झलकी थी। जमान, हिमम, तुम्हें खुद को बहुत मजबूत करना होगा। आगे ना जाने तुम्हें और कितने ऐसे लोगों का सामना करना पड़ेगा। जब मेरे इतने गुनाहों के बावजूद मेरी तौबा पर मेरा अल्लाह मुझे मौत के मुंह से खींच कर जिंदगी की तरफ ला सकता है, तो जब मेरे साथ बहुत सी दुआएं भी होंगी, यकीनन अल्लाह मुझे तन्हा नहीं छोड़ेगा। जमान खान के अंदाज में अज़्म था, यकीन था। लब भींच कर जमान खान ने इस बूढ़ी औरत को देखा था जिसका इकलौता बेटा इसके तशद्दुद से ज़हनी तवाज़ुन खो चुका था। दरवाजे से झांकती वो सांवली सलूनी तीन चार नौ उम्र लड़कियां बोर्न आस से अपनी मां को देख रही थीं। तुम्हारे ये पैसे मेरे बेटे का शऊर वापस ला सकते हैं। नमकीन पानी हल्क में उतार कर झुकी नजरों के साथ जमान खान ने नफी में सर हिलाया था। तो ले जाओ उन्हें वापस। हाथ में पकड़ा लिफाफा इसके मुंह पर मार कर वो औरत चीखी थी। ये पहली बार नहीं था। वो जहां भी गया था अब तक इसके साथ यही सलूक हुआ था और हर बार वो सर को हल्की सी जुम्बिश देकर बोला था, आपको जब भी कोई जरूरत हो मुझे के दीजिएगा। पैसों का लिफाफा उठाकर पलंग पर रखता वो इस बोसीदा से मकान से बाहर निकल आया था। पीछे इस औरत के चलाने और रोने की आवाजें सुनता वो बोझल दिल लिए अपनी गाड़ी काफ तरफ बढ़ा था। इसकी नीयत साफ थी, शायद के लोगों के दिल भी साफ हो जाएं। एक उम्मीद से इसकी आंखें चमकी थीं जब जेब में रखा फोन गुनगुनाया था। अमान के पापा कुछ कहा था मैंने आपसे, इतना कुछ कहा था, क्या किया याद रखता। मुस्कुराहट दबाता वो गाड़ी में बैठ चुका था। अमान ने जब से अपना पहला लफ्ज पापा कहा था, जाना इसे यूं ही मुखातिब करती थी। अंदाज में हसद होता था। रात भर जाग जाग के इसकी नेपिया में बदलूं और प्यारे उन्हें पापा हो गए। अक्सर ही वो उन बाप बेटे को मोहब्बतें जताता देखकर कहती थी, बिस्मा की शादी है। रुखसाना आंटी ने कई दिन पहले पहुंचने का कहा था। आप मुझे टालते रहे, मैं उन्हें टालती रही। निजता अब उनका नाराजगी भरा फोन आया है। बातें सुनाई उन्होंने मुझे, उन्होंने बातें सुनाई। यकीन आता है तुमने सुनी, यकीन करना मुश्किल है। जमान खान के चिढ़ाने पर वो तप उठी थी। इतना ही बदतमीज समझते हैं आप मुझे, ऐसा वैसा।
उनकी नोक झोंक शुरू हो चुकी थी। उनके दरमियान बहुत ही कम नॉर्मल अंदाज में बात होती थी। ज्यादातर वो एक दूसरे को तपाने की कोशिश में रहते थे। हाँ, कुछ दिन पहले तक ज़मान खान के दिल में एक तशनगी थी। क्या जाना इससे मोहब्बत करती है। ये तशनगी भी इस वक्त मिट गई थी जब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर वो फैयाज के साथ सरप्राइज के ख्याल से बना बताए शाह विला पहुंचा था और वहां जाना ने किसी की भी परवाह किए बगैर उसके सीने से लगकर जार ओ कतार रोते हुए कोई दस बार तो कितना प्यार करती हूं मैं आपसे कहा था। सरशार से अंदाज में फोन कान से हटाकर उसने गाड़ी खान विला की राह पर डाली थी, जहां इसकी जाना इससे नाराज होकर मुंतजिर बैठी थी कि कब ज़मान खान आकर इसे मनाए और वो एक बार फिर इससे छोटी सी बर्गर शॉप खोलने की फरमाइश करे। हाजी अभी तक जाना के सर से ये भूत नहीं उतरा था। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।